आपके सामने जितना भी लिखा है ये क्या है? Can, could, may, might, should, must, ought to, would, shall, या ये जो कुछ भी है ये सभी हैं Modal Verbs, जिन्हें हम मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स भी कहते हैं। आप में से कुछों को कैन का यूज ढंग से पता है, can, can be, can have, लेकिन कईयों को कुड के अलग-अलग यूज नहीं पता। कईयों को मे माइट में कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि उन्होंने कभी मे माइट की वीडियो नहीं देखी या उसको नहीं पढ़ा ढंग से, या किसी को वुड में कंफ्यूजन हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में जितनी भी ये Modal Verbs हैं, सभी Modal Verbs इस एक सिंगल वीडियो के अंदर Cover होंगी। और आपको इस वीडियो को ध्यान से अगर आपने पूरा देख लिया, मैं गारंटी देता हूं सभी Modal Verbs आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। और जब आपको सभी Modal Verbs के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी प्रैक्टिस करने का मजा आएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं, एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले शुरुआत करेंगे कैन से। आपके सामने लिखा है सकता। सकता सेंटेंसेस में सकता के कई सारे मतलब होते हैं। अच्छा, कई स्टूडेंट्स ऑलरेडी जानते भी होंगे, थोड़ा सा इजी है, लेकिन हाँ कुछ चीजें ऐड भी होंगी। अब जैसे मान लीजिए मैं कहूं कि मैं फुटबॉल खेल सकता हूं, तो मैं यहां पर क्या कहना चाहता हूं? मैं ये कहना चाहता हूं कि मेरे अंदर एबिलिटी है। एबिलिटी मतलब होता है समर्थता, यानी मैं समर्थ हूं, मैं एबल हूं, मैं समर्थ हूं फुटबॉल खेलने में। या मैं कहता हूं कि मैं बहुत अच्छे से तैर सकता हूं, स्विमिंग कर सकता हूं, यानी कि मैं अपनी एबिलिटी की बात कर रहा हूं। अब अगर मैं ये कहूं कि आज बारिश हो सकती है, तो सकता, सकती, सकते आ गया। लेकिन वहां पर जब मैं कह रहा हूं आज बारिश हो सकती है, यानी कि मैं पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूं। पॉसिबिलिटी यानी संभावना की बात कर रहा हूं। जब मैं कहता हूं क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं, सकता हूं आ गया सकता, लेकिन वहां पर मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं। और जब मैं किसी से कहता हूं कि ठीक है आप उससे मिल सकते हैं, यानी कि मैं उसको क्या दे रहा हूं, मैं उसको परमिशन दे रहा हूं। परमिशन का मतलब है कि मैं उसको अनुमति दे रहा हूं, यानी एक तरह से परमिशन परमिट कर रहा हूं, ठीक है। तो सकता जब किसी सेंटेंस में आता है तो उसके अलग-अलग सेंस हो सकते हैं, क्योंकि वो सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करता है कि उस समय क्या हो रहा है। सब्जेक्ट की एबिलिटी की बात या फिर किसी पॉसिबिलिटी की बात, रिक्वेस्ट है या कोई परमिशन है। ठीक हो गया। जब भी हम बात करते हैं एबिलिटी की, ऐसे में उस सेंटेंस में सकता या पाता, इन दोनों में से किसी भी वर्ड का यूज किया जा सकता है। जैसे कि मैं आपसे कहूं कि मैं अच्छे से स्विमिंग कर सकता हूं, या फिर मैं अच्छे से स्विमिंग कर पाता हूँ, तो कर सकता हूँ या कर पाता हूँ। मैं फुटबॉल खेल सकता हूँ या मैं फुटबॉल खेल पाता हूँ। तो सकता या पाता, ऐसे में बात होती है एबिलिटी की। और जब एबिलिटी की बात होती है तो अगर सेंटेंस प्रेजेंट में है यानी वर्तमान में, ऐसे में यूज किया जाता है कैन। अगर सेंटेंस बीते कल की बात बताए कि मैं पिछले साल फुटबॉल खेल सकता था या फुटबॉल खेल पाता था, अब थोड़ा सा मेरे पैर उतने मजबूत नहीं है, लेकिन लास्ट ईयर मैं खेल सकता था या खेल पाता था, तो जब पास्ट में एबिलिटी की बात हो ऐसे में यूज होगा कुड। और जब आने वाले भविष्य में एबिलिटी की बात हो ऐसे में यूज होगा विल बी एबल टू। अभी मैं आपको एग्जांपल देता हूं, फिर हम आगे बढ़ते हैं। जैसे मान लीजिए मैं कहूं कि मैं बहुत अच्छा तैर सकता हूं, I can swim very well. ये जो सेंटेंस आप देख रहे हैं, एक चीज आप समझ लीजिए, कैन की जगह पर जब भी कैन का यूज होता है एबिलिटी के लिए, वहां पर चूंकि एबल होना यानी समर्थ होने की बात हो रही है, ऐसे में आप एबल टू का यूज कर सकते हैं। और ये जो बी लिखा है, इस बी का मतलब क्या है? बी का मतलब है बी वर्ब। कौन सी होती है be verb? Is, am, are, उनमें से किसी का भी आप यूज कर सकते हैं। आई के साथ एम लगता है, यानी कि कैन की जगह पे मैं कह सकता हूं I am able to, I am able to swim very well. Clear? अब मान लीजिए मैं कहता कि वो अच्छा तैर सकता है, तो आई की जगह तब मैं क्या यूज करता? मैं यूज करता he, he can swim very well. ये भी बहुत बेसिक चीजें हैं, लेकिन शुरुआत से आपको पता होना चाहिए एक एक चीज, क्योंकि आगे चल के कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। He can swim very well. और अगर मैं कैन की जगह पे चाहूं तो मैं बी एबल टू का फॉर्मेशन यूज कर सकता हूं, और तब मैं कौन सी बी वर्ब यूज करूंगा? ही के साथ कौन सी बी वर्ब यूज होती है प्रेजेंट में? इज। तब मैं कहूंगा he is able to swim very well. और ठीक इसी तरह से अगर मैं कहूं आप बहुत अच्छा तैर सकते हैं, तो आप, आपके लिए मैं क्या सब्जेक्ट यूज करूंगा? यू। आई तो नहीं करूंगा, यू करूंगा। और तब यू के साथ में कौन सी बी वर्ब का यूज किया जाता है? Are. You are able to swim very well. तो ये बात तो आप समझ गए, बहुत मुश्किल नहीं है, सिंपल। अब देखिए, जब एबिलिटी की बात पास्ट में होती है, हमेशा ध्यान रखना है, तब कैन का यूज नहीं करना है, तब केवल यूज करना है कुड। कुड या फिर कुड की जगह पे आप बी एबल टू का फॉर्मेशन भी यूज कर सकते हैं। अब इसी सेंटेंस को अगर हम पास्ट में कह दें, मान लीजिए मैं कहूं कि मैं पिछले साल बहुत अच्छा तैर सकता था, सकता था पास्ट में। मैं पिछले साल बहुत अच्छा तैर सकता था, या मैं पिछले साल बहुत अच्छा तैर पाता था। सकता या पाता आ गया ना एबिलिटी में, पास्ट की बात हो रही है। आई, अब यहां पर आ गया could, I could swim very well last year, इसे मैं यहां पर लिख देता हूं। अब ठीक उसी तरह से जैसे कैन की जगह पे हमने एम एबल टू कर दिया या is able to कर दिया या आर एबल टू कर दिया, यानी कुल मिला के बी वर्ब्स हमने यूज कर लिया, उसके बाद एबल टू, उसी तरह से बी वर्ब यूज कर सकते हैं, उसके बाद एबल टू। अब पास्ट की बी वर्ब्स कौन सी होती है, ऑलरेडी आपको मैं पहले ही वीडियोस में समझा चुका हूं, वॉज या वर। तो अगर मेरे को आई के साथ में कुड की जगह में इस सेंटेंस को बी एबल टू फॉर्मेशन में बनाना है तो मैं कैसे बना सकता हूं, I was, आई के साथ तो वॉज लगता है, was able to, I was able to swim very well last year. मतलब वही है, लास्ट ईयर मैं बहुत अच्छा तैर सकता था या तैर पाता था, वॉज एबल टू। उसी तरह से अगर आई की जगह पे मैं कह दूं कि आप पिछले साल बहुत अच्छा तैर सकते थे, यू, अब यू के साथ मैं कुड तो लगा ही सकता हूं, you could swim very well last year, लेकिन जैसा मैंने आपसे बताया बी एबल टू फॉर्मेशन में कैसे यूज करूंगा, यू के साथ क्या यूज होता है, were, you were able to swim very well last year. अब इसी तरह से फ्यूचर को देख लेते हैं। फ्यूचर में कैन या कुड का यूज आप एबिलिटी के लिए कर ही नहीं सकते, आपके पास बस एक ही फॉर्मेशन है और वो क्या है, will be able to. Sentence क्या हो सकता है, मैं आपसे कहूं अगले साल, मतलब आने वाले समय में, फ्यूचर की बात कर रहा हूं, अगले साल मैं बहुत अच्छा तैर सकूंगा। सकता का क्या सेंस आ रहा है, फ्यूचर में क्या होगा, सकूंगा या फिर पाऊंगा। अगले साल मैं बहुत अच्छा तैर सकूंगा या अगले साल मैं बहुत अच्छा तैर पाऊंगा। तो सकूंगा या पाऊंगा, कुल मिलाकर मैं अपनी समर्थता की ही तो बात कर रहा हूं। तो केवल ये नहीं कि सकता बोला तो ही सोचेंगे, नहीं, सकूंगा या पाऊंगा, क्योंकि बात हो रही है फ्यूचर में। ऐसे में मुझे यूज करना पड़ेगा विल बी एबल टू, इसके अलावा कोई भी विकल्प मेरे पास नहीं है। तो मैं कैसे सेंटेंस को बनाऊंगा, नेक्स्ट ईयर, अगले साल, I will be able to swim very well. मैं इसे लिख देता हूं ताकि अगर आप नोट्स बनाएं तो आपके लिए इजी रहे। तो इस सेंटेंस को मैंने कहा next year I will be able to swim very well, और यहां पर मैं I will नहीं कह रहा हूं, मैं क्या कह रहा हूं, आई विल, आई और उसके बाद अपोस्ट्रोफी डबल एल, कॉन्ट्रैक्शन होता है, ऑलरेडी समझा चुका हूं पिछली वीडियोस में तो रिपीट नहीं करूंगा। बस मैं आपको बता रहा हूं कि जब आप स्पीकिंग करते हैं तो कॉन्ट्रैक्शंस में ज्यादा अच्छा बोला जाता है, उससे आपकी स्पीड बनती है। Next year I will be able to swim very well. और आप चाहें तो नेक्स्ट ईयर को, जैसे यहां पर लास्ट ईयर को एंड में लिखा, उसी तरह से आप नेक्स्ट ईयर को एंड में बोल सकते हैं I will be able to swim very well next year.
सिंपल। और एक छोटी सी बात, चूंकि हम यहां पर आ गए हैं, हमने कैन को देख लिया। देखिए कुड का नेगेटिव क्या होता है, कुड के बाद नॉट लगा देते हैं, कुड नॉट, ठीक है। विल बी एबल टू में अगर नेगेटिव बनाना हो कि अगले साल मैं बहुत अच्छा नहीं तैर पाऊंगा, तो विल के बाद क्या लगा देंगे आप, नॉट। जैसा कि आप फ्यूचर के सिंपल सेंटेंसेस में भी करते थे और आपने फ्यूचर टेंस में भी इस चीज़ को देखा, तो समझना कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन आपको थोड़ा नॉलेज के लिए बताता हूं, कैन का जो नेगेटिव होता है वो कैन और नॉट ऐसे नहीं होता है, यानी ये दो अलग-अलग वर्ड की तरह नहीं लिखा जाएगा। कैसे लिखा जाएगा, कैनॉट, या तो ऐसे कैनॉट या फिर कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में कांट। ये दो तरीके हैं। तो जब भी आप लिखें नेगेटिव, स्पेस मत दीजिए बीच में, हमेशा या तो ऐसे या फिर ऐसे। बोलने का तरीका कैनॉट या कांट। अच्छा, ये हो गया। अब बात करते हैं पॉसिबिलिटी की। पॉसिबिलिटी के केस में ये प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर आपको कुछ नहीं देखना। क्यों नहीं देखना? क्योंकि जब भी आप पॉसिबिलिटी की बात करते हैं तो हमेशा आप बात को फ्यूचर में ही कहते हैं। आप कैसे कहते हैं कि आज मैं मूवी देखने जा सकता हूं या कल मैं मूवी देखने जा सकता हूं, तो वो पल, जाने का वो पल, एक्शन लेने का वो पल अभी आया थोड़ी है, वो तो आएगा। चाहे मैं कह रहा हूं कि आज मैं मूवी देखने जा सकता हूं, यानी कि इस वक्त तो नहीं जा रहा हूं ना, मैं तो बता रहा हूं कि एक संभावना है कि आज मैं मूवी देखने जा सकता हूं, आज शाम को या रात को कभी भी। या मैं कह रहा हूं कल मैं मूवी देखने जा सकता हूं या अगले हफ्ते मैं मूवी देखने जा सकता हूं। तो कुल मिलाकर पॉसिबिलिटी हमेशा भविष्य की ही होती है, क्योंकि आज आप भविष्य के बारे में ही बात करते हैं कि ऐसा हो सकता है। ऐसे में कैन, कुड, मे, माइट किसी का भी यूज किया जा सकता है। यहां पर कुछ भी प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर की तरह नहीं है कि कुड का यूज पास्ट में होगा या ये फ्यूचर में होगा, इस तरह से कुछ भी नहीं। तो जैसे मान लीजिए मैंने सेंटेंस कहा कि कल मैं मूवी देखने जा सकता हूं, tomorrow I can go to watch a movie, या फिर tomorrow I could go to watch a movie, या tomorrow I may go to watch a movie, I might go to watch a movie. तो इसे मैं लिख देता हूं ताकि आप अपने नोट्स में इसे लिख पाएं। तो आपने देखा कैन, कुड, मे, माइट किसी का भी यूज कर सकते हैं। कई बार आपके मन में ये इंप्रेशन होता है कि कैन का यूज एबिलिटी के लिए ही होता है। हाँ, ये बात सही है कि कैन का यूज अक्सर एबिलिटी के लिए ही होता है। आपको आइडली तो पॉसिबिलिटी के केस में हमेशा कुड, मे या माइट का ही यूज करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आप कैन का यूज करेंगे तो ये गलत होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस तरह से सेंटेंस नेटिव भी बोलते हैं, tomorrow I can go to watch a movie. ठीक है, एक बात तो ये। दूसरी ये, ये टुमारो तो सेंटेंस के एंड में भी आ सकता है, I can go to watch a movie tomorrow, है ना, इस तरह से हो सकता है। और टुमारो की जगह मान लीजिए मैं कह दूं मैं शाम को मूवी देखने जा सकता हूँ in the evening I can go to watch movie, या फिर I can go to watch movie in the evening, यानी इन द इवनिंग आ गया सेंटेंस के एंड में। ठीक है, ये छोटी सी चीज है, इसे आपको ज्यादा सोचना कुछ नहीं है, बस समझ लीजिए कैन, कुड, मे, माइट किसी का भी यूज कर सकते हैं पॉसिबिलिटी के केस में। अब हम आ जाते हैं रिक्वेस्ट और परमिशन के केस में। जब भी आप किसी से कोई रिक्वेस्ट करते हैं या आप परमिशन देते हैं, ऐसे में आप कैन, कुड और मे इन तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूं, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूं, can I talk to Rahul, क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं? कैन की जगह पे मैं कह सकता हूं could I talk to Rahul या may I talk to Rahul. ठीक है, कोई फर्क नहीं है। हालांकि ये बात अलग है कि ऐसा अक्सर कहा जाता है कि जब आप कुड या मे का यूज रिक्वेस्ट में करते हैं तो ये ज़्यादा पोलाइट एक्सप्रेशन है, यानी कि इससे आपकी नम्रता पता लगती है कि आप कितने विनम्र होकर को कुछ रिक्वेस्ट कर रहे हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि आप कैन का यूज़ नहीं कर सकते, आप कर सकते हैं। Can I talk to Rahul, could I talk to Rahul, may I talk to Rahul. तो किसी भी तरह की रिक्वेस्ट आपको करनी है आप कह सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं, अ, जनरली आपने सुना होगा मे आई कम इन, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, मे आई कम इन। उसी तरह से कुड आई कम इन या फिर कैन आई कम इन, तीनों तरीके से आप सेंटेंस को बोल सकते हैं। ये बात अलग है कि वहां पर मे का यूज ज्यादा कॉमन है और कुड का यूज जनरली वहां पर नहीं होता है, नहीं करते हैं, कम सुना होगा, लेकिन हो सकता है किया भी जाता है। ठीक है, अच्छा अब आती है बात परमिशन की। जैसे मान लीजिए कि पापा आपको परमिशन दे रहे हैं, आपको उन्होंने कहा कि ठीक है अब आप स्कूल जा सकते हैं, या फिर ठीक है अब आप खेलने जा सकते हैं, आप खेलने जा सकते हैं, तो permission they the, you can go to play, या फिर you could go to play, या फिर you may go to play. Now अब आप खेलने जा सकते हैं। तो चलिए अब आपने बेसिक आइडिया तो ले लिया है, अब हम उसी स्लाइड में मूव करते हैं जहां पर हमारी सारी Modal Verbs हैं। सबसे पहले हमें शुरुआत करनी है कैन से और समझना है कैन बी और कैन हैव को। कैन बी का यूज केवल दो सेंस में होता है। पहला सेंस जब किसी सेंटेंस में आए हो सकता है, एक तो बात ही हो गई हो सकता है, और दूसरा किया जा सकता है। ये किया जा सकता है कैसा? जैसे कि उसके साथ बात की जा सकती है, आपसे ये सवाल पूछा जा सकता है, तो पूछने का काम किया जा सकता है। तो जब भी किसी काम को किया जा सकता है ऐसा बताएं सेंटेंस में, तो भी कैन बी का यूज होगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल है। जैसे अगर हम बात करें हो सकता है, वो इस वक्त घर पर हो सकता है, वो हो सकता है ही, कोई लड़का है, ही कैन बी घर पर, एट होम इस वक्त, right now, he can be at home right now.
अच्छा, इसके साथ साथ एक चीज मैं आपको और बता देता हूं कि हो सकता है ऐसे केस में बात तो पॉसिबिलिटी की हो रही ना कि वो इस वक्त घर पर हो सकता है, ये संभावना है, पॉसिबिलिटी है। तो जैसा मैंने आपको बताया ऑलरेडी कि जब भी पॉसिबिलिटी की बात हो तो कैन की जगह पे कुड, मे या माइट का भी यूज कर सकते हैं, कुड, मे या माइट। अच्छा, अगर इस सेंटेंस को नेगेटिव बनाना हो कि वो इस वक्त घर पर नहीं हो सकता, वो इस वक्त घर पर नहीं हो सकता, तो नेगेटिव बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे? यहां पर तो यूज हो गया कैन भी, हो सकता है के लिए। कैन की जगह पे क्या लिख देंगे या क्या बोल लेंगे, या तो आप कह देंगे कांट या आप कह सकते हैं कैनॉट। और मैंने आपको यह भी बताया ऑलरेडी कि कैनॉट हमेशा इस तरह से बोला जाएगा, आप कभी भी स्पेस देके मत बोलिए, ऐसे मत लिखिए आप कैन नॉट। बोलते वक्त तो आप कहेंगे कैनॉट, पता नहीं चलेगा, लेकिन जब आप लिखेंगे इंग्लिश में इस सेंटेंस को नेगेटिव तो आप स्पेस दे सकते हैं। इस तरह से स्पेस नहीं दिया जाता है, ऐसे नेगेटिव नहीं बनता है। यही दो तरीके हैं। और अगर मुझे कहना है क्वेश्चन कि क्या वो इस वक्त घर पर हो सकता है, तो क्या से शुरुआत कर दी तो कैन को शुरुआत में ले आएंगे। कैसे? Can he be at home right now, question mark. और अगर मैं कहूं कि वो इस वक्त घर पर कैसे हो सकता है, कैसे, तो कैसे के लिए क्या यूज करते हैं W H family member, how. किसी भी सेंटेंस को बनाने का यही तरीका होता है, डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर को आप शुरुआत में लिख देते हैं, how can he be at home right now. अच्छा, इसके अलावा एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम कहते हैं कैन, यहां पर देखिए पॉसिबिलिटी की बात हो रही है, एक संभावना है कि वो इस वक्त घर पर हो सकता है, तो कैन को हम कहते हैं कि ये जो है ना, ये सबसे ज्यादा पॉसिबिलिटी की बात है, यानी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी। और जब हम कहते हैं कि सबसे कम पॉसिबिलिटी की बात है, ऐसे में यूज करते हैं माइट। मतलब इसका यह है कि अगर आप किसी से ऐसे कहेंगे he might be at home right now, इसका मतलब है कि लगभग ना के बराबर संभावना है कि वो घर पर होगा, फिर भी हो भी सकता है एक परसेंट, वन परसेंट। कैन के केस में स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है, बहुत ज्यादा संभावना है कि वो घर पर होगा, लगभग ऐसे समझ लो 99% पॉसिबल है। तो माइट का यूज हमेशा सबसे कम पॉसिबिलिटी, लीस्ट पॉसिबिलिटी के केस में करते हैं। अच्छा, अगर मैं आपसे एक सेंटेंस कहूं कि आपको बनाना है, सेंटेंस है क्या वो इस वक्त जिम में नहीं हो सकता, क्या वो इस वक्त जिम में नहीं हो सकता, तो नेगेटिव भी है सेंटेंस और क्या से शुरुआत हो रही है तो इंटेरोगेटिव भी है। कैसे बनाओगे आप सेंटेंस को? पहले कैन का यूज करोगे, कैन, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट। और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस का रूल तो हमेशा से हमको पता है, टेंस में भी सीखा, सिंपल सेंटेंस में भी, नॉट का यूज सब्जेक्ट के तुरंत बाद होता है और उसके बाद आएगा बी। बी क्यों आएगा? क्योंकि कैन बी ये पूरी की पूरी मेरी मॉडल वर्ब है इस समय, और आप जानते हैं कि जब भी दो वर्ड्स की कोई वर्ब होती है तो पहला वाला जो वर्ड होता है वो तो शुरुआत में आ जाता है, लेकिन दूसरा सब्जेक्ट के बाद आता है।
Can he not be at the gym right now? Right now की जगह पे हम कह सकते हैं एट दिस टाइम, इस समय, एट दिस टाइम। और नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में जैसा कि मैंने हमेशा से आपको बताया कि जो भी वर्ब्स होती हैं उसमें नॉट का यूज जैसे सब्जेक्ट के बाद होता है, आप चाहे तो इसको इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। आप कैसे कह सकते हैं? Can't, can't he be at the gym right now. और इंग्लिश बोलते वक्त तो ऐसे ही बोला जाता है, लेकिन एक छोटी सी चीज जो आपको नोट करनी है कि जैसा मैंने आपको बताया कि कैन का नेगेटिव या तो कांट हो सकता है या कैन नॉट हो सकता है, तो शुरुआत में हम ऐसे नहीं बोलते, हम ऐसा नहीं कर सकते नॉट को कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, कैन नॉट कह दिया, can not he be at the gym right now, ऐसे प्रैक्टिस में है ही नहीं, इस तरह से बोला नहीं जाता है। तो जब बोलते वक्त अगर आप नेगेटिव बना रहे हैं इसको, ऐसे में कांट कहिए, can't be at the gym right now. मान लीजिए किसी ने आपसे पूछा कि आ, वो इस वक्त कहाँ हो सकती है, क्या लगता है वो कहाँ है इस समय, और आप कहते हैं कि वो अपने भाई के साथ स्कूल में हो सकती है, है ना, वो अपने भाई के साथ स्कूल में हो सकती है, तो हो सकती है आ गया कैन बी। कोई लड़की है, शी कैन बी, वो हो सकती है कहां पर, इन स्कूल, किसके साथ, विद हर ब्रदर। अच्छा एक चीज और है, एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज, अगर आपको ध्यान हो टेंस में भी, सिंपल सेंटेंसेस में भी हमने ये देखा था कि ये आपकी वर्ब है इस समय, ऑक्सिलरी वर्ब तो यही है, ऑक्सिलरी मॉडल वर्ब, ठीक है। तो आप ये जानते हैं कि जब ऑब्जेक्टिव पार्ट, ये पूरा ऑब्जेक्टिव पार्ट है, जब भी ऑब्जेक्टिव पार्ट की शुरुआत किसी प्रेपोजिशन से हो जाए उससे तुरंत पहले आप देयर का यूज प्रैक्टिस में करते हैं, कर सकते हैं आप। अगर आप नहीं भी करेंगे तो सेंटेंस सही है, लेकिन अगर देयर का यूज करते हैं तो भी सेंटेंस बिल्कुल सही है और इसी तरह से इंग्लिश में बोला जाता है। She can be there in school with her brother, she can be there in school with her brother. तो दोनों तरीके से सही है। मान लीजिए एक सेंटेंस लेता हूं कि अगले साल तक मैं मैनेजर हो सकता हूं या बन सकता हूं, अभी तो नहीं हूं लेकिन हो सकता है अगले साल मैं मैनेजर हूं, है ना। आई कैन बी, मैं हो सकता हूं, I can be a manager अगले साल तक, बाय द नेक्स्ट ईयर। या फिर हम अच्छे फ्रेंड्स बन सकते हैं, हम अच्छे दोस्त बन सकते हैं, बन सकते हैं यानी हम अच्छे दोस्त हो सकते हैं, we can be good friends. अच्छा ये जितने भी सेंटेंसेस हैं यहां पर हर जगह पे संभावना की तो बात हो रही है, तो ऐसे में कैन की जगह पर हम कुड, मे या माइट, इन तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो ये है बहुत सिंपल हो सकता है के लिए। अब हम बात करते हैं कैन बी का यूज किया जा सकता है के लिए।
इस केस में हमेशा एक बात आपको समझनी है, वैसे तो हम एक्टिव पैसिव बाद में सीखेंगे, लेकिन ये सेंटेंसेस हमेशा पैसिव वॉइस के सेंटेंस होते हैं, पैसिव वॉइस के, जो कि हम आगे सीखेंगे। तो फिलहाल आप सिर्फ इतना अभी सीख लीजिए कि सेंटेंस में जब भी किसी काम को किया जा सकता है, पैस-, ये इस सेंटेंस को बनाने का तरीका क्या है वो मैं आपको बताता हूं। और यहां पर हमेशा ही वर्ब की, क्रिया की थर्ड फॉर्म का यूज आपको करना है, ठीक है। एग्जाम्पल कैसा हो सकता है, जैसे आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है, आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है। भेजने का, भेजना भी तो एक काम है, एक क्रिया है, वर्ब है, तो भेजने के काम को किया जा सकता है। आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है, तो सब्जेक्ट कौन है, आप, यू। उसके बाद वर्ब कौन सी लगाई, modal verb can be, you can be, भेजा जा सकता है, भेजने के काम को किया जाए, भेजना सेंड, सेंड की third form sent, you can be sent, आपको भेजा जा सकता है कहां, you can be sent to Delhi, कब, कल, टुमारो। यहां पर भी आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है, बात तो पॉसिबिलिटी की हो रही है, संभावना की हो रही है, इस बात की संभावना है, चांस है कि आपको कल दिल्ली भेजा जा सकता है, तो पॉसिबिलिटी की बात है, तो कैन की जगह पे आप कुड, मे या माइट, इन तीनों का भी यूज कर सकते हैं। इसके अलावा सेंटेंस क्या हो सकता है, जैसे ये टारगेट अचीव किया जा सकता है, कोई टारगेट आपको दिया गया, ये टारगेट अचीव किया जा सकता है, अचीव यानी उसे प्राप्त किया जा सकता है, है ना, उस तक पहुंचा जा सकता है, तो प्राप्त करना, अचीव, ये भी तो एक क्रिया है, तो उस काम को किया जा सकता है, अचीव करने के काम को किया जा सकता है। दिस टारगेट कैन बी, और अचीव की third form achieve, this target can be achieved. अभी तो जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो ज्यादा क्लियर होगा, फिलहाल तो मैं सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। जैसे कि ये किया जा सकता है, ये दिस या इट, ये इट कैन बी, करना, किया जा सकता है, करना। अब यहां पर तो खेलना, पढ़ना, अचीव करना, भेजना ऐसा नहीं बताया गया, करना बोला गया, करने को डू कहते हैं, डू की third form done, it can be done. आपको किसी भी शहर भेजा जा सकता है, you can be sent to any city. हमें इस बारे में बताया जा सकता है, हमें बताया जा सकता है, वी, वी कैन बी, बताने को टेल कहते हैं, टेल की थर्ड फॉर्म टोल्ड, या फिर बताना यानी सूचित करना, इन्फॉर्म, इन्फॉर्म की थर्ड फॉर्म इन्फॉर्म्ड, हम दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। वी कैन बी टोल्ड हमें बताया जा सकता है इस बारे में, अबाउट दिस। इस तरह से सेंटेंस बनते हैं, ठीक है, इजी है। अब हम बात करते हैं कैन हैव की। ये था कैन बी, अब बात करते हैं कैन हैव। कैन हैव का सिर्फ एक ही मतलब होता है किसी भी सेंटेंस में, सिर्फ एक ही मतलब, पास हो सकता है। ये वो पास नहीं है कि पास या दूर, पास का मतलब मेरे पास या उसके पास। जैसे आपके पास लैपटॉप हो सकता है, हमारे पास कार हो सकती है, ऐसे में हमेशा कैन हैव। और आप तो जानते हैं, जैसे मान लीजिए मैं कहूं कि मेरे पास कार है, मेरे पास है, आई हैव अ कार, तो उसी तरह से हो सकता आ गया तो कैन का यूज हो गया। मेरे पास कार हो सकती है, I can have a car. अगर हो कि उसके पास कार हो सकती है, he can have a car. अच्छा, सब्जेक्ट कोई भी हो, Modal Verbs का तो नियम ही ये है कि चाहे कैन है, मे है, माइट है, ये कभी देखना ही नहीं है कि सब्जेक्ट सिंगुलर है, प्लूरल है, थर्ड पर्सन है, फर्स्ट पर्सन है, क्या है। उसके पास कार हो सकती है, he can have a car. अगर इस सेंटेंस को मुझे नेगेटिव बनाना है, उसके पास कार नहीं हो सकती, ही कैन की जगह मैं क्या कर दूंगा, he cannot have, he cannot have a car, या फिर he can't have a car. एक बात तो ये। दूसरी बात, जब मैं कहता हूं कि उसके पास कार हो सकती है तो किस चीज की बात कर रहा हूं? पॉसिबिलिटी की तो बात कर रहा हूं, संभावना की तो बात कर रहा हूं। तो जब मैं पॉसिबिलिटी की बात कर रहा हूं, इसका मतलब मैं कैन की जगह पे क्या-क्या यूज कर सकता हूं? कुड, मे या might. He could have a car, या फिर he may have a car, या फिर he might have a car. और जैसा मैंने आपको बताया, कार होने की संभावना अगर बहुत ज्यादा है तो कैन, और बहुत कम है तो फिर माइट, क्योंकि माइट का यूज हमेशा लीस्ट पॉसिबिलिटी में, सबसे कम संभावना में किया जाता है। अगर सेंटेंस को इंटेरोगेटिव बनाना हो, क्या उसके पास कार हो सकती है क्या, तो कैन का यूज शुरुआत में, can he have a car. और अगर नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाना हो कि क्या उसके पास कार नहीं हो सकती, तो सब्जेक्ट के तुरंत बाद मैं नॉट का यूज कर लूंगा, can he not have a car. या फिर मैं चाहूं तो नॉट का यूज इसके साथ में, जो भी उस सेंटेंस की वर्ब है उसके साथ में कॉन्ट्रैक्ट करके, can't he have a car. अब मैं यहां पर अगर कुछ जोड़ना चाहूं तो मैं जोड़ सकता हूं। उसके पास कार क्यों नहीं हो सकती, क्यों, क्यों के लिए why, why can't he have a car, उसके पास कार क्यों नहीं हो सकती। उसके पास अगले साल लैपटॉप हो सकता है, उसके पास, तो वो ही, ही कैन हैव, उसके पास हो सकता है एक लैपटॉप अगले साल, next year. He can have a laptop next year. चिंता मत करिए, जल्द ही आपके पास अच्छी जॉब हो सकती है। जल्द ही आपके पास अच्छी जॉब हो सकती है, चिंता मत करिए के लिए तो सिंपल देखिए, डोंट वरी, डोंट वरी, जल्द ही आपके पास अच्छी जॉब हो सकती है। यू कैन हैव, आपके पास हो सकती है एक अच्छी जॉब, अ गुड जॉब, जल्द ही, सून। ठीक है, कुछ और सेंटेंस लेते हैं। अगर आप न्यूज़पेपर रोज पढ़ें तो आपके पास भी अच्छा ज्ञान हो सकता है। अगर आप न्यूज़पेपर रोज पढ़ें, इफ यू रीड, अगर आप पढ़ें newspaper rose, the newspaper every day, तो आपके पास भी अच्छा ज्ञान हो सकता है। Then you can also have, you आपके पास भी हो सकता है ना, तो कैन हैव, तो यू कैन ऑल्सो हैव, भी के लिए मैंने ऑल्सो का यूज कर लिया। ये मैं कंजंक्शंस में भी आपको बताऊंगा, अभी फिलहाल आप थोड़ा सा समझ लीजिए। Then you can also have good knowledge. और मैं चाहूं तो यहां पर ऐसा भी कर सकता हूं कि ऑल्सो का यूज ना करूं और ऑल्सो की जगह सेंटेंस के एंड में मैं लगा दूं too. You can, you can have good knowledge too, तो या तो टू कह लूं या मैं ऑल्सो कह लूं, इस तरह से मैं सेंटेंस को बना सकता हूं। आपके पास भी अच्छी कमांड हो सकती है इंग्लिश की अगर आप मेहनत करें तो आपके पास भी अच्छी कमांड हो सकती है। You can also have good command over English अगर आप मेहनत करें। You can also have good command over English if you work hard, if you work hard. तो इस तरह से सेंटेंस बनते हैं। तो अब तक आपने क्या-क्या देखा? सबसे पहले तो आपने देखा कैन का यूज एबिलिटी, पॉसिबिलिटी या रिक्वेस्ट या परमिशन के केस में, और आपने हर जगह पे ये देखा कि पॉसिबिलिटी या रिक्वेस्ट परमिशन की जब भी बात हो कैन की जगह पे कुड में माइट, रिक्वेस्ट के केस में केवल कुड या मे का यूज किया जा सकता है। एबिलिटी अगर पास्ट में है तो कुड का यूज। यह हमेशा आपको बिल्कुल बारीकी से याद रहना चाहिए, तभी आप जब आगे बढ़ेंगे तो सेंटेंसेस को बना पाएंगे जब हम प्रैक्टिस करेंगे। और फ्यूचर के केस में will be able to. Can be का यूज आपने दो जगह पे देखा, हो सकता है के सेंस में और किया जा सकता है के सेंस में। और आपने ये भी जाना कि किसी भी काम को किया जा सकता है तो जिस भी काम की बात होगी उस काम की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाएगा। और कैन हैव का यूज केवल एक सेंस में होता है और वो सेंस है पास हो सकता है। अब हम बात करते हैं कुड की, कुड के सभी यूज। जब भी हम बात करते हैं कुड की तो आपको सेंटेंस में या तो सकता दिखता है, पाता दिखता है, सका, पाया, यही सब दिखता है आपको, सकता, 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 सकता हर जगह पे, ठीक है।
और कुड के साथ बी लग जाए, कुड के साथ have, could have been, could have had आ जाए सेंटेंस में, could have to या could have had to, अलग अलग तरीके से सेंटेंस में क्यों यूज किया जाता है, क्या सेंस होता है, क्या मतलब होता है, वो आपके सामने लिखा है। हो सकता है इसको देख करके आप सोचे कि ये बहुत डिफिकल्ट है, कंफ्यूज करेगा, बिल्कुल भी नहीं। एक एक को देखेंगे एग्जाम्पल्स के साथ में, आसानी से चीजें समझ में आएंगी, प्रैक्टिस करेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी बात आपको पता होनी चाहिए, ये एक रिवीजन की तरह आप समझ लीजिए। सकता है कह दिया तो प्रेजेंट, सकता था आ गया सेंटेंस में तो पास्ट में बात हो रही है, और सकेगा या पाएगा आ गया तो फ्यूचर में बात हो रही है, यानी आने वाला पल, फ्यूचर यानी आने वाला समय। जैसे वो खेल सकता है प्रेजेंट में, वो खेल सकता था पास्ट में, वो खेल सकेगा या खेल पाएगा, मतलब एक ही है। और जब भी सेंटेंस में सकता, पाता ये सब आता है तो सेंटेंस या तो सब्जेक्ट की एबिलिटी को बता रहा होगा या किसी संभावना की बात कर रहा होगा, रिक्वेस्ट हो सकती है, परमिशन हो सकती है, हाइपोथेटिकल केस हो सकता है या कोई इच्छा हो सकती है, विश। केवल ये छह एस्पेक्ट्स हैं जिनको हमें देखना है। अगर मैं बात करूं एबिलिटी की, एबिलिटी मतलब समर्थता, यानी कि सब्जेक्ट किसी काम को करने में समर्थ है। जैसे मैं इस ईंट को उठा सकता हूं, यानी मेरे अंदर ये काबिलियत है, मैं समर्थ हूं। आज मैं मूवी देखने जा सकता हूं, एक संभावना है, पॉसिबिलिटी। क्या मैं राकेश से बात कर सकता हूं, एक रिक्वेस्ट की मैंने। आप अब घर जा सकते हैं, तो सकते हर जगह आ रहा है, सकता सकती हर जगह आ रहा है। आप अब घर जा सकते हैं, यानी कि क्या दे रहे हैं, अनुमति यानी परमिशन। अगर मेरे पास उन दिनों जॉब होती तो मैं लैपटॉप खरीद सकता था। एक कल्पना की जा रही है, नहीं थी मेरे पास उस समय जॉब, लेकिन अगर होती तो मैं लैपटॉप खरीद सकता था। और या फिर इच्छा, जैसे काश मैं उन दिनों वहां जा पाता, काश मैं एक लैपटॉप खरीद पाता, इस तरह के सेंटेंसेस। अब आगे बढ़ने से पहले एक बार बस आप केवल देख लीजिए, कुड का यूज सकता है, सकता था, सका, पाया, पाता, इन केसेस में होता है। Could be का यूज हो सकता है या किया जा सकता है। Could have का यूज सकता था या पास हो सकता है। Could have been का यूज हो सकता था या किया जा सकता था। Could have had पास हो सकता था। Could have to करना पड़ सकता है। Could have had to करना पड़ सकता था या करना पड़ जाता। ठीक है, इसके अलावा आप देख रहे हैं यहां पर वर्ब की first form, first form, first form, third form, third form, third form, first form, first form. Simple सी बात याद रखिए, कुड के साथ अकेला जब कुड आए तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, किसी भी केस में, ठीक है। जब भी could be आए, could have आए या could have been आए, could have been, इन सभी केसेस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, could के साथ बी आया, हैव आया, have been आया, हमेशा कौन सी फॉर्म? थर्ड फॉर्म। और could have to आ गया, यानी एंड में टू आ रहा है, टू, could have to या could have had to, तो टू के बाद तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगती है हर जगह पे, इसलिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो याद करने का थोड़ा सा तरीका एक मैंने आपको दिया। अब हम स्टार्ट करते हैं एक एक करके, फटाफट चलेंगे, आगे प्रैक्टिस भी करनी है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं, स्टार्ट करते हैं कुड से। किसी भी सेंटेंस में सकता है आ गया तो आप कुड का यूज कर सकते हैं, बस इतना ध्यान रखना है। मैं आज ऑफिस जा सकता हूं, कौन जा सकता है? मैं जा सकता हूं। I could, जाने को go, I could go to the office today. और मैंने आपको बताया कुड के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसलिए go, I could go to the office today. अब अगर यहां पर कहना होता कि मैं कल ऑफिस जा सकता हूं, कल मतलब आने वाला कल, तब भी I could go to the office tomorrow. तो मैं जा सकता हूं, वो जा सकता है, वो खेल सकता है, चाहे इस वक्त चाहे इन फ्यूचर, कभी भी, अगले महीने अगले हफ्ते, हमेशा क्या कहना है? Could. I could go to the office tomorrow, कल मैं ऑफिस जा सकता हूं। वो शाम को आपसे मिल सकता है। कौन मिल सकता है? वो मिल सकता है। वो के लिए हम क्या कहेंगे? ही। वो मिल सकता है। Could meet, मिलने को मीट कहते हैं। He could meet you in the evening today, आज शाम को आपसे मिल सकता है। क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं? क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं? सकता हूं आ गया। Could I talk to Rahul, question mark. ये एक प्रश्न है, एक क्वेश्चन है, इसीलिए तो मैंने कुड का यूज आई से पहले कर दिया। क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं? अगर मैं प्रश्न नहीं पूछता बल्कि मैं आपको बताता कि मैं राहुल से बात कर सकता हूं, ऐसे में कुड का यूज आई के बाद होता, I could talk to Rahul. मैं आपका बॉस हूं, आप मेरे ऑफिस में काम करते हैं, मैं आपसे कहता हूं अब आप जा सकते हैं, अब आप जा सकते हैं, you could leave now. तो आप देख रहे हैं मैं आज ऑफिस जा सकता हूं, ये एक पॉसिबिलिटी है यानी संभावना है। मैं कल ऑफिस जा सकता हूं, संभावना है। वो आज शाम को आपसे मिल सकता है, पॉसिबिलिटी यानी संभावना है। Could I talk to Rahul, क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं, ये एक रिक्वेस्ट है। You could leave now, अब आप जा सकते हैं, ये एक परमिशन है। इसी तरह की एक रिक्वेस्ट क्या हो सकती है, जैसे क्या आप थोड़ा तेज बोल सकते हैं, could you speak a little louder please.
क्वेश्चन मार्क ये भी एक रिक्वेस्ट है। क्या आप बोल सकते हैं, क्या आप स्पीक कर सकते हैं? थोड़ा सा तेज, जितना आप बोल रहे हैं उससे थोड़ा सा तेज। अच्छा अब एक चीज देखिए, जब मैंने आपको कैन समझाया तो मैंने आपको क्या कहा था? सकता है कि आप कैन का यूज कर सकते हैं, बताया आपको। यहां पर भी सेम वही, आप कैन, मे या माइट, तो कैन, मे, माइट किसी का भी यूज कर सकते हैं। आप कह सकते हैं I can go to the office today, आज मैं ऑफिस जा सकता हूं। I may go to the office today, I might go to the office today, या I could go to the office today. ठीक है, तो यहां पर भी ऐसा ही हो सकता है, यहां पर भी ऐसा ही हो सकता है। और जब हम रिक्वेस्ट करते हैं क्या मैं राहुल से बात कर सकता हूं, could I talk to Rahul, तो कुड की जगह पर क्या-क्या बोल सकते हैं? हम कह सकते हैं can I talk to Rahul, may I talk to Rahul, लेकिन might I talk to Rahul का यूज ऐसे में हम नहीं करते हैं रिक्वेस्ट में। ये बात मैंने कैन में आपको बताई है। तो यहां पर आप कैन या फिर मे का यूज कर सकते हैं। तो आपने देख लिया, रिक्वेस्ट के केस में आप केवल कैन या मे या कुड, इन तरीक, तीन तरीकों से ही रिक्वेस्ट कर सकते हैं। और जब आप परमिशन देते हैं, अब आप जा सकते हैं, you could leave now. Permission के केस में क्या होता है बताइए? परमिशन के केस में आप कैन भी कह सकते हैं, यू कैन लीव नाउ, या फिर यू मे लीव नाउ, या फिर यू माइट लीव नाउ. तो परमिशन के केस में तो आप तीनों का यूज कुड के अलावा कर सकते हैं। चलिए, तो ये तो बहुत ही सिंपल था, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं सकता था या पाता था। अच्छा, यहां पर आप एक चीज नोट करना, सकता था के आगे लिखा है ए, जबकि यहां पर भी सकता था है, इसके आगे क्या लिखा है? एच। और मैं ये कह रहा हूं कि जब केस एच वाला हो तब तो यूज होगा कुड हैव, और जब केस ए वाला हो तो यूज होगा कुड। अब आप सोचेंगे सर ये ए और एच का मतलब क्या है? ए का मतलब है एबिलिटी, एबिलिटी यानी कि समर्थता, और एच का मतलब है हाइपोथेटिकल। हाइपोथेटिकल का मतलब जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया क्या, काल्पनिक, हाइपोथेटिकल। अच्छा, पहचानने का तरीका भी होता है, जैसे कि ये वाला सकता था जब किसी सेंटेंस में आएगा तो उसका मतलब पाता था ही होगा, यानी कि सकता था की जगह पाता था बोल पाओगे, लेकिन इस केस में उसका मतलब पाता था नहीं होगा। अब आप सोचोगे कि सेंटेंस क्या हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए मैं कहूं कि पिछले साल मैं बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकता था, पिछले साल मैं बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकता था। खेल सकता था यानी खेल पाता था। पिछले साल मैं बहुत अच्छा फुटबॉल खेल पाता था। तो सकता था का सेंस पाता था का आ रहा है। और फुटबॉल खेलने की बात हो रही है, उसकी खेल सकने की बात हो रही है, यानी कि फुटबॉल खेलने की एबिलिटी की बात हो रही है कि मैं सक्षम था फुटबॉल खेलने में। तो इस केस में सेंटेंस को हम कैसे बनाएंगे? मैं पिछले साल बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकता था। I could play football very well last year. अच्छा, ये जो सेंटेंस मैं केवल इंग्लिश में लिख रहा हूं, हिंदी में आपको नहीं लिख रहा हूं मैं यहां पर, आप निश्चिंत रहिए। जो मेरी वेबसाइट में नोट्स हैं उसमें मैंने हिंदी में एक एक सेंटेंस लिखा हुआ है, तो वहां पर आपको सब मिलेगा। अभी फिलहाल मेरा जो पर्पस है वो आपको ये बताना है कि देखिए आप इस सेंटेंस को किस लिए बना रहे हैं, क्योंकि आपके मन में क्या बात आ रही है। आपके मन में बात आ रही है कि मैं पिछले साल बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकता था, अब नहीं खेल सकता मैं, लेकिन पिछले साल खेल सकता था, या पिछले साल मैं बहुत अच्छा फुटबॉल खेल पाता था। ये पाता था वाला सेंस है, इसीलिए यहां पर मैं कुड का यूज कर पा रहा हूं। यहां पर जब हम पहुंचेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि इन सेंटेंसेस में आप पाता था वाला सेंस नहीं निकाल सकते। अच्छा, यहां पर इसी सेंटेंस को क्या आपको ये याद है कि जब मैंने आपको कैन बताया तो मैंने आपसे क्या कहा कि कैन की जगह पे, जैसे मान लीजिए थोड़ा सा रिवाइज भी होगा, मैं एक सेंटेंस कहता हूं I can play, मैं खेल सकता हूं। तो मैं अपनी एबिलिटी की बात कर रहा हूं, प्रेजेंट में एबिलिटी की बात, तो कैन का यूज कर रहा हूं। और आपको याद होगा मैंने आपसे कहा था कि ऐसे में आप एम एबल टू का भी यूज कर सकते हैं, is M R के साथ एबल टू, चूंकि आई है, आई के साथ am, I am able to play. उसी तरह से मैंने वहां पर यह भी बताया था कि कुड की जगह पे या तो आप वॉज वर के साथ में एबल टू का यूज करके भी सेंटेंस को बना सकते हैं। अब आप जानते हैं यहां पर आई है, आई के साथ यूज होगा वॉज। तो इसी सेंटेंस को हम कैसे बना सकते हैं? I could play football very well last year की जगह I was able to play football very well last year, यहां पर लिख देता हूं। तो कुल मिला के आपने देखा कि कुड की जब एबिलिटी की बात होती है, एबिलिटी की बात, केवल एबिलिटी, समर्थता की जब बात होती है, तो ऐसे में इस तरह से भी सेंटेंस को बना सकते हैं और एबल टू फॉर्मेशन के साथ में भी बना सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए मैं कहूं कि उन दिनों वो बहुत अच्छी इंग्लिश बोल सकता था, उन दिनों वो बहुत अच्छी इंग्लिश बोल सकता था। आजकल नहीं बोल पाता है क्योंकि उसके आसपास ऐसा माहौल नहीं है, लेकिन उन दिनों वो बहुत अच्छी इंग्लिश बोल सकता था। उन दिनों यानी कि those days वो बोल सकता था। He could speak, उसकी एबिलिटी की बात हो रही है। He could speak English very well.
यहां पर हमने कहा कि उन दिनों वो बहुत अच्छी इंग्लिश बोल सकता था, यानी बोल पाता था, तो उसकी एबिलिटी की बात हो रही है। और जब एबिलिटी की बात हो तो कुड की जगह पे हम एबल टू का भी यूज कर सकते हैं। तो ही के साथ क्या लगेगा? Was. He was able to speak English very well. वो बच्चा किसी से बात नहीं कर पाता था। वो बच्चा किसी से बात नहीं कर पाता था। दैट किड, वो बच्चा नहीं कर पाता था, पाता था नहीं, could not. That kid could not talk to anyone. हम किसी भी फंक्शन को अटेंड नहीं कर पाते थे क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं होते थे। हम किसी भी फंक्शन को अटेंड नहीं कर पाते थे क्योंकि हमारे पास पैसे ही नहीं थे। We could not attend any function क्योंकि because we had no money, हमारे पास पैसे नहीं थे, यानी पैसे नहीं होते थे। मैं खाना नहीं बना पाता था, मैं खाना नहीं बना पाता था यानी मैं कुक नहीं कर पाता था फूड, जब तक मेरी मम्मी ने मुझे नहीं सिखाया कि कैसे करते हैं। इस सेंटेंस को मुझे बनाना है तो देखिए कैसे बनाया जाएगा। मैं खाना नहीं बना पाता था, I could not cook the food, जब तक मेरी मम्मी ने नहीं बताया कि कैसे बनाते हैं। जब तक, until, until my mother taught me, until my mother taught me, ये कंजंक्शन है, कंजंक्शन में समझेंगे। फिलहाल मैं सिर्फ आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो एग्जांपल बिल्कुल ऐसा लगना भी चाहिए जो डे टू डे यूज में आप यूज करते हैं, डे टू डे कॉन्वर्सेशंस में। I could not cook the food until my mother taught me, मेरी मम्मी ने जब तक नहीं मुझे सिखाया कैसे बनाते हैं, how to cook. तो सेंटेंस समझे आप, I could not cook the food, मैं फूड नहीं बना पाता था जब तक नहीं मेरी मम्मी ने सिखाया मुझे, जब तक नहीं मेरी मम्मी ने सिखाया मुझे how to cook, कैसे पकाते हैं। अब चूंकि कुक बार बार आ रहा है तो अंडरस्टूड है, इसलिए जनरली इंग्लिश में जब थोड़ा एडवांस लेवल पे आप जाएंगे कुक का यूज नहीं करेंगे। I couldn't cook the food until my mother taught me how to. और could not की जगह पे जनरली बोलते वक्त भी लिखते वक्त भी हम कॉन्ट्रैक्शन का यूज करते हैं, could not नहीं कहते, बजाय इसके क्या कह देते हैं, कुडंट। और ये जितने भी सेंटेंस हैं इनमें could not की जगह पर मैं क्या कह सकता हूं, वॉज नॉट एबल टू कह सकता हूं ना, क्योंकि मैं क्या कह रहा हूं, उस किड की एबिलिटी की बात कर रहा हूं कि वो किसी से बात नहीं कर सकता है, उसके अंदर इतनी समर्थता नहीं है। We could not attend any function, could not की जगह पे क्या आ जाएगा, we were. अच्छा, वी के साथ तो वर लगता है, जैसे किड कोई एक बच्चा है तो उसके साथ तो वॉज लगा, वी के साथ were, were not able to.
और आई के साथ I could not cook the food, तो आई के साथ क्या लगेगा? कुड की जगह पे, could not की जगह पे was not able to, I के साथ वॉज लगता है। तो ये है कॉन्सेप्ट सकता था पाता था का। अब आ जाते हैं सका या पाया पे। किसी भी सेंटेंस में सका या पाया आ गया, आपको यूज करना है कुड। बहुत ही सिंपल से सेंटेंस होते हैं। वो आ नहीं सका या वो आ नहीं पाया, मैं खेल नहीं सका यानी मैं खेल नहीं पाया, मैं जा नहीं पाया यानी मैं जा नहीं सका। तो मैं जा नहीं पाया, खेल नहीं पाया, खेल नहीं सका, आ नहीं सका, बैठ नहीं सका, वो रो नहीं सका, वो सो नहीं सका, इस तरह के सभी सेंटेंसेस। जैसे मैं कहूं वो घर नहीं आ सका यानी वो घर नहीं आ पाया। कौन नहीं आ पाया? वो। वो के लिए कोई लड़का है he, he could not come home. आप यहां पर देख रहे हैं कि कुड के साथ में वर्ब के हमेशा, जैसा मैंने आपको बताया, फर्स्ट फॉर्म का ही यूज होता है। मैं किसी तरह वहां पहुंच सका, मैं किसी तरह वहां पहुंच सका। मैं, आई, I could, अगर होता कि मैं पहुंच सका तो मैं कहता I could reach, लेकिन मैंने कहा मैं किसी तरह वहां पहुंच सका, तो किसी तरह के लिए एक एडवर्ब यूज करते हैं समहाउ। ये बात आगे एडवांस जैसे जैसे हम बढ़ेंगे आप समझेंगे। I could somehow, पहुंचने को रीच, उसकी first form reach, I could somehow reach there, मैं किसी तरह वहां पहुंच सका। आप ये कैसे कर पाए, आप ये कैसे कर पाए या आप ये कैसे कर सके। इंटेरोगेटिव सेंटेंस से क्वेश्चन पूछा गया है, कैसे को हाउ कहते हैं। आप जानते हैं किसी भी इंटेरोगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले डब्ल्यू एच फैमिली का मेंबर, उसके बाद जो भी उस सेंटेंस की ऑक्सिलरी वर्ब है कुड, उसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है आप, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, करने की बात हो रही है, आप ये कैसे कर पाए, how could you, करने को do, do, ये it, how could you do it. वो इतना महंगा गिफ्ट कैसे खरीद पाया, कैसे खरीद पाया, वो इतना महंगा गिफ्ट कैसे खरीद पाया। कैसे के लिए फिर से एक बार हाउ, उसके बाद auxiliary modal verb could, how could, और सब्जेक्ट क्या है वो, how could he bye, खरीदने को बाय कहते हैं, फर्स्ट फॉर्म का यूज किया जाएगा। How could he bye, वो कैसे खरीद पाया इतना महंगा gift, such an expensive gift, question mark. मैं कल आपको कॉल नहीं कर पाया क्योंकि मैं बिजी था। मैं कल आपको कॉल नहीं कर पाया, I couldn't call you, मैं आपको कॉल नहीं कर पाया क्योंकि बिकॉज़ इसे बिकॉज़ या बिकॉज़ दोनों तरीके से बोला जाता है। I couldn't call you yesterday, मैं आपको कल कॉल नहीं कर पाया क्योंकि मैं व्यस्त था या मैं बिजी था। आई वॉज बिजी। क्या आप कह पाए जो आप कहना चाहते थे? क्या आप कह पाए जो आप कहना चाहते थे? तो पहले इतना बनाते हैं, क्या आप कह पाए, कुड यू से, क्वेश्चन है ना, क्या आप कह पाए, क्या से शुरुआत हो रही है, तो कुड से, कुड यू से, क्या आप कह पाए जो व्हाट आप कहना चाहते थे, यू वांटेड टू से। अच्छा, मान लीजिए आप इंग्लिश बस अभी अभी आपने शुरुआत की है, बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं पता होंगी, तो मैं बता दूं यहाँ पर व्हाट एक कंजंक्शन है, कंजंक्शंस में Cover करेंगे। यू वांटेड टू से, आप कहना चाहते थे, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में सेंटेंस है, ऑलरेडी हम Cover कर चुके हैं। तो क्या कुड यू से, क्या आप कह पाए जो आप कहना चाहते थे, यू वांटेड टू से। तो सही था, सिंपल सा यूज है। और सका पाया के लिए ये नहीं कि कुड की जगह पे मे, कैन, माइट का यूज कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं। सका या पाया के लिए केवल और केवल आप यूज करते हैं कुड। अब हम देखते हैं कुड का अगला यूज पाता। किसी भी सेंटेंस में आया पाता, जैसे काश मैं उससे मिल पाता, काश वो ये खरीद पाता, मैं ये कैसे कर पाता अगर आपने मेरी हेल्प नहीं की होती तो, इस तरह के सेंटेंसेस। ठीक है, तो पहले देख लेते हैं। काश मैं आपसे एक बार मिल पाता, ये हमारा सेंटेंस है। अब काश के लिए तो देखिए आई विश का यूज किया जाता है। काश, आई विश मैं आपसे एक बार मिल पाता, I could meet you once. काश मैं मिल पाता आपसे एक बार। बिना आपकी मदद के मैं ये किताबें कभी नहीं खरीद पाता। मैं ये किताबें बिना आपकी मदद के कभी नहीं खरीद पाता। आई कुड कभी नहीं आ गया, केवल नहीं नहीं है, कभी नहीं, तो नेवर आ जाएगा। आई कुड नेवर बाय, मैं कभी नहीं खरीद पाता। क्या ये किताबें, दीज बुक्स, बिना आपकी मदद के, विदाउट योर हेल्प। मैं यहां कभी नहीं आ पाता अगर आपने मेरी मदद नहीं की होती तो। मैं यहां कभी नहीं आ पाता। I could never come here, मैं यहां कभी नहीं आ पाता अगर आपने मेरी मदद नहीं की होती तो। उस बात को हम बाद में बोलते हैं, पहले कहा मैं यहां कभी नहीं आ पाता, I could never come here.
अगर इफ आपने मेरी मदद नहीं की होती तो, if you didn't help me, if you didn't help me. अब आप सोचेंगे कि ये if you didn't help me, ये इफ वाला जो क्लॉज है ये क्या है, इसमें कंफ्यूजन हो सकता है आपको। तो मैं आपको बता दूं ये कंडीशनल क्लॉज है जिसके बारे में हम आगे कंडीशनल सेंटेंसेस की वीडियो में सीखेंगे। तो फिलहाल ये हमारा टॉपिक नहीं है, हमारा टॉपिक है कुड। यहां पर इसका सेंस आ रहा है पाता का सेंस। क्या आप उससे मिल पाते, क्या आप उससे मिल पाते, क्वेश्चन है, क्या से शुरुआत हो रही है, क्या आप मिल पाते, कुड यू मीट हिम। काश वो मेरी फीलिंग्स को समझ पाता, काश वो मेरी फीलिंग्स को समझ पाता। काश के लिए तो आई विश, वो समझ पाता, ही कुड अंडरस्टैंड मेरी फीलिंग्स, माय फीलिंग्स। मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है कॉन्सेप्ट को। प्रैक्टिस में तो चीज़ें बहुत आएंगी, बहुत सारे सेंटेंसेस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, फिलहाल तो कॉन्सेप्ट है। अब हम बात करते हैं कुड बी की। कुड बी का यूज दो सेंस में किया जाता है, जब सेंटेंस में हो, हो सकता है या फिर किसी काम को किया जा सकता है। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हो सकता है, वो इस वक्त वहां हो सकती है, वो इस वक्त वहां हो सकती है। जब हम कहते हैं हो सकता है या हो सकती है, हो सकते हैं, इसका मतलब हम सब्जेक्ट की प्रेजेंस की बात कर रहे हैं, उपस्थिति की बात कर रहे हैं, ठीक है। वो इस वक्त वहां हो सकती है, लड़की है, शी, शी कुड बी, वो हो सकती है वहां, देयर इस वक्त, right now, she could be there right now. और अगर आपको ध्यान हो तो कैन के टॉपिक में, कैन में, इससे पहले कुड से पहले कैन में मैंने आपको बताया था हो सकता है के लिए आप कैन बी कह सकते हैं, किसी काम को किया जा सकता है ऐसे में भी आप कैन बी कह सकते हैं। तो मैं आपको ये बता दूं, ये जो पूरा है ये कंप्लीट हो सकता है या किया जा सकता है, यहां पर कुड, कैन के साथ साथ मे या माइट का भी यूज किया जाता है। और ये बात मैंने कैन में भी आपको बताई है, तो यहां पर आप कैन भी कह सकते हैं, she can be there right now, could तो कह ही सकते हैं, मे भी कह सकते हैं और माइट भी कह सकते हैं। She could be there right now, she can be there right now, she may be there right now, she might be there right now. इन सभी का एक ही मतलब है, वो इस वक्त वहां हो सकती है। अगर इस सेंटेंस का नेगेटिव बना लूं कि वो इस वक्त वहां नहीं हो सकती, तो कुड के बाद नॉट लगा देना है, she couldn't be there right now, couldn't मतलब कुड नॉट। अगर इस सेंटेंस को मैं इंटेरोगेटिव कर लूं यानी प्रश्नवाचक कर लूं, क्या इस वक्त वो वहां हो सकती है, तो कुड का ही शुरुआत में कर लूंगा, could she be there right now.
और अगर इस सेंटेंस को मैं नेगेटिव भी बना दूं, अभी ये सेंटेंस क्या था, इंटेरोगेटिव में क्या था इसका मतलब? इसका मतलब था क्या इस वक्त वो वहां हो सकती है। अगर मैं कह दूं क्या इस वक्त वो वहां नहीं हो सकती, नेगेटिव बना दिया, क्वेश्चन भी है नेगेटिव भी है। आप ये जानते हैं कि किसी भी नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के तुरंत बाद हम नॉट लगा देते हैं। क्या इस वक्त वो वहां नहीं हो सकती? Could she not be there right now, could she not be there right now. या फिर आप ये जानते हैं कि नेगेटिव इंटेरोगेटिव कोई सा भी सेंटेंस जो होता है, नॉट को या तो आप सब्जेक्ट के बाद लगा लें और या फिर कुड के साथ कॉन्ट्रैक्ट करके यूज कर लें और इसे कह दें आप couldn't, couldn't, couldn't she be there right now. इस पूरे सेंटेंस को लिख लेता हूं, आप अपनी नोटबुक में नोट भी कर रहे होंगे। अच्छा, अगर इससे पहले मैं कह दूं, इस तरह से कह दूं कि इस वक्त वो वहां क्यों नहीं हो सकती, आप कैसे कह रहे हो? मुझे तो लगता है कि वो वहीं होगी। आप कैसे कह रहे हो वो इस वक्त वहां क्यों नहीं हो सकती? तो क्यों के लिए मैं क्या यूज कर लूंगा? Why, why couldn't she be there right now. ठीक है, अच्छा एक सेंटेंस लेते हैं, ये बहुत रिस्की हो सकता है, मत करो। ये बहुत रिस्की हो सकता है, ये, ये के लिए इट या this, could be यानी हो सकता है, very risky, it could be very risky, ये बहुत रिस्की हो सकता है, मत करो, don't do it, don't do it. ये बहुत रिस्की हो सकता है, मत करो, it could be very risky, don't do it. हो गया, हो सकता है। तो हर जगह जहां भी सेंटेंस में आया हो सकता है, इस तरह से आपको यूज करना है। अब हम बात करते हैं किया जा सकता है। किया जा सकता है का मतलब सिंपल है, किसी भी काम को किया जा सकता है, किसी भी काम को, जैसे उसे भेजा जा सकता है तो भेजने के काम को किया जा सकता है। भेजना यहां पर काम है, है ना, एक क्रिया है ना, वर्ब है, तो उसे भेजा जा सकता है, सब्जेक्ट है वो, ही कुड बी, और भेजने को सेंड कहते हैं, सेंड की थर्ड फॉर्म सेंट। मैंने आपको बताया कुड बी के साथ हमेशा वर्ब की third form, he could be sent. अब अगर इस सेंटेंस के आगे थोड़ा सा जोड़ दूं, उसे अगले साल मुंबई भेजा जा सकता है, he could be sent to Mumbai. कब? अगले साल, नेक्स्ट ईयर। तो आपने देखा कितने आराम से सेंटेंस बना, ही कुड बी सेंट, उसे भेजा जा सकता है मुंबई अगले साल। ये आसानी से किया जा सकता है। ये के लिए इट या दिस, दिस कुड बी किया जा सकता है। करने को डू कहते हैं, डू की थर्ड फॉर्म, यहां पर तो हमेशा थर्ड फॉर्म लगती है, इट कैन बी डन, ये किया जा सकता है बहुत आसानी से, वेरी इजीली।
ये टारगेट अचीव किया जा सकता है। किसी ने आपको कोई टारगेट दिया और आप कहते हैं ये टारगेट अचीव किया जा सकता है। This target could be achieve करना, अचीव की थर्ड फॉर्म क्या होती है? Achieved. This target could be achieved. मुझे घर वापस भेजा जा सकता है अगर मैं परफॉर्म ना करूं तो। अगर मैं परफॉर्म ना करूं, अच्छी परफॉर्मेंस ना दूं, तो मुझे घर वापस भेजा जा सकता है। I could be, भेजने को सेंड, सेंड की third form sent, I could be sent back home. अगर मैं परफॉर्म ना करूं तो इफ आई डोंट परफॉर्म। हमें इस मुद्दे के बारे में बताया जा सकता है। बताने के काम को देखिए किया जा सकता है, तो बताना एक काम है ना, जिसे हम टेल कहते हैं, तो टेल की थर्ड फॉर्म टोल्ड का यूज किया जाएगा। हमें बताया जा सकता है, हमें के लिए we, we could be told इस मुद्दे के बारे में, about this matter, we could be told about this matter. मैंने जब आपको कैन के बारे में बताया था तो बिल्कुल इसी तरह के सेंटेंस वहां पर लिए थे, और तब मैंने कैन बी का यूज किया था, और तब मैंने ये भी कहा था कि यहाँ पर आप कुड बी भी कह सकते हैं, मे बी भी कह सकते हैं, माइट बी भी कह सकते हैं। जैसा मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले भी कहा कि इस पूरे केस में आप may be, might be, could be, can be कुछ भी कह सकते हैं। तो सेम वे में यहाँ पर आप कुड बी की जगह पे can be, may be, might be किसी का भी यूज कर सकते हैं। और इन सेंटेंसेस में हमेशा ही ऐसा होता है कि सब्जेक्ट किसी ने काम, किसी भी काम को किया जा सकता है, उसे भेजा जा सकता है, उसे बताया जा सकता है, उसे ये दिया जा सकता है, उससे लिया जा सकता है। ऐसा कोई भी सेंटेंस आएगा आप could be, can be, may be, might be use करिए। अब हम बात करते हैं कुड हैव की। कुड हैव का पहला यूज होता है सकता था, जब किसी सेंटेंस में आए सकता था। लेकिन जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि सकता था तो यहां पर भी आता है, तो फिर फर्क क्या है? ये एबिलिटी के लिए यानी समर्थता को बताने के लिए, और ये हाइपोथेटिकल यानी कि काल्पनिक। अब थोड़ा सा फर्क को समझ लेते हैं। देखिए ये जो सेंटेंस होते हैं इनमें सकता था की जगह में पाता था भी कह सकते हैं। जैसे मान लीजिए पिछले साल मैं बहुत अच्छा फुटबॉल खेल सकता था, यानी पिछले साल मैं बहुत अच्छा फुटबॉल खेल पाता था। यानी कि हर सेंटेंस जो सकता था के साथ बनेगा वो सेंटेंस पाता था के साथ भी बन सकता है, क्योंकि वहां पर बात हो रही है एबिलिटी की। जबकि ये जो सकता था है ये कैसा होता है, जैसे उन दिनों हम एक दूसरे की मदद कर सकते थे, या उस दिन हम एक दूसरे की मदद कर सकते थे, पर हमने की नहीं। तो वो पल बीत गया, वो समय बीत गया, तो हम सिर्फ एक कल्पना कर रहे हैं, हम सिर्फ एक कल्पना कर रहे हैं और एक तरह से हम पछता रहे हैं, रिग्रेट कर रहे हैं कि हम एक दूसरे की मदद कर सकते थे। आप उस दिन उसे हॉस्पिटल में देखने जा सकते थे, लेकिन गए नहीं आप। तो एक कल्पना हो रही है, एक तरह का रिग्रेट है, खेद है मन में कि ये काम हो सकता था, है ना। ठीक है, इस तरह के सेंटेंस होते हैं। तो जरा सेंटेंस को बना के देखते हैं। जैसे मैंने कहा कि हम उस दिन एक दूसरे की मदद कर सकते थे, हम कर सकते थे, वी कर सकते थे, मदद कर सकते थे, वी कुड हैव, मदद करने को हेल्प, हेल्प की थर्ड फॉर्म हेल्प, क्योंकि मैंने आपको बताया कुड हैव के साथ में क्या लगता है, वो आपकी third form. We could have helped एक दूसरे की, यानी कि each other, we could have helped each other उस दिन, दैट डे। आप मुझे इस बारे में बता सकते थे, लेकिन आपने बताया नहीं। तो ये जो सकता था है ना, इसमें हमेशा पता क्या होगा कि ये काम कर सकते थे पर एक्चुअल में किया नहीं। जैसे आप उन दिनों अच्छी पढ़ाई कर सकते थे पर आपने की नहीं। आपने पढ़ाई की होती तो आप डॉक्टर बन सकते थे, लेकिन आप बने नहीं। तो किसी काम को कर सकते थे पर किया नहीं। तो यही सेंस हमेशा निकलेगा। जैसे मैंने अभी क्या कहा कि आप मुझे इस बारे में बता सकते थे, लेकिन बताया तो नहीं ना, तभी तो कल्पना हो रही है। आप बता सकते थे, यू कुड हैव। अब बताने को क्या कहते हैं, बताने को टेल कहते हैं। टेल की थर्ड फॉर्म हमेशा थर्ड फॉर्म का ही यूज करना है। यू कुड हैव टोल्ड, आप बता सकते थे किसे, मुझे, इस बारे में, अबाउट दिस या अबाउट इट। तो मैं इट लिख देता हूं, about it. You could have told me about it. अच्छा, इससे रिलेटेड और क्या सेंटेंस हो सकते हैं? वो मुझसे मिल सकता था पर उस दिन वो बिजी था, मतलब व्यस्त था। वो मुझसे मिल सकता था, he could have met me. Meet की third form met. He could have met me उस दिन, दैट डे, लेकिन वो बिजी था, बट ही वॉज बिजी। हम साथ में पढ़ाई कर सकते थे लेकिन बारिश की वजह से आप नहीं आए। हम साथ में पढ़ाई कर सकते थे पर देखिए की नहीं ना। We could have studied together, लेकिन आप नहीं आए, you didn't come, बारिश की वजह से, ड्यू टू रेन। तो आपने देखा ना कैसे कितना इंटरेस्टिंगली सेंटेंस बना। हम पढ़ाई कर सकते थे साथ में, लेकिन you didn't come, past indefinite tense का सेंटेंस, आप नहीं आए किस कारण से, ड्यू टू रेन। वो यूपीएससी का एग्जाम बहुत आसानी से निकाल सकता था, लेकिन निकाल तो नहीं पाया ना, तो सिर्फ एक कल्पना की जा रही है, एक रिग्रेट हो रहा है कि वो बहुत आसानी से यूपीएससी का एग्जाम निकाल सकता था, यानी पास कर सकता था। वो पास कर सकता था, ही, ही कुड हैव, पास करने को पास कहते हैं, पास की third form passed, he could have passed the UPSC exam very easily. तो आपने देखा कि हर जगह पे वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया। ये बात हमेशा याद रखिएगा, कुड के साथ बी आता है जब भी, और किसी वर्ब की फॉर्म लगानी है थर्ड फॉर्म, कुड हैव के साथ हमेशा third form, could have been के साथ हमेशा थर्ड फॉर्म। अच्छा, और आपने ये भी समझ लिया अच्छे से, इस बात को बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए कि सकता था जब भी ऐसा वाला आए कि आप खेल सकते थे लेकिन खेला नहीं आपने, आप पढ़ सकते थे, आप डॉक्टर बन सकते थे लेकिन बने नहीं, सिर्फ कल्पना है, एक खेद है मन में, ऐसे में आप यूज करेंगे could have. और जब भी समर्थता की बात होगी, एबिलिटी की, जहां पर कि आप इस काम को कर सकते थे, आप ईंट उठा सकते थे, आप गाड़ी चला सकते थे, चला सकते थे यानी चला पाते थे, आप ईंट उठा सकते थे यानी उठा पाते थे, आपके अंदर इतनी ताकत थी, इतनी एबिलिटी थी, ऐसा सकता था जो है उसमें यूज करेंगे कुड। अब हम दूसरा यूज देखते हैं could have का, वो क्या है, पास हो सकता है। तो ऐसा समझ लीजिए, जैसे सकता है के लिए तो कुड, ये कुड है, और पास होना, पास होना के लिए हैव का यूज करते हैं ना, मेरे पास कार है, I have a car, तो पास होना के लिए हैव और सकता है के लिए कुड, तो could have का यूज पास हो सकता है। उसके पास अगले साल एक कार हो सकती है, क्योंकि वो ठीक-ठाक पैसे कमा लेता है, उसके पास कार हो सकती है, पास हो सकती है, ये पास हो सकता है। किसके पास? उसके पास, कोई लड़का है, ही could have, सिर्फ इतना लिखा तो इसका क्या मतलब है? उसके पास हो सकता है, ठीक है। क्या हो सकता है उसके पास, क्या चीज हो सकती है जिस चीज के बारे में उसके बारे में बताएंगे? एक कार, कब? अगले साल, नेक्स्ट ईयर, अगले साल उसके पास एक कार हो सकती है। अब इस सेंटेंस में कहीं पे भी वर्ब की थर्ड फॉर्म की बात आई? नहीं आई। क्यों नहीं आई? क्योंकि इस सेंटेंस में सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम को करने की बात हुई नहीं, सिंपल। तो जो ये सेंटेंस होते हैं मेरे पास लैपटॉप हो सकता है, आपके पास कार हो सकती है, उसके पास पेन हो सकता है, उसके पास किताब होनी चाहिए, हो सकती है। तो ये जो पास हो सकता है तो कोई ना कोई चीज है वो, तो जो चीज है उसके बारे में बताया। उससे पहले could have का यूज किया, जिसका मतलब क्या निकल रहा है, पास हो सकता है या पास हो सकती है। अगर इस सेंटेंस को नेगेटिव बनाना है, उसके पास अगले साल कार नहीं हो सकती क्योंकि वो अच्छा नहीं कमा रहा है, तो मुझे नहीं लगता कि वो कार खरीद लेगा, उसके पास अगले साल कार नहीं हो सकती। तो नेगेटिव सेंटेंस है तो करना क्या है, यहां पर नॉट लगा देना है। He could not have a car next year. अच्छा, अगर इंटेरोगेटिव हो जाए, क्या उसके पास अगले साल कार हो सकती है, आपको ऐसा लगता है कि उसके पास कार हो सकती है, तो कुड का यूज सब्जेक्ट से पहले, इंटेरोगेटिव में ऐसे ही होता है। Could he have a car next year. और अगर इस सेंटेंस को मैं नेगेटिव भी बना दूं, नेगेटिव का मतलब कि मैं कह दूं कि क्या अगले साल उसके पास कार नहीं हो सकती, तो क्या अगले साल उसके पास कार नहीं हो सकती, क्या से भी शुरुआत कर दिया, इंटेरोगेटिव भी है, और नहीं हो सकती नेगेटिव भी बना दिया, तो आप जानते हैं नेगेटिव इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट के तुरंत बाद नॉट लगा देते हैं, या फिर आप नॉट को कुड के साथ मिला सकते हैं, कुडंट कह सकते हैं। Couldn't he have a car next year, couldn't he have a car next year, क्या अगले साल उसके पास कार नहीं हो सकती। अच्छा, अगर मैं कहूं कि अगले साल उसके पास कार क्यों नहीं हो सकती, तो क्यों के लिए मैं क्या करूंगा, वाई लगा दूंगा, कुडंट से पहले why, why couldn't he have a car next year. ठीक है। अच्छा, इसके अलावा सेंटेंस क्या हो सकता है, कुछ भी सेंटेंस ले लो आप, पास हो सकता है इससे रिलेटेड। जैसे आ, उन लोगों के पास पेन हो सकते हैं, ठीक है, उन लोगों के पास पेन हो सकते हैं, तो किन के पास हो सकते हैं पेन, उन लोगों के पास, वो लोग क्या कहेंगे वो लोग के लिए, those people, those people could have, उन लोगों के पास हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं, pens, those people could have pens. आप अगर रोज न्यूज़पेपर पढ़ें तो आपको भी अच्छा ज्ञान हो सकता है। अगर आप रोज न्यूज़पेपर पढ़ें, अगर इफ आप पढ़ें, you read, क्या पढ़ें, newspaper, if you read the newspaper रोज, रोज मतलब एवरी डे या डेली, तो मान लीजिए मैं लिख देता हूं every day. If you read the newspaper every day, आपको भी अच्छा ज्ञान हो सकता है, यानी आपके पास भी अच्छा नॉलेज हो सकता है, आपको भी अच्छा ज्ञान हो सकता है का मतलब यही तो है ना कि आपके पास भी अच्छा ज्ञान हो सकता है, यानी आपके पास भी अच्छा नॉलेज हो सकता है। किसके पास, आपके पास। You could have, आपके पास हो सकता है, अब यहाँ पर मैंने कह दिया आपके पास भी हो सकता है, तो भी के लिए ये जो कंजंक्शन ऑल्सो लगता है, हैव से पहले आप इसका यूज कर सकते हैं। You could also have, आपके पास भी हो सकता है क्या, you could also have good knowledge. Good knowledge का मतलब अच्छा ज्ञान। आप चाहें तो एक काम ये कर सकते हैं, यहां पर ऑल्सो के बजाय आप सेंटेंस के एंड में टू लगा सकते हैं। If you read the newspaper every day you could have good knowledge too, या फिर you could also have good knowledge. तो ये क्लियर हो गया, हमने कॉन्सेप्ट तो देख लिया, प्रैक्टिस तो बाद में करेंगे। अच्छा, नेक्स्ट है could have been. जब भी किसी सेंटेंस में आए हो सकता था या फिर किया जा सकता था, ऐसे केस में आप यूज करते हैं could have been. और एक बात को आप नोट करिए, could be जो था यह हो सकता था, ये क्या था, हो सकता है। किया जा सकता था, ये क्या है, किया जा सकता है। तो हो सकता है या किया जा सकता है, ऐसे में could be, और हो सकता था और किया जा सकता था, ऐसे में could have been. बस इस तरह से अगर आप याद करेंगे बड़े आराम से आपको दोनों चीजें याद हो जाएंगी। ठीक है। अच्छा, सेंटेंस एग्जांपल्स लेते हैं। सबसे पहले हो सकता था में कैसे हो सकता है, जैसे ये बहुत रिस्की हो सकता था, आपने बहुत ही डेंजरस काम किया, ये बहुत रिस्की हो सकता था। ये इट हो सकता था, could have been बहुत risky, very risky, it could have been very risky. आप उस वक्त उस बिल्डिंग में हो सकते थे, आप उस वक्त उस बिल्डिंग में हो सकते थे, पर किस्मत से आप वहां नहीं थे। मान लीजिए भूकंप आया और किसी कोई बिल्डिंग टूट गई, तो तब आप, तब कोई व्यक्ति कह रहा है आप उस वक्त उस बिल्डिंग में हो सकते थे पर किस्मत से आप वहां नहीं थे। तो आप उस बिल्डिंग में हो सकते थे, you could have been in that building उस दिन, that day. You could have been, आप हो सकते थे उस बिल्डिंग में उस दिन, that day, लेकिन किस्मत से आप वहां नहीं थे। किस्मत से मतलब फॉर्चुनेटली या लकीली, लकीली आप वहां नहीं थे, you were not there. वो लड़की अपने घर में हो सकती थी, वो लड़की अपने घर में हो सकती थी। That girl, वो लड़की, could have been, हो सकती थी अपने घर में, इन हर हाउस।
इसी तरह से एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं। धोनी सुबह छह बजे जिम में नहीं हो सकता था क्योंकि उस वक्त वो ग्राउंड पे होता है। धोनी सुबह छह बजे जिम में नहीं हो सकता था क्योंकि उस समय वो ग्राउंड में होता है। आप उससे छह बजे मिलने जिम चले गए, जबकि वो तो जिम में नहीं हो सकता था क्योंकि वो तो ग्राउंड में होता है। ऐसा सेंटेंस हमें बोलने की जरूरत पड़ती है ना। सब्जेक्ट कौन है? धोनी। धोनी नहीं हो सकता था, हो सकता था के लिए could have been, नहीं हो सकता के लिए could not. Could not का कॉन्ट्रैक्शन कुडंट कह देंगे, couldn't have been. Dhoni couldn't have been in the gym, gym में सुबह छह बजे, at six o'clock, six o'clock या एट सिक्स, छह बजे इन द मॉर्निंग। इस बात को समझना बहुत जरूरी है। यहां पर आप at six o'clock in the morning भी कह सकते हैं, आप at six in the morning भी कह सकते हैं, और आप चाहें तो कह सकते हैं at six A M. A M का मतलब भी यही होता है ना, सुबह का छह बजे। धोनी कुडंट हैव बीन, धोनी नहीं हो सकता था जिम में सुबह छह बजे क्योंकि उस वक्त वो ग्राउंड पे होता है, because he is on the ground at that time. तो मैंने क्या कहा, क्योंकि, क्यों नहीं हो सकता था वो जिम में सुबह छह बजे, क्योंकि ही इज, वो होता है, होता है। एक सेपरेट वीडियो में बताया था मैंने आपको, जब भी ऐसा होता है कि वो घर पर होता है, वो वहां होता है, हम यहाँ होते हैं, ऐसे में इज एम आर का यूज करते हैं। वो होता है ग्राउंड पर उस वक्त, एट दैट टाइम। तो आप ये देख पाए कि could have been का यूज हो सकता था के सेंस में कैसे किया जाता है। अब कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं किया जा सकता था के लिए। आपको दिल्ली भेजा जा सकता था, भेजने के काम को देखिए किया जा सकता था, था आ गया, बिल्कुल ऐसे जैसे यहां पर था कि आपको दिल्ली भेजा जा सकता है, है बोला तो यू कुड बी सेंट, यहां पर आपको दिल्ली भेजा जा सकता था, you could have been sent. हमें इस बारे में बताया जा सकता था, लेकिन आपने बताया नहीं। हमें इस बारे में बताया जा सकता था, बताना एक काम है, उस काम को किया जा सकता था, हमें बताया जा सकता था। वी कुड हैव बीन, बताने को टेल, टेल की third form told, we could have been told इस बारे में, अबाउट दिस। उन्हें अवार्ड दिया जा सकता था, उन्हें अवार्ड दिया जा सकता था, पर आखिरी वक्त पे फैसला बदल दिया गया।
कोई बहुत ही अच्छा महान व्यक्ति है, बहुत अच्छा काम करता है, उन्हें अवार्ड दिया जा सकता था, यानी अवार्ड देने के काम को किया जा सकता था। यहाँ पर किस काम की बात हो रही है? देने की। He could have been given, देने को गिव, गिव की third form given. He could have been given, क्या दिया जा सकता था? अवार्ड, दी अवार्ड। लेकिन आखिरी वक्त पर, but at the last moment, फैसला बदल दिया गया, the decision was changed. He could have been given, उन्हें दिया जा सकता था क्या? द अवार्ड। लेकिन एट द लास्ट मोमेंट, आखिरी वक्त पर, द डिसीजन वाज चेंज्ड, फैसला बदल दिया गया। नेक्स्ट, हमसे पूछा जा सकता था, हमसे पूछा जा सकता था, कौन? हम। वी कुड हैव बीन, पूछने के काम को किया जा सकता था ना। वी कुड हैव बीन, पूछने को आस्क कहते हैं, आस्क की third form asked. We could have been asked. उसे प्रताड़ित किया जा सकता था, प्रताड़ित किया जा सकता था मतलब टॉर्चर किया जा सकता था, लेकिन पुलिस ने बहुत अच्छे से व्यवहार किया। तो उसे प्रताड़ित किया जा सकता था, कोई व्यक्ति है ही, कोई लड़का है ही, ही कुड हैव बीन, क्या किया जा सकता था? टॉर्चर। टॉर्चर की third form tortured. He could have been tortured, लेकिन पुलिस ने बहुत अच्छा व्यवहार किया, वो आगे की बात है। लेकिन बट द पुलिस कैसा व्यवहार किया? बहुत अच्छे से, बिहेव्ड वेरी वेल। लेकिन के बाद ये जो सेंटेंस है the police behaved very well, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। पास्ट इंडेफिनिट टेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो he could have been tortured, उसे टॉर्चर किया जा सकता था, किया जा सकता था, लेकिन पुलिस ने बहुत अच्छा बिहेव किया। अब हम बात करते हैं कुड हैव हैड की। पास हो सकता था, मेरे पास लैपटॉप हो सकता था, उसके पास आज एक घर हो सकता था, हमारे पास किताबें हो सकती थी। बिल्कुल वैसे ही जैसे पास हो सकता है। है के केस में कुड हैव और पास हो सकता था के केस में कुड हैव हैड। आज उसके पास एक बड़ा घर हो सकता था, लेकिन उसने मेहनत नहीं की। इस सेंटेंस को हमें बनाना है। आज उसके पास एक बड़ा घर हो सकता था, सब्जेक्ट कौन है? वो। ही कुड हैव हैड, उसके पास हो सकता था क्या? एक बड़ा घर, अ बिग हाउस। कब? आज, टुडे।
लेकिन बट उसने मेहनत नहीं की, ही डिडंट वर्क हार्ड। ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का नेगेटिव सेंटेंस है जो कि ऑलरेडी हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस में Cover कर चुके हैं। But he didn't work hard. इस सेंटेंस में अगर मैं चाहूं तो टुडे को मैं शुरुआत में भी यूज कर सकता हूं। टुडे, आज, he could have had a big house, उसके पास एक बड़ा घर हो सकता था, बट लेकिन ही डिडंट वर्क हार्ड, उसने मेहनत नहीं की। मेरे पास भी इस वक्त एक लैपटॉप हो सकता था। मेरे पास I, I could have had a laptop too. यहां पर मैंने टू का यूज क्यों किया? क्योंकि मैंने भी कहा, भी। I could have had a laptop too, मेरे पास भी लैपटॉप हो सकता था। आपके पास कार खरीदने के लिए पैसे हो सकते थे, लेकिन आप कभी बचा नहीं पाए, यानी या आप कभी बचा नहीं सके, तो वहां पर तो कुड का यूज हो जाएगा। और आपके पास कार खरीदने के लिए पैसे हो सकते थे, आपके पास हो सकते थे, सब्जेक्ट कौन है? आप। You could have had, आपके पास हो सकते थे पैसे, money. You could have had money, किस चीज के लिए? कार खरीदने के लिए। टू बाय, खरीदने के लिए क्या? Car. To buy a car, लेकिन बट आप कभी पैसे बचा नहीं पाए, आप कभी पैसे बचा नहीं पाए। You could, कभी नहीं के लिए नेवर, अगर होता कि आप पैसे बचा नहीं पाए, you could not save money, लेकिन आप कभी नहीं बचा पाए, तो नॉट की जगह नेवर हो गया, you could never save money. अच्छा, इसी तरह का एक सेंटेंस और ले लेते हैं। अ, मेरे पास भी कंप्यूटर हो सकता था, लेकिन बजाय इसके मैंने मोबाइल खरीदना प्रेफर किया, यानी कि मोबाइल ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा मुझे बजाय कंप्यूटर के। मेरे पास भी, मेरे पास एक कंप्यूटर हो सकता था, I could have had a computer, but लेकिन मैंने बजाय इसके मोबाइल खरीदना प्रेफर किया। बट I preferred, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में आ गया बट के बाद, बट I preferred क्या खरीदना? मोबाइल खरीदना। टू बाय अ मोबाइल, बजाय इसके भी कहा ना मैंने, उसके लिए मैं लगा लेता हूं इंस्टेड। ये धीरे धीरे जैसे जैसे आप एडवांस इंग्लिश में जाएंगे आप समझने लगेंगे कि इंस्टेड का यूज क्यों हो रहा है। I could have had a computer, मेरे पास कंप्यूटर हो सकता था, लेकिन आई प्रेफर्ड टू बाय, मैंने प्रेफर किया, वर्ब की सेकंड फॉर्म लग गई यहां पर, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। I prefer to buy a mobile instead.
अच्छा, तो ये सेंटेंसेस हो गए could have had के। अब बात करते हैं could have to. किसी भी सेंटेंस में करना पड़ सकता है कहा जाए, किसी भी काम को करना पड़ सकता है, जैसे आपको आज उससे मिलना पड़ सकता है, ऐसे में could have to. किसे मिलना पड़ सकता है? आपको। You could have to, मिलना पड़ सकता है, मिलने को meet. You could have to meet, किसे मिलना पड़ सकता है? उसे। कोई लड़का है हिम, कोई लड़की हो तो her. You could have to meet him आज, टुडे। मुझे आज स्कूल जाना पड़ सकता है, किसे? मुझे। I could have to, verb की हमेशा फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है ना यहाँ पर, ये बात शुरुआत भी मैंने आपको बताई। I could have to go to school today, आज मुझे स्कूल जाना पड़ सकता है। हमें अगले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता है, हमें जाना पड़ सकता है। We could have to go to Delhi next month. आपको आज रात ऑफिस में ही रुकना पड़ सकता है, किसी काम को कर सकने की मजबूरी है आपकी। You could have to, रुकना पड़ सकता है, रुकने को तो स्टे करना कहते हैं, ठहरना पड़ सकता है, रुकना पड़ सकता है। You could have to stay, आपको रुकना पड़ सकता है कहां पर? ऑफिस में ही, इन द ऑफिस, आज रात को, टुनाइट। रवि को मेरे घर दोबारा आना पड़ सकता है, रवि को मेरे घर दोबारा आना पड़ सकता है। Ravi could have to come to my house again. इन सभी सेंटेंसेस में आपने देखा कि could have to के बाद आपने वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म का यूज किया, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बात करते हैं could have had to. Could have had to का मतलब क्या निकलता है? करना पड़ सकता था। जैसे यहां पर करना पड़ सकता है, करना पड़ सकता था बीते कल में, करना पड़ सकता था या करना पड़ जाता। बस ये जब भी सेंटेंस बोलना पड़े, लिखना पड़े, could have had to. और वर्ब की तो हमेशा फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं, यहां पर भी, यहां पर भी। आपको उससे मिलना पड़ सकता था या फिर आपको उससे मिलना पड़ जाता। कोई भी सेंटेंस आपको बोलना हो आप ऐसे ही बोलेंगे। आपको you could have had to, उससे मिलना पड़ जाता, could have had to meet him. हमें पिछले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता था, हमें पिछले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता था या हमें दिल्ली जाना पड़ जाता। कोई भी सेंटेंस बोलना हो आपको could have had to का यूज करिएगा। हमें, we could have had to go to Delhi last month.
आपको आज स्कूल जाना पड़ जाता, आपको आज स्कूल जाना पड़ जाता, लेकिन बारिश हो गई और प्रिंसिपल ने छुट्टी डिक्लेयर कर दी। इस तरह का सेंटेंस हमें बोलने की जरूरत पड़ती है। आपको आज स्कूल जाना पड़ जाता, you could have had to go to school today, लेकिन बारिश हो गई, बट it rained. ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस में सेंटेंस है जहां पर सब्जेक्ट है इट और उसके बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म। लेकिन बारिश हो गई, and the principal declared an off, और प्रिंसिपल ने डिक्लेयर कर दिया। क्या डिक्लेयर कर दिया? ऑफ, यानी छुट्टी। ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। तो यहां से लेकर यहां तक ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, ये भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, ये तो कंजंक्शन है जो कंजंक्शन में हम समझेंगे, ये भी कंजंक्शन है। तो आप देख सकते हैं कितना इंटरेस्टिंग यूज है। You could have had to go, to के बाद देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा, ठीक है। अच्छा, और क्या एग्जाम्पल हो सकता है? उसे आपके साथ बात करनी पड़ जाती अगर मैडम उसे आपके साथ बिठा देती तो। उसे आपके साथ बात करनी पड़ जाती, वो आपसे बात नहीं करना चाहता लेकिन उसे बात करनी पड़ जाती। He could have had to talk to you, अगर इफ मैडम उसे आपके साथ बिठा देती तो, उसे आपके साथ बात करनी पड़ जाती अगर मैडम उसे आपके साथ बिठा देती तो। इफ द मैम, अब इस सेंटेंस को बनाने का थोड़ा सा तरीका कंडीशनल सेंटेंसेस में आता है जहां पर हैड का यूज होता है। कुड हैव हैड का यूज इफ के अलावा जो क्लॉज है उसमें, if the ma'am had made him sit with you. अब ये थोड़ा सा एडवांस फॉर्मेशन हो गया, हो सकता है आपको समझ में नहीं आया। He could have had to talk to you if the ma'am had made him sit with you. एक तो हैड का यूज होना यहाँ पर, क्योंकि ये कंडीशनल टाइप थ्री का सेंटेंस है और ये हम कंडीशनल सेंटेंसेस में सीखेंगे। अगर आपको ऑलरेडी कंडीशनल सेंटेंसेस आते हैं तो आसानी है आपके लिए समझना कि हैड का यूज क्यों हुआ। और मेड हिम सिट, देखिए अगर मैडम उसे आपके साथ, मैडम या मैम, अगर मैम उसे आपके साथ बिठा देती तो, तो बिठा देती। अच्छा, सिट मतलब बिठाना नहीं होता, सिट मतलब बैठना होता है, और बिठाने को तो कहते हैं मेक सिट। मेक सिट, बिठाना मतलब मेक सिट। अच्छा, जैसे हंसना मतलब लाफ, लेकिन हंसाना मतलब मेक लाफ।
ये चीजें आप धीरे-धीरे आगे सीखेंगे। तो यहाँ पर हैड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसलिए मेक की थर्ड फॉर्म मेड कर दिया। और उसके बाद हमेशा ये कॉजेटिव वर्ब का फॉर्मेशन है जिसे आप आगे सीखेंगे। फिलहाल जो हमारा मकसद है वो कुड को समझना है और हमने कुड के सभी यूज को देख लिया। कैन हम पढ़ चुके हैं, कुड हम पढ़ चुके हैं, अब बारी है मे और माइट की। और ये कैन, कुड, मे, माइट के जितने भी यूज हैं इन सभी का एक ही मतलब होता है, किसी काम को कर सकना या किसी काम को कर पाना। जब भी किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट किसी काम को कर सकता है या कर पाता है तो कैन और कुड का यूज हमने देख लिया है कि या तो एबिलिटी की बात होगी या फिर पॉसिबिलिटी की बात होगी उस सेंटेंस में, या कोई रिक्वेस्ट या कोई परमिशन देने की बात होगी। हाइपोथेटिकल हो सकता है, यानी कोई काल्पनिक बात, कोई कल्पना जो कि अब नहीं हो सकती, और या फिर कोई इच्छा। एबिलिटी के केस में हमने ये देख लिया कि जब हम कहते हैं कि मैं इस ईंट को उठा सकता हूं या वो फुटबॉल खेल सकता है, तो सब्जेक्ट जब किसी काम को कर सकता है, करने में काबिल है, वो समर्थ है, ऐसे में सकता है बोला तो केवल कैन का यूज होता है, या फिर कैन की जगह पे is able to, am able to या आर एबल टू। ये बात ऑलरेडी हम समझ चुके हैं। सकता था, एबिलिटी के केस में जब हम कहते हैं कि वो ईंट उठा सकता था, वो दो किलोमीटर रोज दौड़ सकता था, तो सब्जेक्ट के किसी काम को कर सकने की काबिलियत की बात हो रही है, एबिलिटी की। ऐसे में कुड का यूज होगा या फिर वॉज एबल टू या वर एबल टू के साथ में सेंटेंस बनता है। या सका या पाया, जैसे वो खेल नहीं सका, मैं किसी तरह वहां पहुंच पाया या पहुंच सका, ऐसे में भी कुड का यूज होता है या वॉज वर के साथ एबल टू। और जब हम फ्यूचर की बात करते हैं, जैसे अगले साल मैं ये काम कर सकूंगा या कर पाऊंगा, या कोई व्यक्ति ये काम कर सकेगा या पाएगा, ऐसे में हमेशा विल बी एबल टू। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहां पर कहीं पे भी मे माइट का यूज नहीं हो सकता है। अब बात करते हैं पॉसिबिलिटी की। जब हम कहते हैं कि आज बारिश हो सकती है, या हम कहते हैं कि वो आपके घर आ सकता है, या मैं मूवी देखने जा सकता हूं, ऐसे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, आप कैन का यूज कर सकते हैं। हाईएस्ट पॉसिबिलिटी, सबसे ज्यादा पॉसिबल है अगर ये बात, तो कैन का यूज, या फिर कुड का यूज भी आप कर सकते हैं। और इसके अलावा मैंने आपको ऑलरेडी ये भी बताया कि वहां पर आप मे या माइट का भी यूज कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज कर रहा हूं, फिर सेंटेंसेस में आएंगे, क्योंकि ऑलरेडी मैं ये चीज आपको बता चुका हूं। और जब संभावना की बात हो सकता था, जैसे कल आप मेरे घर आ सकते थे, वो आपके साथ खेल सकता था, हम वहाँ बैठ सकते थे, राहुल आपसे मिल सकता था। सकता था के केस में ऐसे में कुड हैव का यूज ये ऑलरेडी हमने देखा। उसी तरह से कुड हैव की जगह पर हम मे हैव भी कह सकते हैं और माइट हैव भी कह सकते हैं। रिक्वेस्ट के केस में जैसे मैं आपसे कहूं कि क्या मैं आपसे बात कर सकता हूं, क्या वो वहां जा सकता है, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, क्या मैं बैठ सकता हूं, ऐसे में कैन का यूज या कुड का यूज या फिर आप मे का यूज कर सकते हैं। ऐसे में जनरली माइट का यूज नहीं होता है। ठीक है। परमिशन के केस में जैसे मैं कहता हूं कि अब आप घर जा सकते हैं, you can go home now या फिर you could go home now, यानी कैन का भी यूज कर सकते हैं, कुड का भी कर सकते हैं, और उसी तरह से मे या माइट का भी कर सकते हैं। ठीक है। हाइपोथेटिकल केस में, काल्पनिक केस में अगर मैं आपसे कहूं कि अगर उस समय मेरे पास पैसे होते तो मैं कार खरीद सकता था, यानी एक ऐसी बात मैं कर रहा हूं जो अब संभव नहीं है, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि उस समय मेरे पास पैसे नहीं थे, लेकिन मैं एक कल्पना कर रहा हूं, एक बात कह रहा हूं हाइपोथेटिकल कि अगर ऐसा होता तो ऐसा हो सकता था। ऐसे केस में कुड हैव का यूज करना तो ऑलरेडी आपने सीख लिया। कुड हैव की जगह पे आप मे हैव का भी यूज कर सकते हैं और यहां तक कि माइट हैव का भी यूज कर सकते हैं। मैं ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मे और माइट का यूज कहां कहां पे देखिए आप देख रहे हैं कुड की जगह पर हो सकता है। ठीक है। और इच्छा के लिए इन सेंटेंसेस को तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया, पाता आता है या फिर पाए या सके। कैसे? जैसे काश वो वहां जा पाता, काश मैं आपसे मिल पाता, काश वो वहां जा पाए, या काश वो ये खेल खेल सके, या काश वो लैपटॉप खरीद सके, काश वो ये कर पाए। इस तरह के सभी सेंटेंसेस में केवल कुड का यूज होता है, मे और माइट का यूज इस तरह से इच्छा के लिए, इच्छा व्यक्त करने के लिए जब सेंटेंस में सकता या पाता आता है, ऐसे में नहीं होता है। तो अब आप देख सकते हैं कि कहां कहां पे कुड की जगह पे मे माइट का यूज हो पा रहा है। लगभग 99% केसेस में जहां जहां पे कुड का यूज होता है उन सभी जगहों पे मे और माइट का यूज हो सकता है। अब हम लेते हैं सेंटेंसेस और फिर समझते हैं इस बात को। मैं शाम को फिल्म देखने जा सकता हूं। अगर ये सेंटेंस मैं आपसे कहूं तो इसका मतलब क्या है? इस बात की संभावना है, पॉसिबिलिटी है कि मैं किसी काम को कर सकता हूं। किस काम को करना की बात कर रहा हूं मैं? जाने की बात कर रहा हूं, मैं जाने के काम को करने की बात कर रहा हूं।
I dot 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 go to watch a movie in the evening. आप बताइए यहां पर क्या आएगा? कैन, कुड, मे या माइट, किसका यूज किया जाएगा? अभी मैंने आपको स्लाइड में क्या बताया था कि जब भी पॉसिबिलिटी की बात होगी तो वहां पर आप कैन, कुड, मे या माइट किसी का भी यूज कर सकते हैं। इसका मतलब यहां पर आप कैन भी कह सकते हैं, I can go to watch a movie in the evening. आप कुड भी कह सकते हैं, आप मे भी कह सकते हैं, माइट भी कह सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, बात लगभग एक ही है। हालांकि ये बात आपको याद होगी, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि जब पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, बहुत ज़्यादा पॉसिबल हो कि मैं आज मूवी देखने जाऊंगा, ऐसे में कैन, और जब पॉसिबिलिटी बहुत कम हो तो जनरली माइट का यूज आपको करना होता है। लेकिन कुल मिला के यहां पर आप चारों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। अब इस सेंटेंस को देखिए, मैं रोज पांच किलोमीटर दौड़ सकता हूं। इस सेंटेंस में मेरे किसी काम को कर सकने की बात हो रही है। किस काम को कर सकने की बात? दौड़ने के काम को कर सकने की बात हो रही है। यहां पर मेरी काबिलियत की बात हो रही है कि मैं रोज पांच किलोमीटर दौड़ सकता हूं, यानी मैं काबिल हूं दौड़ने के, मेरे अंदर दौड़ने की एबिलिटी है। तो ये केस बन गया एबिलिटी का। ये था पॉसिबिलिटी और ये है एबिलिटी। और जब हम प्रेजेंट में, प्रेजेंट में नहीं है, है, हूं, हूं, सकता है, सकते हैं, सकता हूं, प्रेजेंट में एबिलिटी की बात करते हैं तो क्या यूज करते हैं? कैन। और मैंने आपको यह भी बताया कैन की जगह पे आप क्या यूज कर सकते हैं? Am able to. I am able to run five kilometres every day. पिछले साल मैं रोज पांच किलोमीटर दौड़ सकता था, बात वैसी है, लेकिन पिछले साल सकता था कह दिया, यानी बात तो एबिलिटी की हो रही है, लेकिन बीते कल में यानी पास्ट में, एबिलिटी इन पास्ट, जबकि ये क्या था? एबिलिटी इन प्रेजेंट, प्रेजेंट में है, है, हूं, हूं, प्रेजेंट। तो जब हम बीते कल में किसी एबिलिटी की बात कर रहे हैं, ऐसे में क्या यूज होगा? लास्ट ईयर, पिछले साल, I could run five kilometres every day, या फिर कुड की जगह पे मैंने आपको क्या बताया? आई वॉज एबल टू। अब चूंकि ये टॉपिक है मे और माइट का, क्या यहां पर मे या माइट का यूज किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता, क्योंकि बात हो रही है एबिलिटी की। यहां पर यूज किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैंने अभी आपको पिछली स्लाइड में क्या बताया कि सकता था के लिए केवल कुड का यूज किया जा सकता है। वहां पर मैंने ये नहीं कहा ना कि मे या माइट का यूज किया जा सकता है, इसलिए आपको यह हमेशा ध्यान रखना है, अगर बात एबिलिटी की है, प्रेजेंट में कैन, पास्ट में कुड। हाँ, अगर पॉसिबिलिटी की बात है पॉसिबिलिटी के केस में can, could, may, might चारों का यूज कर सकते हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। वो मेरे घर आ सकता था पर आया नहीं। He dot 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 come to my house but he didn't. क्या यूज करा जाएगा यहां पर? सकता था के लिए कुड में मैंने ऑलरेडी आपको क्या बताया, could have, और could have के बाद हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है? थर्ड फॉर्म। तो ये कम की कौन सी फॉर्म है? Third. Come, came, come, third form भी क्या होती है? कम। और पिछली स्लाइड में मैंने आपको क्या बताया, could have के अलावा आप क्या क्या यूज कर सकते हैं? आप यूज कर सकते हैं मे हैव या फिर माइट have. क्या मैं आपसे दो मिनट बात कर सकता हूं? यहां पर बात हो रही है रिक्वेस्ट की। रिक्वेस्ट के केस में आप क्या यूज कर सकते हैं? पिछली स्लाइड में बताया आपको, एक तो आप यूज कर सकते हैं कुड, इसके अलावा मे या फिर कैन. तो मैं यहां पर लिख देता हूं कैन या फिर कुड, या फिर आप मे का भी यूज कर सकते हैं। तो अगर आपने कुड को सीख लिया है तो आपने लगभग लगभग मे और माइट को भी सीख लिया है। लेकिन आपको मैंने बताया था रिक्वेस्ट के केस में आप माइट का यूज नहीं करते। अब इस सेंटेंस में अब आप घर जा सकते हैं, यहां पर मैं क्या दे रहा हूं? परमिशन दे रहा हूं। जब आप किसी को परमिशन देते हैं, सकता है आ रहा है और परमिशन का सेंटेंस है, ऐसे में मैंने आपको क्या बताया, आप क्या यूज कर सकते हैं? आप can, could, मे या माइट चारों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो यहां पर मैं लिख देता हूं कैन, मे, माइट, could. लेते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं भी लैपटॉप खरीद सकता था। इस सेंटेंस में अगर के साथ आ गया, यानी कि ये एक हाइपोथेटिकल केस है, एक काल्पनिक केस है जो अब नहीं हो सकता क्योंकि ये पल तो बीत चुका है, अब ये कभी नहीं हो सकता। If I had money, अगर मेरे पास पैसे होते, I dot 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 bought a laptop too, मैं भी लैपटॉप खरीद सकता था। यहां पर सकता था के लिए मैं क्या यूज कर सकता हूं, सोचिए। अभी पिछली स्लाइड में क्या बताया, हाइपोथेटिकल केस, सकता था, could have, may have, might have, इन तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो यहां पर मैं लिख देता हूं could have, may have, might have. तो आप देख रहे हैं ना, जहां जहां पे कुड आ रहा है लगभग हर जगह पे मे या माइट का यूज हो जा रहा है। केवल रिक्वेस्ट में माइट का यूज नहीं हो रहा है, बाकी हर जगह हो रहा है। अब इस सेंटेंस में अगर आपने मेहनत की होती तो आप एग्जाम पास कर सकते थे, ये भी हाइपोथेटिकल केस है, अगर के साथ शुरुआत हो रही है। सकते थे, क्या यूज करें? If you had worked hard, अगर आपने मेहनत की होती, you same इसी तर्ज पे could have, you could have pass the exam, या फिर you may have pass the exam, या फिर you might have pass the exam.
काश वो हमारे साथ खेल पाता। मैंने आपको बताया जैसे काश आ गया, काश वो ये कर पाता, या काश वो हमारे साथ खेल पाए, या काश वो हमारे साथ खेल सके, ये क्या है? विश। अभी पिछली स्लाइड में क्या बताया, विश के केस में आप क्या क्या यूज कर सकते हैं? केवल और केवल could. I wish he could play with us. अब अगर कोई कहे कि यहां पर आप मे या माइट का यूज कर सकते हैं, आप कहेंगे नहीं कर सकते। अब ये सेंटेंस देखिए, उसे अगले साल मुंबई भेजा जा सकता है। सोचिए कि आपको इस सेंटेंस को बनाना है। अगर आपको ध्यान हो, भेजा जा सकता है यानी किसी काम को किया जा सकता है, भेजने के काम को किया जा सकता है। और ऐसे में मैंने आपको दो चीजें बताई, एक तो आप कैन बी का यूज करते हैं और दूसरा आप कुड बी का यूज करते हैं। ये सेंटेंस मैंने आपको कैन और कुड दोनों में बताया। उसे अगले साल मुंबई भेजा जा सकता है, he can be sent to Mumbai next year. Can be के अलावा जैसा मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, कुड बी का भी यूज हो सकता है। और अब आप ये जानते हैं कि जहां पर भी कुड का यूज होता है पॉसिबिलिटी के केस में, क्योंकि जब मैं कहता हूं उसे अगले साल मुंबई भेजा जा सकता है यानी इस बात की संभावना है, तो पॉसिबिलिटी के केस में तो जहां कुड आया वहां मे भी आएगा, माइट भी आएगा। तो यहां पर मे बी या माइट बी दोनों का यूज किया जा सकता है। तो आपने ये देख लिया कि मे बी का एक यूज होता है, किया जा सकता है, मे बी और माइट बी दोनों का। हम उस दिन एक दूसरे की मदद कर सकते थे, किसी काम को कर सकते थे। सकता था के लिए तो हम जानते हैं could have, may have, might have, तीनों में से किसी का भी यूज किया जा सकता है। हम उस दिन एक दूसरे की मदद कर सकते थे, we could have helped each other that day, या फिर we may have helped each other that day, या फिर we might have helped each other that day. अच्छा, इस केस में आप ये जानते हैं ना कि सकता था बोल दिया तो कैन का यूज तो कभी हो ही नहीं सकता। केवल सकता है के केस में आप कैन का भी यूज कर लेते हैं, सकता था में नहीं। सकता था में केवल कुड हैव, मे हैव या माइट हैव। हमें अगले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता है। बताइए इस सेंटेंस को कुड में आपने कैसे बनाया था? जब आपको किसी काम को करना पड़ सकता है तो मैंने आपको क्या बताया था, क्या कहना है आपको? कुड हैव टू। तो ये सेंटेंस कैसे बनेगा? हमें अगले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता है, we could have to go to Delhi next month. अब सोचिए कि इस सेंटेंस में किसी काम को करना पड़ सकता है, इस बात की क्या है? पॉसिबिलिटी यानी संभावना। और पॉसिबिलिटी के केस में कुड की जगह पे आप क्या यूज कर सकते हैं? मे या माइट। तो इस सेंटेंस को आप ऐसे भी कह सकते हैं, we may have to go to Delhi next month, या फिर we might have to go to Delhi next month. आज उसके पास एक बड़ा घर हो सकता था लेकिन उसने मेहनत नहीं की। आज उसके पास हो सकता था, पास हो सकता था के लिए हमने क्या पढ़ा था?
Could have had. Today उसके पास एक बड़ा घर हो सकता था, he could have had a big house, लेकिन बट उसने मेहनत नहीं की, ही डिडंट वर्क हार्ड। तो इस सेंटेंस को लिख देता हूं पहले। अब आप सोचिए कि जो स्लाइड में मैंने आपको बताया था कि जब भी हाइपोथेटिकल केस हो, ऐसे में कुड, मे, माइट तीनों में से किसी का भी यूज हो सकता है, इसीलिए पास हो सकता था, ये बात मैंने जब कुड में बताई, could have had, तो चूंकि ये हाइपोथेटिकल केस है जो कि अब नहीं पॉसिबल है, ये कल्पना है, ऐसे में कुड की जगह पे मे या फिर माइट दोनों में से किसी का भी यूज किया जा सकता है। यानी कि इस सेंटेंस को मैं ऐसे भी कह सकता हूं, today he may have had a big house but he didn't work hard, या फिर today he might have had a big house but he didn't work hard. हमें पिछले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता था, किसी काम को करना पड़ सकता था, इसके लिए मैंने आपको कुड में क्या बताया, मैंने आपको बताया could have had to. तो इस सेंटेंस को कैसे बनाएंगे, हमें पिछले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता था, we could have had to go to Delhi last month. मैं थोड़ा फास्ट इसलिए चल रहा हूं क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको कुड के बारे में बता चुका हूं, तो मैं ये मान रहा हूं कि आपको वो चीजें समझ में आ गई हैं, तो आगे आप बढ़ रहे हैं। और एक चीज देखिए, ये सेंटेंस अगर मैं आपसे कहूं हमें पिछले महीने दिल्ली जाना पड़ सकता था, तो एक तरह की संभावना की बात है ना, पड़ सकता था, एक पॉसिबिलिटी की बात है, ऐसा पॉसिबल हो सकता था कि हमें जाना पड़ जाता, यानी कि पॉसिबिलिटी के केस में आप जानते हैं कुड, मे या माइट का यूज आप कर सकते हैं। अब आप कहेंगे पॉसिबिलिटी के लिए तो कैन का भी यूज करते हैं, कैन का यूज इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर क्या आ गया था, जाना पड़ सकता था, और जब पास्ट में कोई बात होती है तो उस केस में कैन का यूज बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको उससे मिलना पड़ जाता। अब सोचिए कि इस सेंटेंस को कैसे बनाया जाएगा। इस सेंटेंस में क्या आ रहा है, मिलना पड़ जाता, यानी किसी काम को करना पड़ जाता। कौन सा काम, मिलने का काम। अगर आपको ध्यान हो तो कुड में मैंने आपको क्या बताया, किसी काम को करना पड़ सकता था या किसी काम को करना पड़ जाता, इन दोनों ही केसेस में could have had to का यूज किया जाता है। आपको उससे मिलना पड़ जाता, you could have had to meet him, you could have had to meet him. अब जैसा मैंने आपको यहां पर बताया, इस केस में कुड के अलावा आप मे या माइट का भी यूज कर सकते हैं। सेम उसी वे में आप यहां पर कुड की जगह पे मे या माइट का यूज कर सकते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस, उसके पास अगले साल एक कार हो सकती है। उसके पास अगले साल कार हो सकती है, इस बात की क्या है? संभावना है, यानी कि पॉसिबिलिटी है। और पास हो सकती है, किसी के पास जब कुछ हो सकता है तो मैंने आपको क्या-क्या समझा दिया है, क्या-क्या सिखा दिया है। कैन हैव का यूज करना ऑलरेडी सिखा दिया है, कुड हैव का भी यूज करना ऑलरेडी सिखा दिया है इस केस में। और जब पॉसिबिलिटी की बात है तो अंडरस्टूड है कि कैन कुड के अलावा आप मे या माइट का भी यूज कर सकते हैं। इसका मतलब मे हैव भी आप कह सकते हैं, माइट हैव भी आप कह सकते हैं। उसके पास अगले साल एक कार हो सकती है, he can have a car next year, या फिर he could have a car next year, he may have a car next year, he might have a car next year. तो कैन की जगह पे कुड, मे, माइट तीनों का, तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। वो इस वक्त स्कूल में हो सकती है, इस बात की भी पॉसिबिलिटी है, हो सकती है। यहां पर पास होने की बात तो नहीं हो रही, हो सकती है। हो सकती है के लिए आप क्या-क्या सीख चुके हैं? कैन बी का यूज हो सकता है, कुड बी का यूज हो सकता है, और ऑब्वियस सी बात है पॉसिबिलिटी की बात है तो कैन कुड के अलावा मे या माइट का भी यूज हो सकता है। कौन हो सकती है वो? She can be in school right now, या फिर she could be in school right now, she may be in school right now, she might be in school right now. Can be की जगह पे कुड बी, मे बी या माइट बी। अब ये सेंटेंस, ये बहुत रिस्की हो सकता था, भगवान का शुक्र है हम नहीं गए। ये बहुत रिस्की हो सकता था, आ गया सकता, हो सकता था। हो सकता है के केस में तो can be, could be, may be, might be. हो सकता था के केस में ऑलरेडी हमने क्या-क्या सीखा है, कुड हैव बीन। अच्छा, यहां पर हमने कैन हैव बीन नहीं कहा, यहां पर कैन है ना, इसमें तो ठीक है क्योंकि ये प्रेजेंट की बात हो रही है। प्रेजेंट में किसी चीज का पॉसिबल होना, ये पास्ट में, पास्ट में कैन का यूज नहीं होता है, तो could have been, may have been या फिर माइट हैव बीन। तो कुड की जगह पे मे या माइट का यूज। तो इस सेंटेंस को कैसे बनाएंगे? ये बहुत रिस्की हो सकता था, इट या this, this could have been very risky. भगवान का शुक्र है, इस बात को सिंपली कह देंगे आप थैंक गॉड, थैंक गॉड। हम नहीं गए, we didn't go, we didn't go. Past indefinite tense का सेंटेंस जो कि टेंस में हम ऑलरेडी सीख चुके हैं। तो अब अगर हम रिवाइज करें, हमने कुड को सीखा था, कुड के सारे यूज देखे थे। यहां पर पहला वाला यूज था सकता है, जो कि पॉसिबिलिटी, रिक्वेस्ट सभी के केस में था। अगर बात पॉसिबिलिटी की है तो आप ये समझ पाए कि यहां पर आप कुड की जगह पे मे या माइट या कैन, तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं पॉसिबिलिटी के केस में। ठीक है, इतना याद रखना है आपको चीजों को।
सकता था या पाता था, जो एबिलिटी की बात है, इस केस में तो केवल और केवल कुड का यूज होता है। मे या माइट का यूज तो यहां पर नहीं हो सकता, कैन का भी यूज नहीं हो सकता, ठीक है, क्योंकि बात एबिलिटी की है। पॉसिबिलिटी में होता है कि आप कुड की जगह पे कैन, मे, माइट तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। सका या पाया, इसके लिए तो केवल कुड का ही यूज करते हैं, क्योंकि यहां पर भी बात किस चीज की होती है, एबिलिटी की, सब्जेक्ट की समर्थता की। पाता के केस में भी मैंने ऑलरेडी आपको स्लाइड में भी बताया, पाता के लिए आपको हमेशा क्या यूज करना पड़ेगा, कुड। तो कुल मिलाकर कुड का यूज यहां पर हर जगह पे केवल कुड का ही यूज होगा, केवल सकता है। ये जो केस है, इस केस में चूंकि यहां पर पॉसिबिलिटी की बात हो सकती है, रिक्वेस्ट की बात हो सकती है, परमिशन की बात हो सकती है, ऐसे में आप कैन, मे या माइट का यूज कर सकते हैं। हाँ, रिक्वेस्ट में मैंने आपको बताया कि जब आप कोई रिक्वेस्ट करते हैं तो वहां पर माइट का यूज आप नहीं करेंगे, बाकी हर जगह पे माइट का यूज होगा। यहां पर देखिए, हो सकता है, जैसे कि वो घर पर हो सकती है, वो, वो मेरे साथ हो सकती है, वो राहुल के साथ जिम में हो सकता है। ऐसे में पॉसिबिलिटी की बात हो रही है तो हमेशा कुड की जगह पे आप मे का भी यूज कर सकते हैं और माइट का भी यूज कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर आप could be, may be, might be, इन तीनों का मतलब निकल जाएगा हो सकता है या किसी काम को किया जा सकता है, क्योंकि दोनों ही जगह पे पॉसिबिलिटी की बात हो रही है। कुड हैव का मतलब आपने समझा सकता था। मैंने आपको सकता था के लिए क्या बताया, आप कुड हैव भी कह सकते हैं, आप मे हैव भी कह सकते हैं और आप माइट हैव भी कह सकते हैं, ठीक है। यहां पर could be, may be, might be तीनों कह सकते हैं इन सेंस के लिए, और इन दोनों सेंस के लिए आप, अ, could have, may have, might have. तो किसी भी सेंटेंस में अगर आया पास हो सकता है, जैसे उसके पास लैपटॉप हो सकता है, he could have a laptop, या फिर he may have a laptop, या फिर he might have a laptop. Could have been हो सकता था इस केस में। अच्छा यहां पर हाँ एक चीज और, यहां पर मैंने आपको एक और चीज बताई, पास हो सकता है के लिए could have, may have, might have और इसके अलावा कैन हैव। और हाँ बिल्कुल इसी तरह से यहां पर देखिए could be, may be, might be और इसके अलावा कैन बी। कैन बी का भी यूज हो सकता है या किया जा सकता है, के लिए मैंने ऑलरेडी आपको कैन में समझाया। अच्छा इसमें could have been में सकता था आ गया। सकता था के लिए तो मैंने आपको हमेशा कहा कि जब भी कुड आए, कुड की जगह पे मे या माइट का यूज कर सकते हैं। तो could have been कह लूं, चाहे मे हैव बीन कह लूं, चाहे माइट हैव बीन कह लूं।
ये एक तरीके से आपका ना रिवीजन हो रहा है। अच्छा, could have had, पास हो सकता था, जैसे उसके पास लैपटॉप हो सकता था, he could have had a laptop. अब यहां पर सकता था आ गया, और जहां भी सकता था आता है आप ये देख ही रहे हैं कि could have की जगह पे आप मे हैव, माइट हैव इनका यूज कर पा रहे हैं। तो could have had का मतलब होता है पास हो सकता था, यानी कि आप मे हैव हैड भी कह सकते हैं और माइट हैव हैड भी कह सकते हैं। करना पड़ सकता है, किसी सेंटेंस में आया, उसे जाना पड़ सकता है, he could have to go. उसे आपके साथ खेलना पड़ सकता है, he could have to play with you. तो ये एक पॉसिबिलिटी है, सकता है आ रहा है तो सकता है आया और पॉसिबिलिटी की बात है, तो आप ये जानते हैं कुड की जगह पे आप कैन, मे या माइट तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। तो could have to की जगह पे can have to, may have to, might have to. और करना पड़ सकता था या करना पड़ जाता, अभी जो मैंने लास्ट में जो सेंटेंस दिया था उसमें यही तो था, could have had to, उसे जाना पड़ सकता था, उसे आपके साथ खेलना पड़ सकता था। तो एक पॉसिबिलिटी है, और चूंकि था आ गया तो पास्ट में है वो पॉसिबिलिटी, ऐसे में आप कैन का यूज नहीं कर सकते। हाँ, आप कुड की जगह पे मे का या माइट का यूज कर सकते हैं। तो could have had to की जगह पे मे हैव हैड टू कह सकते हैं या फिर माइट हैव हैड टू कह सकते हैं। कैन, कुड, मे, माइट, इनके बारे में तो हम पढ़ चुके हैं। अब आ जाते हैं शुड पे। शुड का मतलब तो हम सब जानते हैं, किसी भी काम को करना चाहिए, किसी भी काम को, उसे खेलना चाहिए, उसे मुझसे मिलना चाहिए, मुझे वहां जाना चाहिए। तो खेलना, मिलना, जाना, ये सभी काम हैं, ये सभी क्रियाएं हैं, तो इन कामों को करना चाहिए की बात हो रही है। तो जब वो क्रिया आई सेंटेंस में तो हमेशा ध्यान रखें उस क्रिया की यानी उस वर्ब की हमेशा कौन सी फॉर्म यूज करनी होती है, फर्स्ट फॉर्म। ये लगभग हम सभी जानते हैं शुड का यूज करना। अब आती है बात इनकी, इन्हें आपको इतने अच्छे से याद कर लेना है कि आपको पता होना चाहिए कि शुड बी के दो यूज हैं सेंटेंस में, शुड हैव के दो हैं, शुड हैव बीन के दो हैं, should have had, should have to, should have had to, should have to have, should have had to have, इन सभी के एक एक यूज हैं। जब भी किसी सेंटेंस में आता है होना चाहिए, जैसे कि उसे इस वक्त जिम में होना चाहिए, हमें इस वक्त हॉस्पिटल में होना चाहिए, आपको अपने बेडरूम में होना चाहिए, आपको अपने परिवार के साथ होना चाहिए, यानी कि सब्जेक्ट की उपस्थिति या प्रेजेंस की बात हो रही है कि सब्जेक्ट को कहीं पे होना चाहिए। ऐसे सेंटेंसेस में हमेशा आपको क्या यूज करना है, शुड बी। और शुड बी का दूसरा यूज क्या है, किया जाना चाहिए, किसी भी काम को किया जाना चाहिए। जैसे उसे दिल्ली भेजा जाना चाहिए, भेजने के काम को देखिए किया जाना चाहिए। उसे उसके साथ बिठाया जाना चाहिए, तो बिठाने के काम को किया जाना चाहिए। हमें बताया जाना चाहिए, यानी बताने के काम को किया जाना चाहिए। इस तरह के सभी सेंटेंसेस में आपको क्या यूज करना है? Should be. और जिस भी काम को किया जाना चाहिए, जिस भी काम को करने की बात हो रही है, हमेशा उसकी थर्ड फॉर्म का यूज करना है। और जैसा कि आपने कैन, कुड, मे, माइट में भी देखा, may be, might be, can be, could be, जब भी बी आ गया साथ में या हैव आ गया साथ में, हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म? Third form. अब शुड हैव के भी दो मतलब हैं। किसी भी सेंटेंस में आ जाए पास होना चाहिए, जैसे कि राहुल के पास पेन होना चाहिए, मेरे पास किताब होनी चाहिए, उसके पास लैपटॉप होना चाहिए, हमारे पास पैसे होने चाहिए। तो जब भी सब्जेक्ट के पास कुछ होना चाहिए, ऐसे में शुड हैव का यूज। अच्छा, यहां पर सब्जेक्ट के पास कुछ होना चाहिए या सब्जेक्ट घर पर होना चाहिए, हॉस्पिटल में होना चाहिए, स्कूल में होना चाहिए, यहां पर हम सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम को करना चाहिए ऐसा नहीं बता रहे हैं, यानी किसी काम को करने का जिक्र नहीं हो रहा, इसीलिए मैंने यहां पर वर्ब की कोई फॉर्म का जिक्र नहीं किया। सेम वे में यहां पर भी नहीं। हाँ, यहां पर करना चाहिए था, यहां पर आ गया ना, किसी काम को करना चाहिए था, यहां पर है केवल करना चाहिए और यहां पर है करना चाहिए था। तो जैसे ही बात पास्ट में हो गई कि उसे घर जाना चाहिए था, उसे मुझसे मिलना चाहिए था, यानी मिलने के काम को करना चाहिए था, ऐसे में आपको यूज करना है शुड हैव. और हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज होगी? Third form. Should have been, इसके भी दो सेंस हैं, पहला है होना चाहिए था और दूसरा किया जाना चाहिए था। अब आपने देखा शुड बी का मतलब है होना चाहिए और शुड हैव बीन का क्या हुआ? होना चाहिए था, यानी इसका पास्ट हो गया है। शुड बी का पास्ट हो गया शुड हैव बीन. सेम वे में किया जाना चाहिए था, आपको इस वक्त हॉस्पिटल में होना चाहिए था, मुझे उसके साथ होना चाहिए था, आपको हमारे घर पर होना चाहिए था, इस तरह के सेंटेंसेस। और जब किसी काम को किया जाना चाहिए था, जैसे उसे अमेरिका भेजा जाना चाहिए था, उसे वहां से निकाला जाना चाहिए था, या उसे प्रताड़ित या टॉर्चर नहीं किया जाना चाहिए था। सेंटेंस तो नेगेटिव भी हो सकता है, इंटेरोगेटिव भी हो सकता है, तो इस तरह के सेंटेंसेस। अच्छा, जब भी किसी काम को किया जाना चाहिए था, ऐसे में भी वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो आपने देखा अभी तक केवल शुड के साथ वर्ब की first form, should be, should have, should have been के साथ में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म। अगर सेंटेंस में आ गया पास होना चाहिए था, जैसे यहां पर था पास होना चाहिए, उसके पास किताब होनी चाहिए, यह है शुड हैव का एग्जाम्पल। उसके पास किताब होनी चाहिए थी, हमारे पास पैसे होने चाहिए थे, उसके पास एक बड़ा घर होना चाहिए था। तो जब भी सब्जेक्ट के पास कुछ होना चाहिए था, ऐसे में शुड हैव हैड का यूज करना है। शुड हैव टू का मतलब है करना ही चाहिए। यहां पर करना चाहिए, यहां पर करना ही चाहिए, थोड़ा कंपल्सन दे दिया, जरूरी है, इसीलिए तो हैव टू का यूज किया जाता है। आगे आप इसको भी समझेंगे, ये भी मॉडल वर्ब का ही एग्जाम्पल है। तो जैसे उसे मेरे घर आना ही चाहिए, हमें उसके साथ खेलना ही चाहिए, ऐसे में should have to. Should have had to, ये इसका पास्ट हो गया, कैसे? करना ही चाहिए था। ये सब आपको रटना है। उसे खेलना ही चाहिए था, उसे उस दिन प्रिंसिपल से बात करनी ही चाहिए थी, इस तरह के सेंटेंसेस। और यहां पर भी किसी ना किसी काम को करना ही चाहिए था, तो कोई ना कोई काम का जिक्र हो रहा है। वर्ब की हमेशा कौन सी फॉर्म का यूज करेंगे? फर्स्ट फॉर्म। और आप इसे इस तरह से भी याद कर सकते हैं कि जब भी टू आता है उसके बाद जो भी क्रिया आए, जो भी वर्ब आए, उसके हमेशा फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं। एग्जाम्पल्स जब आप देखेंगे तो चीजें और ज्यादा क्लियर होंगी। अब आ जाइए शुड हैव टू हैव पे। शुड हैव टू हैव, इसका मतलब है पास होना ही चाहिए, उसके पास लैपटॉप होना ही चाहिए, हमारे पास किताब होनी ही चाहिए। और इसका पास्ट, उसके पास किताब होनी ही चाहिए थी, हमारे पास घर होना ही चाहिए था, ऐसे सभी केसेस में should have had to have. और यहां पर भी क्रिया की बात ही नहीं होगी, क्योंकि हम तो सब्जेक्ट के पास कुछ होना चाहिए था इस चीज की बात कर रहे हैं। हम ऐसा कुछ नहीं कह रहे कि सब्जेक्ट किसी काम को कर रहा है, करने की बात नहीं हो रही। ये देखिए मैंने आपके सामने V one, V three, V three, V three, V one, V one लिख दिया है। अब आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और जब आप सेंटेंसेस बनाएंगे तो इनको देख सकते हैं। इससे क्या होगा, शुरुआत में आपको थोड़ा मदद मिलेगी, बाद में धीरे-धीरे आपको याद हो जाएगा। अब हम लेते हैं सेंटेंसेस। एग्जाम्पल नंबर वन, आपको स्वार्थी नहीं होना चाहिए। यहां पर आ गया होना चाहिए। होना चाहिए के लिए हम क्या यूज करते हैं? शुड बी। तो जब कहते हैं नहीं होना चाहिए तो सेंटेंस नेगेटिव हो गया, ऐसे में शुड नॉट बी। अब जब आप इस सेंटेंस को बनाएंगे तो सब्जेक्ट कौन है? आप। यू शुड नॉट बी, क्या नहीं होना चाहिए आपको? स्वार्थी। स्वार्थी यानी selfish. You should not be selfish. Example number two, हमें एक दूसरे से बात करनी चाहिए। बात करनी चाहिए यानी किसी काम को करना चाहिए। करना चाहिए के लिए मैंने आपको क्या बताया, आपको क्या यूज करना है? शुड। और यहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का आप यूज करेंगे। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी काम क्या है यहां पर? बात करने का। बात करने को हम टॉक कहते हैं, तो टॉक हम यूज करेंगे। सब्जेक्ट है हम, वी शुड टॉक एक दूसरे से, to each other. We should talk to each other.
अच्छा, एक चीज और आप ध्यान रख सकते हैं कि टॉक के साथ हमेशा टू का यूज किया जाता है, और अगर मैं यहां पर कह दूं स्पीक, स्पीक मतलब ही बात करना होता है, तो स्पीक के साथ में जो प्रेपोजिशन यूज किया जाता है वो है with. We should talk to each other या फिर we should speak with each other. आपके पास कम से कम तीन पेन होने चाहिए। देखिए सेंटेंस को पास होना चाहिए, तो सब्जेक्ट के पास कुछ होना चाहिए। पास होना चाहिए के लिए क्या यूज करना है? Should have. तो यहां पर हम should have का यूज करेंगे। कैसे बनाएंगे सेंटेंस को? सब्जेक्ट कौन है? आप हैं। आपके लिए यू, you should have, आपके पास होना चाहिए। क्या होना चाहिए? कम से कम तीन पेन। कम से कम को कहते हैं at least, at least three pens. You should have at least three pens. देखिए कितना आसान था। आपको पता होना चाहिए कि किसके लिए आपको क्या यूज करना है। अब बात करते हैं सेंटेंस नंबर फोर। छोटे बच्चों को मोबाइल नहीं दिया जाना चाहिए। सेंटेंस नेगेटिव है, दिया जाना चाहिए, देने के काम को किया जाना चाहिए। तो काम क्या है? देने का, देने को गिव कहते हैं, और किया जाना चाहिए के लिए मैंने आपको क्या बताया? Should be. अब चूंकि ये सेंटेंस नेगेटिव है तो यहां पर हम कहेंगे शुड नॉट बी। हमेशा ध्यान रखिए कि नेगेटिव सेंटेंस में शुड और बी के बीच में नॉट आएगा। इसी तरह से शुड और हैव के बीच में नॉट आता है जब शुड हैव का यूज करेंगे। ठीक है, सब्जेक्ट है छोटे बच्चे, small kids should not be given. Give की थर्ड फॉर्म गिवन। क्या नहीं दिया जाना चाहिए? Mobile. Small kids should not be given mobile. Next sentence, उसे उस दिन मुझसे मिलना चाहिए था। मिलना चाहिए था यानी मिलने के काम को करना चाहिए था। तो जब भी किसी काम को करना चाहिए था, ऐसे में क्या यूज करते हैं? Should have. और उसके बाद उस सेंटेंस में वर्ब की कौन सी फॉर्म का यूज कर रहे हैं? थर्ड फॉर्म का। तो यहां पर क्रिया क्या है, वर्ब क्या है? मिलना। मिलने को मीट कहते हैं, मीट की थर्ड फॉर्म मेट। उसे, कोई लड़का है, ही शुड हैव मेट मुझसे, मी उस दिन, that day. He should have met me that day. आपको हमेशा इस बात को याद रखना है कि जैसा मैंने आपसे कहा शुड हैव के साथ में या शुड बी के साथ में हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म? थर्ड फॉर्म। तो मिलने को मीट, मीट की थर्ड फॉर्म मेट। और यह भी आपको पता होना चाहिए कि मीट के बाद कोई भी प्रेपोजिशन आप यूज नहीं करते। मुझसे के लिए मीट, टू मी या विद मी ऐसा आप नहीं कहेंगे। आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बताते हैं किससे, मेट मी। ये एक्सपीरियंस से भी आपको आएगा। नेक्स्ट सेंटेंस, वो हमारे साथ यहां होना चाहिए था। होना चाहिए था, इसके लिए हमें क्या यूज करना होता है? शुड हैव बीन। तो इस सेंटेंस को आप कैसे बनाएंगे शुड हैव बीन के साथ में?
सब्जेक्ट कौन है? वो। कोई लड़का है। ही शुड हैव बीन, उसे होना चाहिए था। कहां? यहां। हियर, हमारे साथ, with us. He should have been here with us. He should have been here with us. Next sentence, उसे जेल भेज दिया जाना चाहिए था, यानी भेजने के काम को किया जाना चाहिए था, किया जाना चाहिए था। इसके लिए हम क्या यूज करते हैं? शुड हैव बीन, और जो भी क्रिया है, जो भी वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म। और यहां पर क्रिया क्या है? भेजना, भेजने को सेंड, सेंड की थर्ड फॉर्म सेंट। तो इस सेंटेंस को आप बनाएंगे शुड हैव बीन के साथ, और साथ में आप वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज कर लेंगे, सेंड की थर्ड फॉर्म सेंट। किसे भेज दिया जाना चाहिए था? उसे। He should have been sent, कहां? Jail. He should have been sent to jail. Next sentence, उसके पास कार होनी चाहिए थी, पास होना चाहिए था। पास होना चाहिए था के लिए क्या यूज करते हैं? Should have had. Should have had. तो सेंटेंस को कैसे बनाएंगे? किसके पास होना चाहिए था? उसके पास। कोई लड़का है, ही, अगर कोई लड़की है तो शी, लड़का है मान लेते हैं, ही शुड हैव हैड, उसके पास होना चाहिए था क्या? A car. He should have had a car. Next, उन्हें इस बारे में कुछ तो करना ही चाहिए। उन्हें इस बारे में कुछ तो करना ही चाहिए। तो जब भी किसी काम को करना ही चाहिए, ऐसे में हम क्या यूज करते हैं? शुड हैव टू। तो यहां पर हम कहेंगे शुड हैव टू, और साथ में वर्ब की कौन सी फॉर्म का यूज करना है हमें? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। टू के बाद तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किस काम को करने की बात हो रही है? उन्हें इस बारे में कुछ तो करना ही चाहिए। तो काम भी क्या है? करने का। करने को डू कहते हैं, डू। अगर होता कि उन्हें इस बारे में कुछ तो कहना ही चाहिए, तो कहने को से कहते हैं, तब हम कहते हैं से। लेकिन यहां तो बात हो रही है करने की, शुड हैव टू डू। किन्हें करना चाहिए? उन्हें इस बारे में कुछ तो करना ही चाहिए। अगर कोई एक व्यक्ति है तो ही, अगर एक से ज्यादा लोगों की बात हो रही है कि उन्हें, बहुत सारे लोग हैं तो दे। तो मान लेते हैं कि वो एक से ज्यादा लोग हैं, उन्हें, उन सबको, उन्हें इस बारे में कुछ तो करना ही चाहिए। They should have to do कुछ, समथिंग। और जब मैं कहता हूं कुछ तो करना ही चाहिए, एटलीस्ट समथिंग इस बारे में, अबाउट दिस या about it. They should have to do at least something about it. They should have to do at least something about it. Sentence number 10, मुझे उसे पढ़ाना ही चाहिए था, देखो वो फेल हो गया। मुझे उसे पढ़ाना ही चाहिए था, पढ़ाने के काम को करना ही चाहिए था।
करना ही चाहिए था के लिए हम क्या यूज करते हैं? शुड हैव हैड टू। और हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म का यूज करेंगे? फर्स्ट फॉर्म। यहां पर क्या है? क्रिया, यानी कि वर्ब पढ़ाना, पढ़ाने को टीच कहते हैं। मुझे पढ़ाना चाहिए था, I should have had to. क्रिया है पढ़ाना, पढ़ाने को टीच कहते हैं। किसे पढ़ाना चाहिए था? उसे पढ़ाना चाहिए था। अगर कोई लड़की है तो हर, लड़का है तो him. I should have had to teach him. देखो वो फेल हो गया, ये तो खैर एक अलग क्लॉज है। देखो सी, वो फेल हो गया, ही फेल्ड। ठीक है, तो शुड हैव हैड टू का आपने यूज किया और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। हमारे पास ये किताब होनी ही चाहिए अगर हम इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो। यहां पर आप तो भी लगा सकते हैं, बोलते वक्त कुछ इसी तरह से निकलता भी है। हमारे पास ये किताब होनी ही चाहिए, पास होना ही चाहिए, क्या यूज करते हैं इसके लिए? शुड हैव टू हैव। तो हमारे पास ये किताब होनी चाहिए, सब्जेक्ट है हम, we should have to have, क्या होनी चाहिए? ये किताब, this book. We should have to have, हमारे पास होनी चाहिए ये किताब, दिस बुक, अगर हम इंग्लिश सीखना चाहते हैं, if you want to learn English. उसके पास कुछ तो होना ही चाहिए था। अब यहां पर था पास होना ही चाहिए, ऐसे में शुड हैव टू हैव। और उसके पास कुछ तो होना ही चाहिए था, पास होना ही चाहिए था, should have had to have, यही बताया मैंने आपको। उसके पास सब्जेक्ट है वो, he should have had to have, कुछ तो, समथिंग कह सकते हैं, और थोड़ा तो बोल दिया ना कि कुछ तो होना ही चाहिए, कम से कम कुछ होना चाहिए। ऐसे में एटलीस्ट समथिंग, थोड़ा ज्यादा सेंस बेटर बन रहा है, एटलीस्ट समथिंग। तो आपने देखा कितना इजी था, बस आपको पता होना चाहिए कि क्या यूज करना है। तो यहां पर आपने यूज किया should have had to have. अब हम पहुंच चुके हैं वुड पे। वुड को अच्छे से क्लियर करते हैं। Would, would be, would have, would have been, would have had, would have to, would have had to, इन सबको एक एक करके हम क्लियर करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं केवल जब किसी सेंटेंस में आता है वुड। वुड की शुरुआत करने से पहले एक बात को आप अच्छे से समझ लीजिए। ये बात आपको हमेशा याद रखनी है कि जिस तरह से विल का यूज किसी भी सेंटेंस में होता है गा गे गी के लिए, उसी तरह से वुड का यूज होता है ता ते ती के लिए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब हम सेंटेंस में कहते हैं वो जाएगा, वो जाएंगे, वो जाएगी, वो खेलेगी, नाचेगी, गाएगी, नाचेगा, गाएगा, बैठेगा, उठेगा, ऐसे में हमेशा हम विल का यूज करते हैं। उसी तरह से वो जाता, हम आते, वो मुझसे मिलती, जहां भी ता ते ती आ जाए क्रिया के साथ लगता हुआ, जैसे खेलता तो खेलना क्रिया है, खेलने के साथ में आ गया ता, खेलता, मिलती, बैठते, ऐसे में आपको यूज करना होता है वुड। ये चीज तो बिल्कुल एक यूनिवर्सल रूल आपको याद रखना है। और दूसरी चीज, जैसे गागेगी जब आता है किसी सेंटेंस में जो कि फ्यूचर में हो, ऐसे में तो आप यूज करते हैं विल, लेकिन अगर सेंटेंस में गागेगी भी आ जाए लेकिन वो प्रेजेंट या पास्ट में हो, गागेगी प्रेजेंट या पास्ट में, ऐसे में भी आपको यूज करना पड़ेगा वुड। तो अभी आपको सब समझ में आएगा, बस केवल याद कर लीजिए। अगर सेंटेंस में गागेगी आ रहा है किसी क्रिया के साथ, जैसे वो जाएगा, खेलेगा, नाचेगा, तो भविष्य में किसी काम को करेगा वाली बात हो रही है, ऐसे में आता है विल। और उसी सेंट उसी तरह के सेंटेंस में अगर गागेगी प्रेजेंट या पास्ट के बारे में बता रहा हूं, जो अभी आप समझेंगे थोड़ी देर में, ऐसे में वुड का यूज। और हमेशा ता ते ती जब भी दिखे क्रिया के साथ लगता हुआ, जैसे खेलता, खेलना क्रिया, उसके साथ में ता, ऐसे में यूज करना है वुड। अब हम आगे बढ़ते हैं, एक एक करके इसके यूसेज को समझते हैं। जब भी आप किसी सेंटेंस में देखें कि क्रिया के साथ में आ जाए लग के ता ते ती और सेंटेंस की वहीं पे एंडिंग हो जाए, खत्म हो जाए सेंटेंस, जैसे वो मेरे साथ खेलता, हम वहां जाते, वो मुझसे मिलती, तो सेंटेंस खत्म हो जा रहा है ताते ती के साथ में, क्रिया के साथ वो ताते ती लग के आ रहा है वर्ब के साथ, या फिर ताते ती लग के आ रहा है क्रिया के साथ, उसके तुरंत बाद आ रहा है था थे थी, जैसे वो मुझसे मिलता था, हम वहां जाते थे, वो घर आती थी, ऐसे सभी सेंटेंसेस में आपको यूज करना है वुड। एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जैसे वो मेरे साथ खेलता लेकिन आपने इजाजत नहीं दी। वो मेरे साथ खेलता, खेलना क्रिया है, क्रिया के साथ लग के आ रहा है ता, खेलता, वो मेरे साथ खेलता, he would play with me, लेकिन आपने इजाजत नहीं दी, पास्ट एंड डेफिनेट टेंस में, but you didn't allow me. तो आपने यहां पर देखा वो मेरे साथ खेलता, क्रिया के साथ ता लग के आ गया, ये पहचान है इसकी, ठीक है। काश मैं उससे बात करता, काश मैं उससे बात करता, काश को तो हम कहते हैं I wish, मैं उससे बात करता, I would talk to him. आज मैं ऑफिस जाता लेकिन मेरी तबीयत ठीक नहीं है। आज मैं ऑफिस जाता, जाना एक क्रिया है, उसके साथ में लगा ता। आज मैं ऑफिस जाता, today I would go to the office, लेकिन मेरी तबीयत ठीक नहीं है, बट I am unwell.
अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं आपकी मदद करता। If I had money I would help you. मदद करता, तातेती, जाता, बात करता, खेलता, ठीक है, हर जगह आप नोट कर रहे हैं। वो मुझे पैसे क्यों देता, मैं तो एक गरीब आदमी हूं, वो मुझे पैसे क्यों देता। इंटरोगेटिव सेंटेंस है, वाई से शुरुआत होगी क्यों, उसके बाद कोई भी हेल्पिंग वर्ब मॉडल वर्ब आती है। वाई वुड, सब्जेक्ट कौन है, वो, वो पैसे क्यों देता। वाई वुड ही, देने को गिव कहते हैं, गिव मी मनी, मैं तो एक गरीब आदमी हूं, I am a poor guy. वो ऐसा क्यों करता, वो ऐसा क्यों करता, why would he do so, why would he do, वो क्यों करता ऐसा। ये कुछ भी आपको लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सभी मैंने लिख करके नोट्स आपके लिए बनाए हैं, मैं थोड़ी देर में बताऊंगा आपको वीडियो के एंड में कि कहां पर रखे हैं, ठीक है। तो ये सभी एग्जाम्पल्स आपने देखे तातेती के केस में होते हैं, क्रिया के साथ तातेती लग के आता है। अब जरा इसके एग्जाम्पल देखते हैं, तातेती के साथ जब थाते थी आ जाए। उन दिनों मैं पांच बजे उठता था, उन दिनों मैं पांच बजे उठता था, उठना एक क्रिया है, उसके साथ लग के आया तातेती, उसके बाद थाते थी। उन दिनों, those days I would wake up, उठने को वेकअप कहते हैं, I would wake up at five o'clock. वो मुझे बिना किसी कारण के डांटती थी, डांटना काम है, डांटती थी। कौन डांटती थी? वो कोई लड़की है। She, she would, डांटने को स्कॉल्ड कहते हैं, she would scold me for no reason, बिना किसी कारण के। मैं रोज उससे मिलता था और फिर हम साथ में स्कूल जाते थे। मैं रोज उससे मिलता था, मिलने के काम को करता था, मिलता था, और फिर हम साथ में स्कूल जाते थे, जाना के काम को करते थे। तो दोनों केसेस में वुड का यूज करेंगे। मैं रोज उससे मिलता था, I would meet him every day, और फिर एंड then हम साथ में स्कूल जाते थे, we would go to school together. तो फिलहाल तो हम कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, आगे प्रैक्टिस तो हम करेंगे ही, लेकिन आपको एक चीज और याद आ रही है कि जब भी किसी सेंटेंस में ता ती ती के साथ था थे थी आता है, ऐसे सेंटेंस में हम यूज टू का भी यूज करते हैं। ये बात मैंने पास्ट इंडेफिनिट टेंस में आपको बताई थी। तो यहां पर हम यूज टू का यूज कर सकते हैं। Those days I used to wake up at five o'clock. Same उसी तरह से she used to scold me for no reason, वो मुझे बिना किसी कारण के डांटती थी। यहां पर भी यूज टू हम कह सकते हैं। और इसी तरह से I used to meet him every day, मैं हर रोज उसे मिलता था, आई यूज टू।
अब अगर आपको याद हो तो जब मैंने आपको यूज टू के बारे में बताया था तो मैंने आपसे ये कहा था कि जब भी किसी सेंटेंस में आप यूज टू का एक बार यूज कर लें, किसी काम को करता था इस सेंस में, तो आगे सेंटेंस में जब उसी तरह से किसी और काम को करता था ऐसा बताया गया हो, तो ऐसे में आपको यूज टू का यूज दोबारा नहीं करना है, आपको क्या यूज करना है, वुड। तो यहाँ पर वुड का यूज करना ही बेहतर विकल्प है। अच्छा, ये तो हमने देख लिया। अब हम मूव करते हैं इस पे। जैसा कि वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बताया कि जब भी किसी सेंटेंस में गागेगी आता है तो जनरली हम विल का ही यूज करते हैं क्योंकि सेंटेंस फ्यूचर में होता है। लेकिन अगर सेंटेंस प्रेजेंट या पास्ट में हो, ऐसे में आपको वुड का यूज करना पड़ता है। एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, जैसे मान लो रिक्वेस्ट के केस में, मान लीजिए मैं आपसे कहूं क्या आप कृपया शांत रहेंगे, क्या आप कृपया शांत रहेंगे, गागेगी आगे आपको लगेगा विल का यूज होगा, विल का नहीं बल्कि किसका यूज होगा, वुड का। इंटरोगेटिव सेंटेंस है, शुरुआत वुड से होगी। Would you please be quiet, question mark. यहां पर बी की जगह पर इंग्लिश बोलते वक्त अक्सर आपने कीप का भी यूज देखा होगा। Would you please keep quiet, इस तरह से भी बोला जाता है। और हमेशा ध्यान रखें इसे कैसे प्रोनाउंस किया जाता है। कई लोग गलती करते हैं, क्वाइट कह देते हैं, क्वाइट नहीं, यह है क्वाइट। इसी तरह से सेंटेंस हो सकता है, क्या आप प्लीज मेरी मदद करेंगे, मदद करेंगे, would you please help me. जिस तरह से हमने रिक्वेस्ट की बात की, अगर ऑफर हो कोई, ऑफर या प्रपोजल, जैसे कि क्या आप मेरे साथ लॉन्ग ड्राइव पे जाना चाहेंगे, तो चाहेंगे आ गया, तो विल का यूज नहीं बल्कि क्या ही यूज करना है आपको हमेशा, would. Would you like to go on a long drive with me, क्या आप ब्लॉगिंग के जरिए पैसे कमाना चाहेंगे, तो ये भी एक तरह का प्रपोजल ही है कि क्या आप ऐसा करना चाहेंगे, मैं आपको प्रपोज कर रहा हूं, ऑफर दे रहा हूं एक। Would you like to earn money through blogging, question mark. और इसी तरह से चाहने की बात हो, वांट, कोई चाहत है आपकी, जैसे कि आज मैं आपसे मिलना चाहूंगा, I would like to meet you today. वो और ज्यादा पैसा कमाना चाहेगा ताकि वो अपने लिए एक नई स्कूटी खरीद सके, तो ये उसकी चाहत है ना, वो और ज्यादा पैसा कमाना चाहेगा, he would like to earn more money so that he could buy a new scooty for himself. He would like to earn more money, वो ज्यादा पैसा कमाना चाहेगा सो that, ताकि ही कुड बाय, वो कर सके, खरीद सके, वो सके के लिए कुड का यूज किया जाता है, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ही कुड बाय, वो खरीद सके a new scooty for himself.
अच्छा, पास्ट में कैसे यूज होता है? पास्ट का मतलब होता है बीता हुआ पल, जो बीत गया, लेकिन उस सेंटेंस में आ रहा है गागेगी, यानी कि सेंटेंस होगा बीते कल का और उस सेंटेंस में भविष्य में कही गई किसी बात के बारे में बताएंगे, ऐसे में वुड का यूज होगा। जैसे मान लीजिए उसने कहा कि वो मार्केट से कुछ खरीदेगी, उसने कहा, she said that, उसने कहा कि वो मार्केट से कुछ खरीदेगी, तो उसने कब कहा? वो पल तो बीत गया। तो बीते पल में, बीते हुए पल में, पास्ट में भविष्य के बारे में कही गई किसी बात का अगर वर्णन किया गया है, ऐसे में विल नहीं, वहां पर वुड का यूज होगा। उसने कहा कि वो मार्केट से कुछ खरीदेगी, she would buy something from the market. अच्छा, अगर ये सेंटेंस ये नहीं होता और बस इतना होता कि वो मार्केट से कुछ खरीदेगी, तो तब तो आप इसे बनाते she will buy something from the market. लेकिन ये भविष्य का, भविष्य के बारे में बताई गई कोई बात बीते कल में कही गई है, उसने कहा बीते कल में, इसलिए विल की जगह वुड का यूज हुआ। एक और एग्जांपल लेते हैं। मैं जानता था कि वो यहां नहीं आएगा, I knew that he wouldn't come here. इस सेंटेंस में भी यहां पर वुड को विल की जगह पे वुड का यूज क्यों किया गया, विल का क्यों नहीं किया गया? इसीलिए नहीं किया गया क्योंकि मैंने क्या कहा, मैं जानता था, तो जानता था, पहले से ही जानता था, बीते कल में जानता था। क्या जानता था? भविष्य के बारे में कि वो नहीं आएगा। ऐसे में विल की जगह वुड का यूज। ठीक है। अच्छा, अब हम आगे मूव करते हैं वुड बी पे। वुड बी और वुड हैव बीन, इनके यूज में एक सिमिलैरिटी तो है कि जब भी किसी सेंटेंस में आता है होता, ऐसे में आप वुड बी या वुड हैव बीन दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि आज मैं एक डांसर होता, I would be a dancer today, या फिर I would have been a dancer today. तो कुल मिलाकर दोनों तरीके से सेंटेंस को बनाया जा सकता है, वुड बी और वुड हैव बीन दोनों के साथ में जब भी सेंटेंस में आ रहा है होता। हालांकि एक बात मैं आपको बता देता हूं कि चूंकि ये सेंटेंस कोई कंडीशनल सेंटेंस नहीं है, यहां पर कहीं पे इफ नहीं लिखा है। इफ जो भी कंडीशनल सेंटेंस होते हैं उनमें थोड़ा सा एक फर्क आता है। जो कंडीशनल टाइप टू के सेंटेंस होते हैं, कंडीशनल टाइप टू, ये सब आगे चल के आप पढ़ेंगे तो अभी कंफ्यूज आपको नहीं होना है। सिर्फ मैं इसलिए बता रहा हूं कि जिनको कंडीशनल सेंटेंसेस के बारे में पता है उनको थोड़ा आइडिया हो जाए। अगर कंडीशनल टाइप थ्री सेंटेंस है जहां पर इफ वाले सेंटेंस आते हैं कि अगर वो मुझसे मिल चुका होता तो मैंने ये काम कर दिया होता, ऐसे सेंटेंसेस में भी होता आता है। तो जो कंडीशनल टाइप टू होते हैं उनमें हम वुड बी का यूज करते हैं, और जो कंडीशनल टाइप थ्री होते हैं उनमें वुड हैव बीन का यूज करते हैं। क्योंकि यहां पर कहीं पे भी कोई कंडीशन की बात नहीं हो रही है कि अगर ये होता तो मैं डांसर होता आज, ऐसे में चूंकि ये सिंपल सा सेंटेंस है, आज मैं एक डांसर होता, I would be a dancer today या I would have been a dancer today, दोनों में से किसी का भी यूज आप कर सकते हैं। वो इस वक्त अमेरिका में होता, he would be in America right now, या फिर he would have been in America right now. बस इस तरह से इतना सिंपल वे में आपको याद रखना है। लेकिन अब एक चीज और थोड़ा सा छोटी सी आप नोट करिए, जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो इस बात को भी याद रखिएगा। जब भी किसी सेंटेंस की शुरुआत काश से होती है, जैसे काश मैं आपका दोस्त होता, तो काश मैं आपका दोस्त होता आ गया। ऐसे में काश वाले जो सेंटेंस है, केवल इनमें काश वाले में हमेशा आप केवल वुड बी का यूज करते हैं। काश मैं आपका दोस्त होता, I wish I would be your friend. वहां पर हम ऐसे नहीं कहते I wish I would have been your friend, नहीं, हम कहते हैं I wish I would be your friend. ये प्रैक्टिस में ऐसे ही बोला जाता है, इसलिए हमें इसी तरह से इसे याद करना है। जैसे कि काश मैं इस वक्त घर पर होता, I wish I would be at home right now. तो एक छोटे से रिवीजन के तौर पे अगर आप देखें, जहां भी सेंटेंस में आपको होता दिख रहा है वहां पर would be, would have been दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। हाँ, अगर सेंटेंस कंडीशनल हुआ इफ के साथ में, अगर वाला सेंटेंस हुआ, ऐसे में जब वो कंडीशनल टू होता है तब होता के लिए वुड बी, और जब कंडीशनल टाइप थ्री का सेंटेंस होता है तो होता के लिए would have been. Conditional sentences हम बाद में पढ़ेंगे। और जब भी किसी सेंटेंस की शुरुआत काश से होती है, कोई विश करते हो आप कि ऐसा होता, ऐसे में आपको वुड हैव बीन की प्रैक्टिस नहीं होती है। प्रैक्टिस में कभी ऐसे यूज नहीं होता है, आपको यूज करना होता है वुड बी। अब कुछ सेंटेंस है इसके देखिए, जब भी सेंटेंस में आता है होता था, होता था के लिए हमेशा वुड बी, ऐसे में वुड हैव बीन नहीं होता है। होता था के लिए हमेशा क्या, वुड बी। और हो चुका होता किसी सेंटेंस में आए, जैसे वो पागल हो चुका होता, वो, अ, पास हो चुका होता, ऐसे में वुड हैव बीन। तो देख लेते हैं, पहले होता था, क्या एग्जाम्पल हो सकता है। मैंने जब भी उसे कॉल किया वो घर पर होता था। Whenever I called him he would be at home. हम उन दिनों साथ होते थे, हम उन दिनों साथ होते थे। We would be together those days. वो हर समय राहुल के साथ होता था, वो हर समय राहुल के साथ होता था। He would be with Rahul all the time.
वो होता था राहुल के साथ हर समय। ठीक है, अब आ जाते हैं हो चुका होता को देख लेते हैं। इसके एग्जाम्पल क्या हो सकता है? जैसे ये काम अब तक हो चुका होता, ये काम अब तक हो चुका होता, पर आपने जानबूझकर डिले किया, डिले किया मतलब देरी की, तो ये काम दिस वर्क हो चुका होता, would have been, this work would have been completed अब तक बाय नाउ, लेकिन बट आपने इसे जानबूझकर डिले किया, यू डिलेड इट इंटेंशनली। अगर उसने तुम्हारी बात सुनी होती तो वो अब तक अमीर हो चुका होता, वो अब तक अमीर हो चुका होता। अगर उसने तुम्हारी बात सुनी होती, पहले इसको बना लेते हैं, if he had listen to you, if he had listen to you, वो अब तक अमीर हो चुका होता। कौन हो चुका होता? वो, he would have been rich, वो अमीर हो चुका होता अब तक बाय नाउ। ये कुछ ऐसा है कि जैसे मान लीजिए कि आपने किसी को, आपने उसे कोई सजेशन दिया कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करो और तब आप रिच हो सकते हो, उसने उस समय आपकी बात नहीं सुनी इसलिए वो रिच नहीं हुआ। तो अगर उसने आपकी बात सुनी होती, if he had listen to you, he would have been rich by now. और ये जो वुड बी और वुड हैव बीन का ये वाला यूज है ना, कर रहा होगा या कर रहा होता, कर रहा होगा या कर रहा होता, यहां पर भी है। फर्क सिर्फ इतना है कि यहां पर समय से का जिक्र होगा, जैसा कि परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में होता है कि सुबह से कर रहा होगा या सुबह से कर रहा होता, दो घंटे से कर रहा होगा या दो घंटे से कर रहा होता। और जैसा कि आप देख रहे हैं परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में भी हैज बीन, हैव बीन इन्हीं का यूज होता है। इसीलिए इसे आप इसी तरह से याद करिएगा कि कर रहा होगा या कर रहा होता, सब्जेक्ट किसी काम को कर रहा होगा या कर रहा होता, ऐसे में वुड बी का यूज होगा। और जब सब्जेक्ट किसी समय से किसी काम को कर रहा होगा या कर रहा होता, ऐसे में यूज होगा वुड हैव बीन। एग्जाम्पल क्या हो सकता है? मान लीजिए मैं कहूं कि राहुल इस समय सो रहा होगा, यानी सोने के काम को कर रहा होगा। अच्छा, फिर यहां पर भी वही बात, गागेगी आ रहा है, लेकिन ये नहीं सोचना है कि रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे तो ये तो फ्यूचर का कंटिन्यूअस टेंस है। नहीं, आप ये देख रहे हैं राहुल इस समय सो रहा होगा। मैं भविष्य के बारे में बात नहीं कर रहा हूं कि शाम को वो सो रहा होगा या कल वो सो रहा होगा, मैं तो कह रहा हूं इस समय वो सो रहा होगा, तो मैं तो प्रेजेंट की बात कर रहा हूं। तो जब सेंटेंस में गागेगी आ रहा है और प्रेजेंट की बात हो रही है, ऐसे में हमें विल की जगह वुड का यूज करना पड़ता है। तभी तो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस में विल बी होता है, तो विल की जगह यहाँ क्या आ गया, वुड, वुड बी। तो राहुल इस समय सो रहा होगा, Rahul would be sleeping right now. Sleeping क्यों, आईएनजी क्यों लगा? क्योंकि जहां भी रहा, रही, रहे आ जाता है, आईएनजी आ जाता है।
Rahul would be sleeping right now. अब आप ये भी सोच सकते हैं कि मैंने कहा इस समय, तो यहाँ पर समय कह तो दिया, फिर वुड हैव बीन क्यों नहीं यूज किया? मैंने कहा राहुल इस समय सो रहा होगा, मैंने ये थोड़ी कहा कि सुबह से सो रहा होगा, ये से होता है, सुबह से, दो घंटे से। जैसे मान लीजिए मैं कहूँ राहुल दो घंटे से सो रहा होगा, ऐसे में मैं कहूँगा Rahul would have been sleeping सुबह से या दो घंटे से फॉर टू आवर्स। तो कहां पर सिंस, कहां पर फॉर, ये तो परफेक्ट कंटिन्यूअस में बताया हुआ है तो उसको रिपीट नहीं करूंगा। Rahul would have been sleeping for two hours. अब अगर मैं कह दूं कि वो बच्चे सुबह से पढ़ रहे होंगे, तो पढ़ने के काम को कर रहे होंगे, और कब से? सुबह से, ये से आना चाहिए। तो ऐसे में मैं क्या कहूंगा, वो बच्चे, those kids would have been पढ़ रहे होंगे, पढ़ने, पढ़ने को कहते हैं स्टडी करना, स्टडीइंग, कब से? सुबह से, since morning. Those kids would have been studying since morning. तो ये तो बात हो गई कि जब भी सब्जेक्ट किसी काम को कर रहा होगा या कर रहा होगा, जब समय से कर रहा होगा, किसी समय से, दो घंटे से, सुबह से, शाम से, दोपहर से, ऐसे में वुड हैव बीन। और जब सिर्फ इतना हो कि सब्जेक्ट किसी काम को कर रहा होगा, जैसे खेल रहा होगा, पढ़ रहा होगा, बता रहा होगा, आ रहा होगा, जा रहा होगा, ऐसे में वुड बी का यूज। ठीक है। इसी तरह से कर रहा होता, अगर सेंटेंस में आए कर रहा होता तो वुड बी, और जब सेंटेंस में आए कर रहा होता लेकिन किसी समय से, जैसे मान लीजिए मैं कहूं कि वो सुबह से खेल रहा होता अगर मैं उसे नहीं डांटता, ऐसा सेंटेंस बोलने की जरूरत पड़ती है ना। वो सुबह से खेल रहा होता अगर मैं उसे नहीं डांटता, तो वो ही वुड हैव बीन खेल रहा होता, खेलने के काम को कर रहा होता, playing, he would have been playing since morning, he would have been playing since morning अगर मैं उसे नहीं डांटता, if I had not scolded him. इस तरह के आपको कई सेंटेंस मिलेंगे नोट्स में। He would have been playing since morning, वो सुबह से खेल रहा होता, if I hadn't scolded him, अगर मैंने उसे नहीं डांटा होता तो। ठीक है। अच्छा, अगर मैं कहूं कि काश वो भी स्कूल आ रहा होता, काश वो भी स्कूल आ रहा होता, आने के काम को कर रहा होता। यहां पर कहीं भी मैंने ऐसा नहीं कहा कि सुबह से आ रहा होता, दो घंटे से, दो साल से, इस तरह से मैंने कुछ नहीं कहा। ऐसे में वुड बी का यूज होगा। काश, I wish he would be coming to school.
यहां पर मैंने एक चीज और कही ना कि वो भी स्कूल आ रहा होता, तो यहां पर मैं ऑल्सो कह सकता हूं, I wish he would also be coming to school. और अगर मैं ऐसा कह दूं कि काश वो भी दो साल से स्कूल आ रहा होता, दो साल से, तो समय से कह दिया, ऐसे में I wish he would have been coming to school for two years. I wish he would have been coming to school for two years. तो would be, would have been, छोटा सा कॉन्सेप्ट हमने समझ लिया। अब हम मूव करते हैं वुड हैव पे। जब भी आपको कहना हो पास होता, जैसे सब्जेक्ट के पास कुछ होता, मेरे पास पेन होता, हमारे पास किताबें होती, आपके पास पैसे होते, उसके पास ये होता, उनके पास वो होता, ऐसे में आप would have, would have had दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास भी लैपटॉप होता पर मैंने अपने सारे पैसे उड़ा दिए। मेरे पास भी लैपटॉप होता, I would have a laptop too but I wasted all my money. इसी तरह से आप वुड हैव की जगह पर वुड हैव हैड का भी यूज कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया। और यहां पर आपकी नॉलेज के लिए मैं आपको एक बात और बता दूं, जैसे भी के लिए मैंने कहा too, I would have a laptop too, मेरे पास भी एक लैपटॉप होता। तो अगर मैं आपसे कहूं कि टू की जगह पे आप ऑल्सो का यूज करिए, तो आप कहां पर करेंगे? सही जगह है ये, I would also have a laptop. और अगर वुड हैव हैड के साथ सेंटेंस बना रहे हैं आप और तब आपको ऑल्सो का यूज करना है, तो कहां पर करेंगे? यहां पर करेंगे, I would have also had a laptop. तो आप ये देख रहे हैं कि ऑल्सो का यूज कहां पर हो रहा है। जैसे ये Modal Verb है दो वर्ड्स की, तो जो लास्ट वाला वर्ड है उससे तुरंत पहले, इसी तरह से लास्ट वाले वर्ड से तुरंत पहले। अच्छा, एक सेंटेंस लेते हैं, काश मेरे पास कार होती, काश मेरे पास होती, देखो मेरे पास कार होती, I wish I would have a car. और इस सेंटेंस में भी वुड हैव की जगह पे मैं कह सकता हूं would have had. I wish I would have had a car. अब आ जाते हैं कर चुका होगा या कर चुका होता। इस केस में आपको सिर्फ यूज करना है वुड हैव। कर चुका होगा का मतलब क्या है कि सब्जेक्ट काम को कर चुका होगा। अब यहां पर भी गागेगी आ रहा है, लेकिन जब मैं कह रहा हूं कि सब्जेक्ट काम को कर चुका होगा, तो इसका मतलब मैं भविष्य में किसी काम को कर चुके होने की बात नहीं कर रहा हूं। भविष्य में करूंगा तो विल का यूज होगा, विल हैव। लेकिन मैं कह रहा हूं प्रेजेंट या पास्ट की बात होती है ऐसे सेंटेंसेस में, तो वुड का यूज होता है गागेगी के केस में। तो जैसे एग्जाम्पल है कि वो अब तक खेल चुका होगा, तो वो अब तक खेल चुका होगा यानी खेलने के काम को कर चुका होगा। और चूंकि मैं भविष्य में उसके द्वारा किसी काम को करने की बात नहीं कर रहा हूं, तो यहां पर मैं वुड का यूज करूंगा। तो मैं कैसे कहूंगा, he would have played by now.
इसी तरह से अगर मैं कहूँ कि बस सुबह निकल चुकी होगी, बस सुबह निकल चुकी होगी यानी निकलने के काम को कर चुकी होगी, तो आप खुद देख सकते हैं कि काम तो हो चुका होगा, यानी भविष्य में किसी काम के हो चुके होने की बात नहीं हो रही है, बल्कि बीते कल में ही कोई काम हो चुका होगा, तो पास्ट की बात हो रही है, इसीलिए हम वुड का यूज कर रहे हैं। और आप ये भी देखेंगे जिस तरह से विल हैव के साथ में फ्यूचर परफेक्ट टेंस में आप वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, उसी तरह से वुड हैव के साथ में भी हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है। अब जैसे मैंने कहा कि बस सुबह निकल चुकी होगी, द बस वुड हैव, निकलने को लीव, लीव की third form left, the bus would have left सुबह इन द मॉर्निंग। वो अब तक काम खत्म कर चुकी होगी, शी वुड हैव खत्म कर चुकी होगी यानी कंप्लीट कर चुकी होगी, she would have completed the work अब तक बाय नाउ। अब जिस तरह से हमने कहा कर चुका होगा, उसी तरह से कर चुका होता, आपने देखा जहां भी ता आ गया वहां तो वुड का यूज होना ही होना है, तो कर चुका होता, ऐसे में वुड हैव। जैसे मान लीजिए सेंटेंस हो सकता है कि मैं आपको फोन कर चुका होता पर मैं भूल गया, मैं आपको फोन कर चुका होता यानी किसी काम को फोन करने के काम को मैं कर चुका होता लेकिन मैं भूल गया। आई वुड हैव, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म कॉल, कॉल की third form called, I would have called you, मैं आपको कॉल कर चुका होता लेकिन मैं भूल गया, बट आई फॉरगॉट। अच्छा, एक और एग्जांपल लेते हैं। रवि अब तक निकल चुका होता लेकिन मैंने उससे रिक्वेस्ट की कि वो थोड़ा और इंतजार करे। रवि अब तक निकल चुका होता, निकलने के काम को कर चुका होता। Ravi would have left by now, Ravi अब तक निकल चुका होता, लेकिन बट मैंने उससे रिक्वेस्ट की कि वो थोड़ा और इंतजार करे, but I requested him to wait for a little more. मुझे लगता है कि कॉन्सेप्ट को समझने के लिए इतना काफी है। अब हम आगे मूव करते हैं। वुड हैव टू और वुड हैव हैड टू में बहुत सिमिलैरिटी है, एक जगह तो ये बिल्कुल सेम है। सेंटेंस में आ जाए कि किसी काम को करना पड़ता, जैसे मुझे ऑफिस जाना पड़ता, उसे आपके घर आना पड़ता, हमें एक दूसरे से मिलना पड़ता, बात करनी पड़ती, करना पड़ता या करना पड़ जाता, हमें एक दूसरे से बात करनी पड़ जाती, हमें आज ऑफिस जाना पड़ जाता, तो करना पड़ जाता या करना पड़ता।
इन सेंटेंसेस के लिए आप वुड हैव टू या वुड हैव हैड टू दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल क्या हो सकता है? अगर आपने मेरी मदद न की होती तो मुझे आज ऑफिस जाना पड़ जाता, तो ऑफिस जाने के काम को करना पड़ जाता। आ गया ना सेंस? तो would have to, would have had to दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। अगर आपने मेरी मदद ना की होती, पहले इसको बना लेते हैं, if you had not helped me, अगर आपने मेरी मदद ना की होती मुझे आज ऑफिस जाना पड़ जाता। I would have to go to the office today. In sentences में आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि टू के बाद तो हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो वुड हैव टू करना पड़ जाता किसी काम को, किस काम को, जिस काम को उसकी फर्स्ट फॉर्म, जाना पड़ जाता तो उसकी फर्स्ट फॉर्म। और वुड हैव टू की जगह पे वुड हैव हैड टू का भी यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर would have, would have to की जगह पे would have had to. If you had not helped me I would have to go to the office today, या फिर if you had not helped me I would have had to go to the office today. Practice का खेल है, जैसे जैसे प्रैक्टिस होती है फ्लुएंसी आ जाती है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। शुक्र है कि सरकार ने पॉलिसी बदल दी, वरना, अ, ये सारा माल आज ही बेचना पड़ जाता। तो बेचने के काम को करना पड़ जाता। शुक्र है सरकार ने पॉलिसी बदल दी, thank God the government change the policy. शुक्र है सरकार ने पॉलिसी बदल दी, वरना मुझे सारा माल आज ही बेचना पड़ जाता। वरना के लिए अदरवाइज या फिर और एल्स, इन दोनों में से किसी भी कंजंक्शन का यूज किया जा सकता है। तो अदरवाइज की जगह पे मैं कह सकता हूं और एल्स, वरना, ठीक है, वरना मुझे सारा माल आज ही बेचना पड़ जाता। I would have to sell all the material today itself. I would have to sell all the material today itself. और जैसा मैंने आपको बताया, वुड हैव टू की जगह पे वुड हैव हैड टू का भी यूज कर सकते हैं। I would have had to sell, I would have had to sell all the material today itself. तो इस तरह से सेंटेंस बनता है, ठीक है। अब बात करते हैं करना पड़ता होगा और करना पड़ा होगा। करना पड़ता होगा जब ऐसा सेंटेंस आएगा तो वुड हैव टू, और करना पड़ा होगा जब ऐसा सेंटेंस आएगा तो वुड हैव हैड टू। अच्छा, ज-, किस तरह के सेंटेंस होते हैं? जैसे मैं आपसे कहूं कि आजकल आपको स्कूल रोज जाना पड़ता होगा, जाने के काम को करना पड़ता होगा।
तो प्रेजेंट की बात हो रही है। और अगर मैं ऐसा कहूँ कि लास्ट ईयर आपके प्रिंसिपल बहुत स्ट्रिक्ट थे, तो पिछले साल आपको रोज स्कूल जाना पड़ा होगा। तो जब पास्ट में किसी काम को करना पड़ा होगा, ऐसे में वुड हैव हैड टू, और जब प्रेजेंट में, आज वर्तमान स्थिति में आपको किसी काम को करना पड़ता होगा, ऐसे में वुड हैव टू। तो एग्जाम्पल लेते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल लेते हैं करना पड़ता होगा। आजकल आपको रोज स्कूल जाना पड़ता होगा। आजकल these days you would have to go to school every day. इसी तरह से आप लेते हैं करना पड़ा होगा। पिछले साल आपको रोज स्कूल जाना पड़ा होगा। पिछले साल last year you would have had to go to school every day. एक और एग्जाम्पल लेते हैं, उसे रोज 500 रुपए खर्च करने पड़ते होंगे। तो खर्च करना एक काम है, खर्च करना पड़ता होगा। उसे रोज 500 रुपए खर्च करने पड़ते होंगे। He would have to spend 500 rupees every day. कल आपको फाइन भरना पड़ा होगा। मान लीजिए ओवर स्पीडिंग कर रहे थे आप, बाइक की पुलिस वालों ने चालान काट दिया, आपको कल फाइन भरना पड़ा होगा, तो भरने के काम को करना पड़ा होगा। You would have had to pay the fine. You would have had to pay the fine yesterday. अब अगर हम देखें कि हमने क्या-क्या सीखा, तो एक बार मैं सभी को वुड के सारे कॉन्सेप्ट एक ही स्लाइड पे ले आता हूं। ये सब आपने देखा, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ताकि जब आप सेंटेंस बनाएं तो आपके लिए आसानी रहे, आप इसको देख करके थोड़ा हेल्प ले सकते हैं। Modal verbs in English में अब हम आ गए हैं बी वर्ब्स पे। Be verbs plus to. Be verbs कौन सी होती हैं आपको पता है, is am are plus to, was were के साथ टू, और हैव वर्ब्स के साथ टू, हैज have had के साथ टू, हैविंग के साथ टू, will have के साथ टू। जब भी आपको किसी सेंटेंस में ये कहना है कि सब्जेक्ट को किसी काम को करना है, जैसे उसे खेलना है, मुझे जाना है, हमें पढ़ना है, उसे रोना है, नाचना है, गाना है, आना है, जाना है, यानी सब्जेक्ट को किसी न किसी काम को करना है, करना है, ऐसे में आपके सामने दो विकल्प हैं। या तो सेंटेंस में इज एम आर के साथ टू लग के आएगा और उसके बाद आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उस क्रिया की जिसकी बात हो रही है। जैसे खेलना है तो खेलने के लिए प्ले, या फिर आप हैज हैव के साथ टू का यूज कर सकते हैं। अभी सेंटेंस में आपको पता लगेगा। ये बहुत ही सिंपल है, लेकिन जब इनके नेगेटिव बनते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, इसलिए ध्यान से आपको समझना तो पड़ेगा। जब भी किसी सेंटेंस में हो कि करना पड़ता है, उसे खेलना पड़ता है, जाना पड़ता है, आना पड़ता है, नाचना पड़ता है, रोना पड़ता है, सोना पड़ता है, ऐसे में आपके सामने केवल एक ही विकल्प है, हैज हैव के साथ में टू का यूज।
जब सब्जेक्ट को किसी काम को करना था, ऐसे में वॉज वर के साथ टू लगा सकते हैं या फिर हैड के साथ टू का यूज करके सेंटेंस को बना सकते हैं। जब भी आपको सेंटेंस में कहना हो कि किसी काम को करना पड़ता था, जैसे उन दिनों मुझे स्कूल जाना पड़ता था, तो जाने के काम को करना पड़ता था, ऐसे में हैड टू। किसी काम को करना पड़ा, ऐसे में भी हैड टू। तो आप देख रहे हैं हैड टू के तीन अलग अलग सेंस निकलते हैं। हैज या हैव के साथ टू के दो अलग अलग सेंस निकलते हैं। इज एम आर के साथ में हैविंग टू, करना पड़ रहा है, मुझे खेलना पड़ रहा है, मुझे आजकल स्कूल जाना पड़ रहा है, ऐसे केस में इस तरह से फॉर्मेशन बनेगा। और विल हैव टू का यूज जब भी आपको किसी काम को करना होगा या करना पड़ेगा, तो इसे आपको ढंग से याद करना है, समझना है और हो सके तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर मैं एग्जाम्पल्स की बात करूं तो बहुत ही सिंपल है। मान लीजिए मुझे कहना है कि मुझे खेलना है, खेलना है तो I am to play, I am to play. और जैसा मैंने आपको बताया कि मुझे खेलना है, इसके लिए मैं हैज या हैव का भी यूज कर सकता हूं, तो आई के साथ मैं क्या यूज करूंगा, have. I have to play. उसे खेलना है, कोई लड़का है उसे खेलना है, तो ही, ही के साथ मैं क्या यूज करूंगा, he is, he is to play. और अगर मैं चाहूं तो मैं हैज या हैव का भी यूज कर सकता हूं, उसके साथ टू लगा के भी बना सकता हूं। उसे खेलना है, ही हैज टू प्ले। तो इस तरह से सेंटेंसेस को आप समझते हुए बना सकते हैं, बहुत डिफिकल्ट नहीं है। मान लीजिए आपको कहना है कि मुझे आज ही फैसला करना पड़ेगा, बताइए कौन सा लगेगा, किसका यूज करेंगे आप? मुझे आज ही फैसला करना पड़ेगा, करना पड़ेगा या करना होगा, मैं किसी भी तरह से सेंटेंस को बोलूं बात एक ही है। मुझे आज ही फैसला करना होगा या आज ही फैसला करना पड़ेगा, आई विल हैव टू, और टू के बाद तो वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म होती है इन सभी जगहों पे। फैसला करने को डिसाइड कहते हैं। I will have to decide आज ही, today itself. I will have to decide today itself, है ना सिंपल। अच्छा, अगर मैं कहूं कि उसे मेरे घर आना पड़ा, उसे मेरे घर आना पड़ा, आने के काम को करना पड़ा, had to, he had to come to my home, he had to come to my home. मेरे भाई को रोज ऑफिस जाना पड़ता था, सोचिए किसके साथ बनेगा, जाना पड़ता था यानी जाने के काम को करना पड़ता था, हैड टू के साथ बनेगा। सब्जेक्ट कौन है, मेरा भाई, my brother had to, to के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया की फर्स्ट फॉर्म, क्रिया क्या है, जाना, जाने को गो कहते हैं। My brother had to go, कहां जाना पड़ता था, office, to the office, rose every day.
हमें सोचना था और फिर बोलना था। हमने गलती कर दी, हमें सोचना था फिर बोलना था। तो सोचना था, सोचने के काम को करना था, या तो इसके साथ में या इसके साथ में। तो हमें सोचना था, सोचने को थिंक कहते हैं। वी वी के साथ तो वर लगता है, वी वर टू थिंक या फिर वी हैड टू थिंक। हमें सोचना था, हमें सोचना था और फिर बोलना था। We were to think and then talk, या फिर वर टू की जगह पे हम यूज कर सकते हैं had to. We had to think and then talk, और तब बोलना था। बोलने के लिए टॉक भी कह सकते हैं या फिर हम स्पीक भी कह सकते हैं। वैसे यहां पर स्पीक कहना ज्यादा बेहतर रहेगा। We were to think and then speak या we had to think and then speak. उसे आजकल स्कूल जाना पड़ रहा है, क्योंकि स्कूल रोज खुल रहा है, उसे आजकल स्कूल जाना पड़ रहा है, तो किसी काम को करना पड़ रहा है उसे। वो कोई लड़का है, ही, ही इज हैविंग टू, और टू के बाद क्रिया क्या है, जाना। He is having to go to school these days. हमें ये काम करना पड़ रहा है, हमें करना पड़ रहा है। We, we are having to do this work, we are having to do this work. तो ये सेंटेंसेस तो हमें बहुत ही इजी लगे क्योंकि हमें सिर्फ पहचानना था कि किस तरह का सेंटेंस है और उसके हिसाब से ही जो भी फॉर्मेशन हमें यूज करना था हमने यूज कर लिया। लेकिन जब इन सेंटेंसेस के नेगेटिव बनते हैं तो थोड़ा सा चीजें बदल जाती हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं कि देखिए, इज एम आर का कोई भी सेंटेंस होता है, जब इसका नेगेटिव बनता है तो आपको सिर्फ नॉट का यूज कर लेना होता है। इज नॉट, एम नॉट या आर नॉट, उसके बाद टू आएगा, ठीक है। तो इज के बाद एम के बाद आर के बाद तो नॉट लग जाता है। इसी तरह से वॉज वर के बाद भी नॉट लग जाता है नेगेटिव सेंटेंस में। और यहां पर भी इज एम आर के बाद नॉट लग जाएगा इस जगह पे, है ना। Is having to, is not having to. जैसे मैंने कहा we are having to do this work, हमें ये काम करना पड़ रहा है, we are having to do this work. अगर होता कि हमें ये काम नहीं करना पड़ रहा है, we are not having to do this work. Are के बाद यहां पर क्या लग जाता फिर, नॉट। तो ये तो है बहुत ही सिंपल। अच्छा, विल हैव टू, इसका नेगेटिव अगर बनेगा तो विल के तुरंत बाद नॉट का यूज हो जाएगा, विल नॉट हैव टू। लेकिन हैज हैव ये वाला जो फॉर्मेशन है और ये वाला जो फॉर्मेशन है, इनके नेगेटिव थोड़ा सा डिफरेंट वे में बनते हैं, वो हम देख लेते हैं क्योंकि इसमें आपको कंफ्यूजन हो सकता है। हमने ये देखा कि जब भी किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट को किसी काम को करना है, ऐसे में हैज या हैव के साथ टू का यूज करना होता है। लेकिन जब इन सेंटेंसेस के नेगेटिव बनते हैं तो दो तरीके हैं। अगर उस सेंटेंस में हैज का यूज करना पड़ रहा है सब्जेक्ट के हिसाब से, तो नेगेटिव सेंटेंस में हैज के साथ में लगा देना है नॉट. एक तरीका ये हो सकता है नेगेटिव बनाने का, लेकिन एक दूसरा तरीका हो सकता है डज नॉट हैव. ये बिल्कुल वही तरीका है जो हमने सिंपल सेंटेंसेस में भी पढ़ा था जब भी हम हैज का नेगेटिव बनाते थे। ये याद रखना है आपको। और यहां पर हैज नहीं, ये क्या है, हैव, डज नॉट हैव. और जब हम हैव का नेगेटिव बनाते हैं सेंटेंस में, तो या तो सिंपली उसके साथ नॉट लगा सकते हैं, जैसा कि हम प्रेजेंट के परफेक्ट टेंस में भी करते हैं, हैज के साथ नॉट, हैव के साथ नॉट, या फिर डू नॉट हैव. और इसी तरह से करना था, करना पड़ता था या करना पड़ा, इनके लिए हमने यूज किया हैड टू का। इनके नेगेटिव, इसका नेगेटिव भी दो तरीके से बनेगा, या तो हैड के साथ सिंपली आप नॉट लगा दें, या फिर डिड, डिड नॉट हैव, जैसा कि हम पास्ट की सिंपल सेंटेंसेस पास्ट की कैटेगरी टू में करते थे। मान लीजिए मुझे कहना है कि उसे रात का खाना बनाना पड़ता है, मान लीजिए ये सेंटेंस है, उसे रात का खाना बनाना पड़ता है, तो किसी काम को करना पड़ता है। ही, क्या कहूंगा मैं, he has to cook dinner, he has to cook dinner. Negative बनाना है तो मैं क्या करूंगा, हैज के तुरंत बाद या तो मैं नॉट लगा दूंगा, he has not to cook dinner. तो पहले हम इसके साथ ही चलते हैं, he has not to cook dinner. अब अगर इस सेंटेंस का इंटेरोगेटिव बनाऊं, क्या उसे रात का खाना बनाना पड़ता है, क्या से शुरुआत कर दूं, तो ऐसे में हैज को उठा के शुरुआत में has he to cook dinner. और अगर मैं कहूं कि क्या उसे रात का खाना नहीं बनाना पड़ता है, हैज ही नॉट, नॉट हमेशा सब्जेक्ट के तुरंत बाद आता है ना नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में, तो क्या उसे रात का खाना नहीं बनाना पड़ता है, has he not to cook dinner, ये तरीका है। ठीक है, उसे रात का खाना क्यों नहीं बनाना पड़ता, क्यों बोल दिया तो हैज से पहले क्या आ जाएगा, why, why has he not to cook dinner. उसे रात का खाना कब बनाना पड़ता है, कब के लिए व्हेन. उसे रात का खाना किसके साथ बनाना पड़ता है, तो किसके साथ के लिए with whom, with whom has he to cook dinner.
इस तरह से अगर सेंटेंस में नेगेशन भी है, नेगेटिव भी है तो नॉट का यूज करेंगे, नहीं है तो नहीं करेंगे। तो एक तरीका तो हो गया इस तरह से जो मैंने कहा आपसे, और दूसरा तरीका डज नॉट हैव के साथ लेते हैं। उसे रात का खाना बनाना पड़ता है, इस बात को तो मैं वैसे ही बोलूंगा he has to cook dinner, लेकिन अब जब मैं इस सेंटेंस को नेगेटिव करूंगा तो मुझे यूज करना है डज नॉट हैव। मैं ऐसे भी कर सकता हूं, ऐसे भी कर सकता हूं, और मैं आपको बता दूं ये तरीका ज्यादा यूज होता है, does not have, do not have या डिड नॉट हैव। तो इस सेंटेंस का नेगेटिव, उसे रात का खाना नहीं बनाना पड़ता है, he does not have to cook dinner. और अगर आपको याद हो तो सिंपल सेंटेंसेस प्रेजेंट में या पास्ट में जो सेकंड कैटेगरी के सेंटेंस हमने बनाए थे, जब आप नेगेटिव सेंटेंस ऐसे बनाते हैं तो इंटरोगेटिव कैसे बनाएंगे आप? क्या उसे रात का खाना बनाना पड़ता है? तो क्या कहते हैं, तो शुरुआत होती है डज से। ऐसे सेंटेंसेस में डज से शुरुआत होती है, फिर सब्जेक्ट और उसके बाद हैव आता है। Does he have to cook dinner? उसे रात का खाना क्यों बनाना पड़ता है? अब क्यों के लिए फिर डज से पहले क्या यूज कर लेंगे, why. Why does he have to cook dinner? देखिए ये तरीका, पिछली बार क्या तरीका था, why has he to cook dinner, why has he to cook dinner, लेकिन ये तरीका क्या है, why does he have to cook dinner. तो ये तरीका ज्यादा यूज होता है इंग्लिश कॉन्वर्सेशंस में, ठीक है। Why does he have to cook dinner, और क्या उसे रात का खाना नहीं बनाना पड़ता, यानी क्वेश्चन भी और नेगेटिव भी, तो ही के तुरंत बाद नॉट लग जाएगा। Does he not have to cook dinner. तो ये आपके लिए थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो गया ना कि जैसे इज के साथ नॉट, एम के साथ नॉट, आर के साथ, उनके साथ तो आप सिंपली नॉट लगा देते हो। जैसे मुझे जाना है, आई एम टू गो, अगर आपने कहा, जैसा मैंने आपको पिछली स्क्रीन में बताया, नॉट लगाना है आपको कि मुझे नहीं जाना है, I am not to go. क्या मुझे जाना है, क्या के लिए एम को शुरुआत में ले आओ, एम आई टू गो, क्या मुझे जाना है, एम आई टू गो। क्या मुझे नहीं जाना है, am I not to go, यहां पर नॉट लग गया। मुझे क्यों नहीं जाना है तो वाई लगा दिया, why am I not to go, है ना। तो वहां तो सिंपल है, लेकिन सिर्फ हैज हैव के साथ टू और हैड के साथ टू, इसमें ही थोड़ा सा ट्रिकी है कि आपको ये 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 दोनों तरीके से आप सेंटेंस को बना सकते हैं, पर ये ज्यादा बेहतर तरीका है। अब इसका भी यूज एक बार देख लेते हैं, तो ये शायद थोड़ा सा और आपकी एक्सरसाइज हो जाएगी। सेंटेंस लेता हूं, रवि को मुंबई जाना पड़ता था, पड़ता था, Ravi had to go to Mumbai. Positive sentence तो बिल्कुल ऐसे ही बनना है। अब अगर इसका नेगेटिव मुझे बनाना हो कि रवि को मुंबई नहीं जाना पड़ता था, तो हैड के बाद तुरंत नॉट का यूज कर लूं। एक तरीका तो यह है, Ravi had not to go to Mumbai.
लेकिन इसका जो दूसरा तरीका, एक तरीका तो ये हो गया, दूसरा तरीका नेगेटिव को बनाने का क्या रहेगा? ये वाला, Ravi did not have to go to Mumbai. और आप इस बात को ऑलरेडी जानते हैं, सब्जेक्ट चाहे थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, प्लूरल हो, जो भी सब्जेक्ट हो, हमेशा did not have का ही यूज करते रहना है आपको। करना था, करना पड़ता था, करना पड़ा का जो नेगेटिव है, नहीं करना था, नहीं करना पड़ता था, नहीं करना पड़ा, इनके लिए, ठीक है। और यहाँ पर डज या डू का यूज आप ऑलरेडी जानते हो क्यों किया जाता है। डज का या हैज का यूज कब करते हैं? जब सब्जेक्ट होता है थर्ड पर्सन सिंगुलर। और बाकी थर्ड पर्सन सिंगुलर के अलावा कोई भी सब्जेक्ट हो, आप हमेशा हैव का यूज करते हैं या फिर सेंटेंस में अगर डू लाना है तो डू का यूज करते हैं। तो इस सेंटेंस को बनाने का एक तरीका did not have के साथ क्या हो सकता है? Ravi did not have to go to Mumbai. और जब हम लिखते हैं या बोलते हैं तो हम लिखते हैं डिंट, डिंट या डिडंट, तो बोलते भी ऐसे ही हैं, Ravi didn't have to go to Mumbai, Ravi didn't have to go to Mumbai. और अगर मुझे कहना है क्या रवि को मुंबई जाना पड़ता था, हैड को शुरुआत में, had Ravi to go to Mumbai, not नहीं आएगा क्योंकि मैंने क्या कहा, क्या रवि को मुंबई जाना पड़ता था, तो interrogative sentence, had Ravi to go to Mumbai. और अगर मैं दूसरे वाले तरीके से सेंटेंस को बनाऊं इसके साथ में, तो डिड को शुरुआत में यूज करूंगा, did Ravi have to go to Mumbai, did Ravi have to go to Mumbai. तो मुझे नहीं लगता कि ये कुछ टफ है, चीजें बहुत ही आसान हैं। अगर ये नेगेटिव इंटेरोगेटिव हो तो रवि के तुरंत बाद यहाँ पर नॉट का यूज हो जाएगा। Had Ravi not to go to Mumbai, क्या रवि को मुंबई नहीं जाना पड़ता था? या फिर did Ravi not, यहाँ पर नॉट आ जाएगा, did Ravi not have to go to Mumbai, क्या रवि को मुंबई नहीं जाना पड़ता था? अच्छा, अगर मैं एक सेंटेंस इंडिपेंडेंटली एक सेंटेंस देता हूं, हमें उसके साथ क्यों खेलना पड़ा, तो आपको ये समझ में आ गया कि हैड टू का फॉर्मेशन है। हमें उसके साथ क्यों खेलना पड़ा, क्यों बोल दिया, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, वाई का यूज होगा डब्ल्यू एच फैमिली मेंबर की तरह, तो आप सबसे पहले वाई का यूज करेंगे, वाई, वाई के बाद उस सेंटेंस की जो भी ऑक्सिलरी वर्ब है उसका यूज होगा, why had, और किसे, हमें, तो सब्जेक्ट है हम, हम के लिए वी, why had we, और आप ये जानते हैं कि हैड टू का फॉर्मेशन है, जो टू है ये सब्जेक्ट के तुरंत बाद आएगा, वी के तुरंत बाद। Why had we to play उसके साथ, with him, why had we to play with him. एक तरीका तो ये हो सकता है। अगर हम दूसरे तरीके के हिसाब से चलें तो ऐसे केस में हमें ऑक्सिलरी वर्ब जो कि सब्जेक्ट से पहले आएगी वो हैड नहीं, क्या यूज करनी पड़ेगी, डिड। लेकिन ऐसे में फिर हैव का यूज सब्जेक्ट के तुरंत बाद करना ही होगा। तो why did we, why did we have to play with him, why did we have to play with him, हमें उसके साथ क्यों खेलना पड़ा।
तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल है। मेन चीज बस यही आपको याद रखनी है। बहुत से स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है इस तरह के सेंटेंसेस में कि नेगेटिव कैसे बनाएं। तो नेगेटिव का मैंने आपको बता दिया, हैज have plus two या हैड टू वाले जो फॉर्मेशन है उसमें नेगेटिव बनाने के आपके सामने दो दो तरीके हैं। अब हम आ चुके हैं has to have, have to have और हैड टू हैव पे। जब भी किसी सेंटेंस में आता है पास होना चाहिए, जैसे मेरे पास पेन होना चाहिए, उसके पास लैपटॉप होना चाहिए, आपके पास किताबें होनी चाहिए, आपके पास अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए इंग्लिश में कॉल सेंटर्स में अप्लाई करने के लिए, तो किसी न किसी के पास कुछ होना चाहिए। इस तरह के सेंटेंसेस को हम ऑलरेडी Cover कर चुके हैं और हमने देखा था शुड हैव के साथ हम इन्हें बनाते हैं। ठीक उसी तरह से जैसे इन सेंटेंसेस को आप शुड हैव के साथ बनाते हैं पास होना चाहिए के लिए, उसी तरह से आप हैज टू हैव या हैव टू हैव के साथ बना सकते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि जब आप शुड हैव के साथ बनाते हैं तो आप ये नहीं देखते कि सब्जेक्ट क्या है, चाहे वो थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, चाहे कोई प्लूरल सब्जेक्ट हो, कुछ भी हो, आप शुड हैव का यूज कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपको कहना है कि आ, उसके पास पेन होना चाहिए, तो आप कह देते हैं he should have a pen, या मेरे पास पेन होना चाहिए तो कह सकते हैं I should have a pen. इन दोनों सेंटेंसेस में आपने देखा यहां पर ये सब्जेक्ट है थर्ड पर्सन सिंगुलर, जबकि ये सब्जेक्ट है फर्स्ट पर्सन सिंगुलर। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के अलावा जो भी सब्जेक्ट हो, चाहे आई हो या फिर आपके पास पेन होना चाहिए, you should have a pen, subject कोई भी हो, हम शुड हैव का यूज कर लेते हैं पास होना चाहिए के लिए। ये बात ऑलरेडी हम शुड के कॉन्सेप्ट में समझ चुके हैं, लेकिन यहां पर थोड़ा सा अलग हो जाता है। जब सब्जेक्ट हो थर्ड पर्सन सिंगुलर, ऐसे में यूज करेंगे हैज टू हैव। हैज का यूज तो करते ही थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ में, ठीक है, और उसके अलावा कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे आई, यू, वी, दे, कोई भी प्लूरल नाउन हो, ऐसे में आपको यूज करना होता है have to have, same sense के लिए। यानी कि सेंटेंस को आप शुड हैव के साथ भी बना सकते हैं और हैज टू हैव या हैव टू हैव के साथ भी बना सकते हैं। तो अगर मुझे कहना है उसके पास पेन होना चाहिए, तो मैं ऐसे भी कह सकता हूं he should have a pen, या फिर मैं कह सकता हूं he has to have a pen. तो यहां पर मैं कह सकता हूं हैज टू हैव। लेकिन जब मेरा सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर के अलावा है, जैसे आई, यू, वी, दे या कोई भी प्लूरल नाउन, प्रोनाउन, ऐसे में अगर मैं सेंटेंस को शुड हैव के साथ बनाना चाहता हूं तो बना सकता हूं, लेकिन अगर इसके साथ, इस फॉर्मेशन के साथ मुझे बनाना है तो मैं यूज करूंगा हैव टू हैव। तो शुड हैव की जगह पे मैं क्या कहूंगा, have to have. I have to have a pen.
इसी तरह से यहाँ पर भी आपके पास पेन होना चाहिए, you have to have a pen. तो ये टॉपिक बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। और मैं आपको बता दूँ, जब आप इसके नेगेटिव बनाते हैं, जैसे आपके पास पेन नहीं होना चाहिए, ऐसे में जनरली इस फॉर्मेशन में आप बनाते ही नहीं हैं। आप कैसे बनाएँगे? He should not have a pen, I should not have a pen. आपके पास पेन नहीं होना चाहिए, you should not have a pen. तो जब आपको नेगेटिव बनाना है तो आप इस फॉर्मेशन का यूज ना के बराबर देखेंगे, करें ही नहीं। और जब आपको पॉजिटिव सेंटेंस बनाना है जहाँ पर नॉट का यूज नहीं हो रहा है, ऐसे में आप शुड हैव के अलावा हैज टू हैव या फिर हैव टू हैव का यूज कर सकते हैं। और पास्ट की जब बात करें, पास्ट पास होना चाहिए था, इसके लिए हमने शुड के कॉन्सेप्ट में क्या देखा था? शुड हैव हैड। मान लीजिए मुझे कहना है कि उसके पास एक अच्छी जॉब होनी चाहिए थी, he should have had a good job. ठीक इसी तरह से यहाँ पर शुड हैव हैड की जगह पर मैं यूज कर सकता हूँ हैड टू हैव। बस इतना सा ये टॉपिक है। तो जब भी कभी किसी सेंटेंस में पास होना चाहिए या पास होना चाहिए था आपको कहना है, आपके पास वो विकल्प तो है ही है जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं, ठीक उसी तरह से आपके पास ये विकल्प भी है। कुछ और एग्जाम्पल्स की अगर मैं बात करूँ, मान लीजिए मैं आपसे कहूँ कि हमारे पास कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए उस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए। तो हमारे पास होना चाहिए, हमारे के लिए मैं क्या कहूँगा, वी सब्जेक्ट हूँ, सब्जेक्ट है हम, वी के साथ में मैं लगा देता हूँ शुड हैव, क्योंकि हमारे पास होना चाहिए। We should have at least two years experience to apply for a job in that company. इस बात को पहले मैं लिख देता हूँ, वी शुड हैव, हमारे पास होना चाहिए कम से कम एटलीस्ट टू इयर्स एक्सपीरियंस, दो साल का एक्सपीरियंस टू अप्लाई, अप्लाई करने के लिए जॉब के लिए इन दैट कंपनी, उस कंपनी में, उस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए हमारे पास कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। पास होना चाहिए आ गया तो मैंने शुड हैव का यूज कर लिया। अब अगर मैं चाहूँ तो इस शुड हैव की जगह पे मैं we have to have, we have to have at least two years experience to apply for a job in that company. तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कुछ भी डिफिकल्ट है। मान लीजिए मैं कहूँ कि उसके पास कुछ नहीं था, उसके पास कम से कम कुछ तो होना चाहिए था, उसके पास कुछ नहीं था, ही हैड नथिंग। ये बात तो सिंपल है, ही हैड नथिंग। उसके पास कम से कम कुछ तो होना चाहिए था, तब तो मैं उसकी बात सुनता, उसके पास कुछ था ही नहीं बोलने के लिए, तो उसके पास बोलने के लिए कुछ तो होना चाहिए था। मान लीजिए ऐसा सेंटेंस बोलना पड़ा तो ही, एक तरीका तो should have had, he should have had at least something to speak.
ठीक है, तो शुड हैव हैड की जगह पे जो हम ऑलरेडी पहले भी पढ़ चुके हैं, शुड हैव हैड पास होना चाहिए था की जगह पे मैं क्या कह सकता हूँ, had to have. He had to have, उसके पास होना चाहिए था एटलीस्ट समथिंग, कम से कम कुछ तो बोलने के लिए, टू स्पीक। अच्छा, आप में से कितने ये जानते हैं कि चाहिए जब किसी सेंटेंस में आता है चाहिए, तो चाहिए के लिए हम शुड का भी यूज करते हैं, मस्ट का भी यूज करते हैं और मॉडल वर्ब ऑट का भी यूज करते हैं, और ऑट के बाद हमेशा टू का यूज किया जाता है। सिंपल। मान लीजिए कोई सेंटेंस है, उसे वहाँ जाना चाहिए, ही शुड गो देयर, या फिर ही मस्ट गो देयर, या फिर he ought to go there. तीनों ही तरीकों से इस सेंटेंस को अगर हम बनाएँ तो कुछ भी गलत नहीं है। ये बात सही है कि थोड़ा सा फर्क हो जाता है शुड, मस्ट या ऑट में। फर्क ये हो जाता है कि मस्ट का यूज आप जनरली तब करते हैं जब कोई काम बहुत ज़रूरी है, जैसे आपको वहाँ ज़रूर जाना चाहिए, ये वाला सेंस आ जाए। और ऑट का यूज आप तब करते हैं जब कोई आइडियल कंडीशन हो, चाहिए तो हम कह रहे हैं, लेकिन आइडियल कंडीशन, बिल्कुल आदर्श सिचुएशन में। आइडियल कंडीशन का मतलब क्या है? जैसे मान लीजिए मैं आपसे कहूं कि हर किसी को सच बोलना चाहिए, तो ये बात सही है, हर किसी को सच ही बोलना चाहिए, लेकिन बोलता नहीं है वो एक अलग मैटर है, लेकिन हर व्यक्ति को, हर किसी को सच बोलना चाहिए, ये एक आइडियल बात है, एक आदर्श बात है ये। तो आइडियली यहाँ पर ऑट का यूज करना ज्यादा बेहतर है। हालाँकि ऐसा कोई इसका थंब रूल नहीं है, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं। मान लीजिए मैं कहता हूं he ought to go there, उसे वहाँ जाना चाहिए। मान लीजिए किसी के फादर हॉस्पिटल में एडमिट हैं, तो क्या उसका फर्ज नहीं है कि उसको वहाँ जाना चाहिए? बिल्कुल जाना चाहिए। तो ऐसे में ऑट टू गो कहना गलत तो नहीं है, सही है ये सेंटेंस। और अगर मैं कहूं कि आपको उसे वहाँ जरूर जाना चाहिए, मैंने कहा उसे वहाँ जाना चाहिए, उसके पापा हॉस्पिटल में है, उसे वहाँ जाना चाहिए, तो अंडरस्टूड है कि भले मैं नहीं कह रहा हूं कि जरूर जाना चाहिए, लेकिन फिर भी मतलब तो यही है कि जाना ही चाहिए। तो ऐसे में मस्ट का यूज भी गलत नहीं है, और केवल अगर मैं शुड का यूज कर लूं तो क्या गलत है, he should go there, simple. तो आइडली चाहिए के लिए आप किसी का भी यूज कर सकते हैं, ये बात अलग है कि सबसे ज्यादा यूज होता है शुड, और जब थोड़ा सा जरूरी हो ऐसे में मस्ट। तो जब हम कहते हैं कि हर किसी को सच बोलना चाहिए, तो ऐसे में everyone ought to speak the truth. वैसे मैं आपको बता रहा हूं कि आइडियल कंडीशन में ऑट टू का यूज करते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जब आप इंग्लिश बोलते हैं कॉन्वर्सेशंस में, ऑट टू का यूज बहुत कम आप देखते हैं, आप शुड का यूज कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और अगर आपको थोड़ा जरूरी लगता हो तो ठीक है, कर लीजिए मस्ट का यूज।
Everyone must speak the truth, बोलना ही चाहिए सच, ये जरूर बोलना चाहिए। तो Modal Verbs में आपने has to have, have to have इनका यूज देखा पास होना चाहिए के लिए, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम शुड हैव का यूज कर लेते हैं, और हैड टू हैव का यूज बिल्कुल वैसे जैसे शुड हैव हैड का यूज करते हैं, जो कि हमने शुड में सीखा था। और हमने ये भी देखा कि मस्ट का भी यूज कर सकते हैं और टू का भी यूज कर सकते हैं। थोड़ा ज्यादा जरूरी लगे तो मस्ट का यूज कर लीजिए, और अगर आइडियल कंडीशन वाली बात होती है तो ऑट टू का यूज कर लीजिए। हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, आप तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे ज्यादा यूज होता है शुड और मस्ट, ऑट टू का यूज बहुत ही लिमिटेड होता है, पर आपको पता होना चाहिए। अब हम जरा बात करते हैं शैल की। आप में से कितने लोग ये जानते हैं कि शैल का यूज अब मॉडल वर्ब की तरह होता है? चाहिए के सेंस में आप अक्सर देखेंगे, ऊ इस सेंस में भी देखेंगे। अभी मैं आपको एग्जांपल बताता हूं और किस तरह के सेंटेंसेस में, जनरली इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में। इंटेरोगेटिव मतलब प्रश्नवाचक, जहां पर कोई प्रश्न पूछा गया हो। जैसे मान लीजिए मुझे कहना है कि क्या मुझे वहां जाना चाहिए, इस बात को मैं शुड के साथ कैसे कह सकता हूं, शुड आई गो देयर। बिल्कुल उसी तरह से चाहिए के लिए इंटेरोगेटिव सेंटेंस है चूंकि ये, यहाँ पर शुड की जगह पे आप अक्सर शैल का यूज भी पाएंगे। शैल आई गो देयर, क्या मुझे वहां जाना चाहिए। क्या राहुल को मुझसे बात करनी चाहिए, क्या राहुल को मुझसे बात करनी चाहिए, should Rahul talk to me. यहां पर भी शुड की जगह पे आप कह सकते हैं shall Rahul talk to me, simple. तो शैल का use as a modal verb चाहिए के सेंस में एक तरीका ये है, और दूसरा ऊ वाली जो मैं बात कर रहा हूं, जैसे क्या मैं जाऊं, क्या मैं उसके साथ खेलूं, क्या मैं उसके साथ बात करूं, तो ये ऊ आ रहा है, इसलिए मैं कह रहा हूं कि ऊ वाले सेंटेंसेस में शैल का यूज। क्या मैं उससे बात करूं, इसके लिए shall I talk to him. क्या मैं शाम को आपको कॉल करूं, करूं, ऊ आ गया ना, shall I call you in the evening. हालांकि इन सेंटेंसेस में शैल की जगह पर आप डू का भी यूज कर सकते हैं, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। शैल की जगह पर ऊ वाले सेंटेंसेस में आप डू का भी यूज कर सकते हैं, इस बात को भी आपको नोट्स में अपने, अ, लिखना है। Do I talk to him या shall I talk to him, क्या मैं उससे बात करूं, यही सेंस निकलेगा। उसी तरह से यहां पर shall I call you in the evening, क्या मैं आपको शाम को कॉल करूं, या फिर do I call you in the evening, क्या मैं आपको शाम को कॉल करूं। मैं वहां क्यों ना जाऊं, मैं वहां क्यों ना जाऊं, क्यों के लिए वाई, उसके बाद मॉडल वर्ब आएगी जो भी ऑक्सिलरी वर्ब होती है, जैसे मैं शैल का यूज कर रहा हूं, वाई शैल आई, मैं वहां क्यों ना जाऊं, why shall I not go there. और जैसा मैंने आपको बताया शैल की जगह पे आप क्या कह सकते हैं, do, why do I not go there. मैं किस किस से मिलूं, मैं किस किस से मिलूं? कैसे बनाएंगे सोचिए सेंटेंस को। किस किस से, यानी कौन कौन हो वो जिनसे मैं मिलूं। Who all shall I meet. यहां पर भी आप शैल की जगह पे डू का यूज कर सकते हैं। Who all shall I meet या who all do I meet, और हु की जगह पे आप होम का भी यूज कर सकते हैं। तो इंग्लिश की एक खासियत है कि बहुत सारी चीज़ें होती है, एक ही सेंटेंस को बनाने के कई तरीके निकल जाते हैं। अब हम आ गए हैं सेमी modals पे। कौन से हैं सेमी modals? एक है डेयर और एक है नीड। और इसे सेमी modals क्यों कहते हैं? हमारा टॉपिक तो Modal Verbs है ना, Modal Verbs, लेकिन हम सेमी क्यों कहते हैं? क्योंकि कहीं पे डेयर और नीड का यूज एक मॉडल वर्ब की तरह होता है और कहीं पे इसका यूज होता है मेन वर्ब की तरह। मेन वर्ब का मतलब क्या होता है? मुख्य क्रिया। कैसे होता है आइए देख लेते हैं। जब भी किसी सेंटेंस में हिम्मत की बात हो, ऐसे में डेयर का यूज किया जा सकता है, और जब हम किसी सेंटेंस में जरूरत या आवश्यकता की बात करते हैं, ऐसे में नीड का यूज किया जा सकता है। ठीक है, अब डेयर और नीड का यूज आप दो तरीके से कर सकते हैं। अगर सेंटेंस को आप इस तरह से बनाएं कि डेयर और नीड को आप मेन वर्ब की तरह समझें, मुख्य क्रिया की तरह, ऐसे में डेयर और नीड के तुरंत बाद आपको टू का यूज करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप सेंटेंस को जब बनाएं, उसे डेयर और नीड को आप मॉडल वर्ब की तरह समझें, ऐसे में आपको टू का यूज नहीं करना पड़ेगा, इसीलिए क्रॉस लगाए। ठीक है, यानी कि डेयर के साथ अगर टू लिखा हुआ कहीं दिखे या नीड के साथ टू लिखा हुआ कहीं दिखे, तो समझ जाइए कि यहां पर डेयर और नीड का यूज एक मुख्य क्रिया की तरह हो रहा है, और अगर ना दिखे टू का यूज तो ऐसे में मॉडल वर्ब की तरह हो रहा है। ठीक है, अच्छा दूसरा पॉइंट, जब भी डेयर और नीड का यूज सेंटेंस में मेन वर्ब की तरह होगा, अभी आपको सब समझ में आ जाएगा, लेकिन थोड़ा सा पहले एक बार देख लीजिए बारीकियां। जब भी डेयर और नीड का यूज मेन वर्ब की तरह होगा तो प्रेजेंट टेंस में हो या पास्ट टेंस में हो या फ्यूचर टेंस में हो, जिस भी रूल के हिसाब से, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनेट का जो भी रूल होता है, प्रेजेंट परफेक्ट का जो रूल होता है, past indefinite, past perfect, future indefinite, future perfect, लेकिन नेवर इन कंटिन्यूअस टेंस, यानी कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि सेंटेंस कंटिन्यूअस टेंस में आप बनाएं। ये बात अभी आपको एग्जाम्पल्स में पता लगेगी। और जब भी डेयर और नीड का यूज मॉडल वर्ब की तरह होगा तो हमेशा वो बात प्रेजेंट में कही गई होगी, पास्ट और फ्यूचर में नहीं कह सकते आप। अगर पास्ट और फ्यूचर में सेंटेंस को बनाना है डेयर या नीड के साथ में, ऐसे में आपको इसे मेन वर्ब की तरह बनाना होगा और उसके तुरंत बाद टू का यूज भी करना होगा। ठीक है।
और मॉडल वर्ब की तरह इनका यूज केवल नेगेटिव सेंटेंस में, नेगेटिव, नेगेटिव सेंटेंस में या फिर इंटेरोगेटिव सेंटेंस में होता है, पॉजिटिव सेंटेंस में नहीं होता। पॉजिटिव सेंटेंस में आप केवल यहां पर बना सकते हैं टेंस की तरह, जैसे टेंस में बनते हैं। अब जरा सेंटेंसेस लेते हैं और समझते हैं इस बात को। मान लीजिए मैं एक सेंटेंस लेता हूं, वो वहां जाने की हिम्मत करता है, वो वहां जाने की हिम्मत करता है। तातिति आ रहा है, है, हूं, हूं। प्रेजेंट का कौन सा टेंस है? इनडेफिनेट टेंस है। कैसे इस सेंटेंस को बनाऊंगा? वो हिम्मत करता है, कौन करता है? वो ही। उसके बाद मेन वर्ब क्या है सेंटेंस की? डेयर, हिम्मत करना के लिए डेयर, ठीक है। थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के रूल के हिसाब से क्या लगेगा? एस। ही डेयर्स, वो हिम्मत करता है, और डेयर के बाद टू का यूज करना जरूरी है। ही डेयर्स टू, वहां जाने की, जाने को गो कहते हैं, गो देयर। अगर मुझे इस सेंटेंस का नेगेटिव बनाना है कि वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता है, ऐसे में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में आप जानते हैं he does not, does not आएगा नेगेटिव में, ही डज नॉट, वर्ब की first form dare to go there, वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता, he does not dare to go there. ये बातें आपको तब समझ में आ रही हैं जब आपने टेंस ऑलरेडी पढ़ लिया है। अगर आपने टेंस नहीं पढ़ा है तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। मान लीजिए इस सेंटेंस को इंटेरोगेटिव बना दूं, क्या वो वहां जाने की हिम्मत करता है, क्या से शुरुआत कर दूं, तो ऐसे में हम क्या करते हैं, डज को शुरुआत में ले आते हैं, does he dare to go there. और अगर मुझे कहना है कि क्या वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता, तो क्या से शुरुआत हो रही है और नहीं की भी बात हो रही है, तो नेगेटिव इंटेरोगेटिव है। ऐसे में डज ही और ही के तुरंत बाद नॉट लग जाता है, does he not dare to go there. अब आपने ये देख लिया, वो वहां जाने की हिम्मत करता है, वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता है, क्या वो वहां जाने की हिम्मत करता है, क्या वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता है। इस तरह से हमने सेंटेंस को बनाया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह से प्रेजेंट में, पास्ट में, फ्यूचर में सेंटेंसेस बनाए जा सकते हैं। लेकिन अगर इन्हीं सेंटेंसेस को इस तरह से बनाया जाए कि डेयर का यूज सेंटेंस में एक मॉडल वर्ब की तरह किया जाए, ऐसे में इसके तुरंत बाद टू का यूज नहीं किया जाता, जैसे कि हमने यहां पर किया। ठीक है, अब कैसे बनेगा? तो पहले पॉजिटिव सेंटेंस को देखते हैं कि वो वहां जाने की हिम्मत करता है। क्या इस सेंटेंस को मैं as a modal verb dare को लेके बना सकता हूं? नहीं बना सकता। क्यों नहीं बना सकता?
क्योंकि केवल नेगेटिव और इंटेरोगेटिव सेंटेंस ही बनाए जा सकते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस नहीं बनाए जा सकते। तो यहाँ पर मैं इस तरह से सेंटेंस मॉडल वर्ब की तरह डेयर को लेके नहीं बना सकता। लेकिन ये जो नेगेटिव सेंटेंस है, इसी सेंटेंस को इस तरह से मैं बना सकता हूं कि डेयर के बाद टू का यूज ना करना पड़े और वहां पर डेयर का use as a modal verb हो। नेगेटिव सेंटेंस में कैसे बनाऊंगा? ही, अब चूंकि डेयर का यूज एक मॉडल वर्ब की तरह हो रहा है, ऐसे में वहां पर एस ई एस टेंस के रूल नहीं लगते हैं, क्योंकि यहां पर टेंस की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं मॉडल वर्ब की। तो कैसे बनेगा? ही डेयर, एस नहीं लगेगा और इसके बाद टू भी नहीं लगेगा, सीधा गो there. चूंकि ये सेंटेंस नेगेटिव है तो एक चीज मिस हो गई, यहां पर नॉट का यूज किया जाएगा। तो एक ही सेंटेंस को वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता है, अगर इस सेंटेंस को आपको बोलना पड़े या कहीं पे लिखना पड़े तो या तो आप ऐसे लिख या बोल सकते हैं he does not dare to go there, वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता है, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं या बोल सकते हैं he dare not go there. देखिए यहां पर आपने टू का यूज नहीं किया और न ही टेंस के हिसाब से यहां पर एस ई एस का यूज किया। यही है इसकी खूबी भी और थोड़ा सा डिफिकल्ट इसीलिए इस टॉपिक को कहा जाता है। अच्छा, अब हम इस सेंटेंस को मॉडल वर्ब के साथ बनाते हैं। क्या वो वहां जाने की हिम्मत करता है? क्या से शुरुआत? आप जानते हैं कि कोई भी मॉडल वर्ब जैसे यहां पर होती, मान लीजिए शुड होता है तो शुड को शुरुआत में ले आते, वैसे ही डेयर को उठा के शुरुआत में ले आते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस में। डेयर, उसके बाद सब्जेक्ट, डेयर ही, उसके बाद go there, dare he go there. क्या वो वहां जाने की हिम्मत करता है? Dare he go there. तो क्या वो वहां जाने की हिम्मत करता है, इस बात को दो तरीके से बोल सकते हैं। Does he dare to go there, या तो ये तरीका, डेयर ही गो there, एक वो तरीका, जो तरीका जिसे अच्छा लगता है उस तरीके से सेंटेंस को बनाया जा सकता है। और अगर मुझे कहना है क्या वो वहां जाने की हिम्मत नहीं करता है, तो dare he not go there, यहां पर ही के तुरंत बाद, सब्जेक्ट के तुरंत बाद नॉट लग जाता है नेगेटिव इंटेरोगेटिव में, dare he not go there. अब अगर मुझे कहना है कि वो वहां जाने की हिम्मत क्यों करता है, क्यों करता है, तो क्यों के लिए मैं क्या करूंगा, या तो इससे पहले वाई लगा दूंगा, why, why does he dare to go there, ये सेंटेंस सही है। या फिर वो वहां जाने की हिम्मत क्यों करता है के लिए मैं यहां पर भी वाई लगा सकता हूं, यानी सेंटेंस को दो तरीके से बना सकता हूं। दूसरा तरीका यह है, why dare he go there, why dare he go there. और इसीलिए जब हम कहते हैं आपकी हिम्मत कैसे हुई, कैसे, कैसे के लिए हम क्या कहते हैं, how, how dare you, आपकी हिम्मत कैसे हुई।
How dare you. और अगर उसके बाद, उसके बाद मुझे कहना है आपकी यहाँ आने की हिम्मत कैसे हुई, how dare you, you के बाद क्या आ जाता है, सीधा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, टू का यूज तो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसे आप अपनी नोटबुक में नोट करेंगे, थोड़ा सा डिफिकल्ट आपको लगेगा लेकिन ध्यान से समझना है। और जैसा मैंने आपको बताया, अफर्मेटिव सेंटेंस Modal Verb के साथ में डेयर के साथ नहीं बनाया जा सकता, लेकिन नेगेटिव बनाया जा सकता है और इंटेरोगेटिव भी। अब आप अगर ये कहें कि सर ये तो नेगेटिव इंटेरोगेटिव है, देखिए मैंने कहा इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव मतलब इंटेरोगेटिव, चाहे वो नेगेटिव हो चाहे वो ना हो, ठीक है। अच्छा, कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं। पिछली स्लाइड में मैंने आपसे कहा वो वहाँ जाने की हिम्मत करता है, करता है बोला तो प्रेजेंट का इनडेफिनेट टेंस था। अब अगर मैं कहूँ वो वहाँ जाने की हिम्मत कर रहा है, तो कर रहा है तो आपके मन में आएगा ही इज, हिम्मत कर रहा है, हिम्मत करना को डेयर कहते हैं। He is daring, I N G लगा देंगे, he is daring to go there, dare के बाद टू लगेगा, ठीक है। लेकिन कमाल की बात यह है कि डेयर एक ऐसी क्रिया है, एक ऐसी मेन वर्ब है जिसके साथ कभी भी आईएनजी का यूज नहीं होता है। यानी कि अगर सेंटेंस आपको यह भी बोलना है कि वो वहाँ जाने की हिम्मत कर रहा है, तब भी आपको उस सेंटेंस को प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की तरह ही बनाना होता है, he dares to go there. ये इंग्लिश का एक इंटरेस्टिंग चीज है ये, और एक, एक कंफ्यूजन भी है, क्योंकि आपको लगेगा कि अगर ये सेंटेंस में देखूँ he dares to go there, तो मैं तो समझूँगा कि इसका मतलब है कि वो वहाँ जाने की हिम्मत करता है, जबकि मुझे कहना है कि वो वहाँ जाने की हिम्मत कर रहा है। लेकिन दोनों केसेस में वो वहाँ जाने की हिम्मत करता है या फिर वो वहाँ जाने की हिम्मत कर रहा है, इस वक्त कर रहा है, ऐसे में भी आपको कहना है he dares to go there. इसीलिए यहाँ पर लिखा गया है नेवर इन कंटिन्यूअस टेंस। कोई भी कंटिन्यूअस टेंस हो, चाहे present continuous, present perfect continuous, past continuous, past perfect continuous, future continuous, future perfect continuous में ये सेंटेंसेस कभी भी नहीं बनते हैं। हाँ, परफेक्ट में बन सकते हैं, जैसे वो उसने ये फैसला लेने की हिम्मत की है, हिम्मत की है, की है, ली है, दी है, यानी कि वो हिम्मत कर चुका है। ऐसे में मैं कह सकता हूँ he has dared to take this decision. He has dared, वो हिम्मत कर चुका है, यानी उसने हिम्मत की है। डेयर की थर्ड फॉर्म लगा दी क्योंकि मेन वर्ब है, ऑब्वियस सी बात है, इसकी तीन फॉर्म्स होती हैं। कौन सी होती हैं? Dare, dared, dared. Second form भी डेयर्ड, थर्ड फॉर्म भी dared. He has dared to take this decision. Negative बनाएँगे तो simple, he has not dared to take this decision.
अगर इंटेरोगेटिव बना दें, क्या उसने ये डिसीजन लेने की हिम्मत की है, तो हैज शुरुआत में आ जाएगा, हैज ही हो जाएगा। और अगर नेगेटिव इंटेरोगेटिव बना दें तो हैज ही नॉट, क्या उसने ये डिसीजन लेने की हिम्मत नहीं की है, has he not dare to take this decision. अब इंटरेस्टिंग बात एक और, अब आप ये सोचेंगे कि सर ठीक है ये प्रेजेंट टेंस में है सेंटेंस, प्रेजेंट परफेक्ट में है, और आपने बताया कि ये टेंस भी प्रेजेंट में आप डेयर का यूज एक मॉडल वर्ब की तरह भी कर सकते हैं और उसके आगे टू का यूज नहीं करेंगे। तो इस सेंटेंस को यहां पर आप कैसे बनाएंगे मॉडल वर्ब की तरह, तो मैं आपको बता दूं कि जब परफेक्ट की बात होती है, किसी के भी परफेक्ट की, चाहे वो प्रेजेंट का परफेक्ट हो, पास्ट का हो या फ्यूचर का हो, कंटिन्यूअस में तो ये सेंटेंस बनते ही नहीं। और अगर परफेक्ट में ये सेंटेंस बनाने हैं तो केवल टेंस में बन सकते हैं, Modal Verbs में परफेक्ट के सेंटेंसेस भी नहीं बन सकते। ठीक है, यानी कि अगर आपको इस तरह का कोई सेंटेंस बोलना है या लिखना है, उसने वहां जाने की हिम्मत की है या वो वहां जाने की हिम्मत कर चुका है, तो चुका है, चुकी है, चुके हैं, लिया है, दिया है, ली है, दी है, की है, परफेक्ट के हर सेंटेंस को आप उसी तरह से बनाएंगे जैसे टेंस में बनाते हैं, और वहां पर डेयर को आप मेन वर्ब की तरह लेंगे और डेयर के बाद टू का भी यूज करेंगे। मॉडल वर्ब की तरह डेयर को यूज करके इस तरह के परफेक्ट के सेंटेंसेस को नहीं बनाया जा सकता। अब अगर सेंटेंस को पास्ट में बनाना है, बीते कल में, उसने मुझे गाली देने की हिम्मत की, किसने की? उसने की। ही आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा जागा, नाचा गाया, ली दी की, पास्ट का इंडेफिनिट टेंस। इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज होता है। वर्ब है डेयर, डेयर की second form dared. He dared, उसने हिम्मत की, और डेयर के बाद टू लगाना जरूरी है। ही डेयर्ड टू, गाली देने को अब्यूज कहते हैं, टू अब्यूज किसे? मुझे। He dared to abuse me, उसने मुझे गाली देने की हिम्मत नहीं की। He did not dare to abuse me. इसी तरह से क्या उसने मुझे गाली देने की हिम्मत की, क्या से शुरुआत कर दिया तो डिड को शुरुआत में ले आएंगे, did he dare to abuse me. और अगर मैं कहूं क्या उसने मुझे गाली देने की हिम्मत नहीं की, तो क्वेश्चन भी पूछ रहा हूं, नॉट भी है, तो ही के तुरंत बाद नॉट लग जाएगा, did he not dare to abuse me. अब अगर मैं कहूं कि उसने मुझे गाली देने की हिम्मत क्यों की, तो क्यों के लिए मैं यहां पर यूज कर लूंगा why. Why did he dare to abuse me, उसने मुझे गाली देने की हिम्मत कैसे की, how. How did he dare to abuse me, उसने मुझे गाली देने की हिम्मत क्यों नहीं की, क्यों नहीं बोल दिया, तो यहां पर वाई आ जाएगा, why did he not dare to abuse me. सही है, इस तरह से सेंटेंस बनेंगे। आप देख रहे हैं ये सभी सेंटेंसेस पास्ट इनडेफिनेट टेंस में बन रहे हैं, ली दी की, लिया दिया किया।
और आप ये जानते हैं कि इन्हीं सेंटेंसेस को एज अ मॉडल वर्ब लेके, डेयर को एज अ मॉडल वर्ब लेके बनाया नहीं जा सकता। क्यों नहीं बनाया जा सकता? क्योंकि केवल प्रेजेंट के ही सेंटेंसेस को डेयर के साथ बनाया जा सकता है। और ये डेयर की बात नहीं है, ये नीड की भी बात है, अभी मैं आपको बताता हूं। और आप ये भी देख रहे हैं कि प्रेजेंट के सेंटेंस वो भी कौन से, जो कंटिन्यूअस नहीं होने चाहिए और परफेक्ट भी नहीं होने चाहिए। मॉडल वर्ब की तरह परफेक्ट में भी डेयर को लेकर सेंटेंस नहीं बनाया जा सकता। अब अगर पास्ट परफेक्ट की बात करें, जैसे उसने उस दिन वहां जाने की हिम्मत की थी, तो he had dared, he had dared to go there that day. अगर नेगेटिव बनाना हो, उसने उस दिन वहां जाने की हिम्मत नहीं की थी, तो हैड के तुरंत बाद क्या लगा देंगे? Not. He had not dared to go there that day. और क्या उसने उस दिन वहां जाने की हिम्मत की थी, क्या बोला, तो हैड को शुरुआत में ले आएंगे। हैड ही, पहले हैड आ जाएगा, had he dared to go there that day, question mark. और परफेक्ट के सेंटेंसेस को तो आप मॉडल वर्ब की तरह डेयर को लेकर बना ही नहीं सकते। तो कुल मिला के ऐसा समझ लीजिए कि अगर आपको डेयर और नीड का यूज सेंटेंस में करना है, हिम्मत करना या ज़रूरत आवश्यकता के लिए, ऐसे में आप इनके आगे टू का यूज करके हमेशा किसी भी टेंस की तरह से बना सकते हैं। बस इतना ध्यान रहे कि कंटिन्यूअस टेंस में ये वाले सेंटेंसेस नहीं बनते हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ और सेंटेंसेस लेते हैं और ये सेंटेंसेस लेते हैं नीड के साथ। अगर मैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के साथ सेंटेंस ले लूं नीड का, उसे वहां जाने की जरूरत पड़ती है, पड़ती है ताते ती के साथ है, है, हूं, हूं, या फिर उसे वहां जाने की जरूरत है, ऐसा भी कह दूं, बात एक ही है। ही प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में एज अ वर्ब आपने यूज किया, as a main verb need, need के बाद एस लग जाएगा, उसके बाद टू तो लगाना ही है। He needs to go there, उसे वहां जाने की जरूरत पड़ती है। उसे वहां जाने की जरूरत नहीं पड़ती, he doesn't need to go there. यहां पर मैंने डजंट कह दिया, डजंट मतलब डज नॉट, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन है, ये बात टेंस में बताई है मैंने आपको। और क्या उसे वहां जाने की जरूरत पड़ती है, तो क्या के लिए डज को शुरुआत में ले आएंगे, does he need to go there, क्या उसे वहां जाने की जरूरत पड़ती है। और क्या उसे वहां जाने की जरूरत नहीं पड़ती, तो ही के बाद नॉट लग जाएगा, does he not need to go there. अच्छा, यही सेंटेंस अभी तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हमने बनाया, और अगर इसे पास्ट में बनाया जाता, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, तो कैसे बनाया जाता? उसे वहां जाने की जरूरत पड़ी, जरूरत पड़ी, आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा जागा, पड़ा, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हो जाता। ऐसे में आप सेंटेंस को कैसे बनाते? पहले सब्जेक्ट, उसे जरूरत पड़ी पास्ट में, तो नीड की सेकंड फॉर्म लगानी है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में, तो needed, he needed to go there, उसे वहां जाने की जरूरत पड़ी। और नहीं पड़ी तो he did not need to go there, ऐसे ही बनाया जाता है। इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्या उसे वहां जाने की जरूरत पड़ी, तो डिड को शुरुआत में लिख लेंगे, Did he need to go there, इस तरह से सेंटेंस बन जाता है। और अगर नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाना होता कि क्या उसे वहाँ जाने की जरूरत नहीं पड़ी, नहीं बोल देते, तो ही के तुरंत बाद नॉट लग जाता। ये तो हम सब जानते हैं, सिंपल सा केस है, बिल्कुल इसी की तरह। ये पास्ट इंडेफिनिट में। अब आप देखिए, अगर इन्हीं सेंटेंसेस को मैं प्रेजेंट के और पास्ट के इस तरह से बोलना चाहूँ कि नीड का यूज एक मॉडल वर्ब की तरह कर दूँ सेंटेंस में, तो नीड के बाद टू का तो यूज मैं कर नहीं पाऊँगा। अब चूँकि ये जो प्रेजेंट के सेंटेंसेस हैं, जैसा मैंने बताया, प्रेजेंट के सेंटेंसेस को तो आप एज अ मॉडल वर्ब लेके नीड को बना सकते हैं, यानी कि टू का यूज आप ना करें। लेकिन मैंने आपको बताया केवल नेगेटिव और इंटेरोगेटिव को बना सकते हैं। तो जो ये अफर्मेटिव सेंटेंस है, इसको तो आप मॉडल वर्ब लेके नीड को नहीं बना सकते। हाँ, नेगेटिव सेंटेंस को बना सकते हैं। नेगेटिव को कैसे बना सकते हैं? ऐसे में ही उसे वहाँ जाने की जरूरत नहीं पड़ती है, ये ना सेंटेंस का मतलब नहीं पड़ती है, ही नीड। और मैंने आपको बताया कि जब एज अ मॉडल वर्ब आप नीड को या डेयर को लेते हैं तो एस ई एस वाला कॉन्सेप्ट तो आता नहीं, जैसे यहाँ पर होता है, यहाँ पर सीधा नॉट लग जाता है, he need not go there. ये देखिए कितना इंटरेस्टिंग है, यानी कि एक ही सेंटेंस को आप इन दो तरीकों से बना सकते हैं। He doesn't need to go there ऐसा भी कह सकते हैं, सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन मार्क नहीं आएगा, फुल स्टॉप, या फिर he need not go there. और नीड नॉट को अगर हम कॉन्ट्रैक्ट कर दें तो हम कह सकते हैं नीडंट गो देयर। और जनरली कॉन्वर्सेशंस में ऐसे ही बोला जाता है जब इंग्लिश बोलते हैं, ही नीडंट गो देयर, ठीक है। Does he need to go there, क्या उसे वहाँ जाने की जरूरत पड़ती है? अगर इसी सेंटेंस को मैं इस तरह से बोलना चाहूँ तो बोल सकता हूँ, क्या उसे वहाँ जाने की जरूरत पड़ती है? नीड को शुरुआत में ले आऊँगा मॉडल वर्ब को, नीड ही, उसके बाद क्या, go there, need he go there. इसीलिए आप अक्सर देखते होंगे कई जगहों पे आपको दिखता होगा टू नहीं लगाया, और आप सोचते हैं अरे टू क्यों नहीं लगाया, इसीलिए नहीं लगाया क्योंकि यहाँ पर नीड का यूज एक मॉडल वर्ब की तरह हो रहा है और ऐसे में कभी भी उसके बाद टू का यूज नहीं किया जाता। और ये सेंटेंस, क्या उसे वहाँ जाने की जरूरत नहीं पड़ती है, need he not go there, need he not go there. और आप ये भी जानते हैं कि नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में आप नॉट को नीड के साथ कॉन्ट्रैक्ट करके भी बोल सकते हैं। तो नीड के साथ नॉट को कॉन्ट्रैक्ट कर देंगे तो क्या बन जाएगा, नीडंट, नीडंट ही गो देयर, क्या उसे वहाँ जाने की जरूरत नहीं पड़ती, नीडंट ही गो देयर, ऐसे भी बोल सकते हैं। ठीक हो गया। और जो पास्ट में आपने सेंटेंसेस बनाए, अब चूँकि मैंने आपको क्या बताया कि पास्ट में तो आप सेंटेंस को बना ही नहीं सकते, प्रेजेंट का बना सकते हैं। यानी अगर सेंटेंस को पास्ट में बनाना है तो केवल टेंस की तरह ही आप बना सकते हैं, ऐसे में आप मॉडल वर्ब की तरह सेंटेंस को नहीं बना सकते। अब अगर सेंटेंस को फ्यूचर में ले लें, वो आपको कॉल करने की हिम्मत करेगा, गागे आ गया फ्यूचर में, he will dare to call you. वो आपको कॉल करने की हिम्मत नहीं करेगा तो विल के तुरंत बाद नॉट लग जाएगा, he will not dare to call you. और क्या वो आपको कॉल करने की हिम्मत करेगा, तो क्या के लिए विल को शुरुआत में, will he dare to call you. और अगर मैं कहूं कि क्या वो आपको कॉल करने की हिम्मत नहीं करेगा, तो नहीं करेगा के लिए ही के तुरंत बाद नॉट लग जाएगा नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में। वो आपको कॉल करने की हिम्मत क्यों नहीं करेगा, क्यों के लिए why, why will he not dare to call you. ये सभी सेंटेंसेस फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में, तो ऑब्वियस सी बात है कि प्रेजेंट में तो इन सेंटेंसेस को बनाया जाता है। मॉडल वर्ब की तरह डेयर या नीड का यूज आप फ्यूचर में तो नहीं कर सकते। तो अगर आपको फ्यूचर में कोई भी सेंटेंस बोलना है जहां पर आपको कहना है कि हिम्मत करनी पड़ेगी या हिम्मत करेगा, ऐसे में हमेशा विल का यूज किया जाएगा और डेयर के बाद टू का यूज किया जाएगा, क्योंकि यहां पर डेयर का use as a main verb हो रहा है। और इसी तरह से नीड के साथ उसे आपको कॉल करने की जरूरत पड़ेगी, तो जरूरत या आवश्यकता पड़ना, ऐसे समझ लीजिए आप। जब आप लिखेंगे अपने नोट्स में तो पढ़ना जरूर लिखिए, जरूरत पड़ना या आवश्यकता पड़ना, तो उसे आपको कॉल करने की जरूरत पड़ेगी। ही विल, विल के बाद नीड, वर्ब की first form, he will need to call you. उसे आपको कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो विल के बाद नॉट लग जाएगा, he will not need to call you. क्या उसे आपको कॉल करने की जरूरत पड़ेगी, विल को शुरुआत में ले आएंगे, will he need to call you. क्या उसे आपको कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो नेगेटिव इंटरोगेटिव हो गया सेंटेंस, ही के तुरंत बाद not, will he not need to call you. उसे आपको कॉल करने की जरूरत कब पड़ेगी, कब कह दिया तो कब के लिए तो W H family member when, when will he need to call you. उसे आपको कॉल करने की जरूरत क्यों नहीं पड़ेगी, तो क्यों कह दिया तो वाई, और क्यों नहीं पड़ेगी, नहीं भी कह दिया तो नेगेटिव भी है सेंटेंस, इंटरोगेटिव भी है, why will he not need to call you. और जैसा मैंने आपको बताया था कि कंटिन्यूअस टेंस में तो कभी भी सेंटेंस नहीं बनता है डेयर या नीड का, तो सिंपल सी बात है, जैसे मान लीजिए मैं कहूं कि मुझे वहां जाने की जरूरत पड़ रही है, तो आप सोचेंगे कि सेंटेंस को ऐसे बनाया जा सकता है, मुझे जरूरत पड़ रही है, I am needing I, I am needing to go there. क्या ऐसा सेंटेंस कभी आपने देखा है? नहीं देखा है, क्योंकि कभी भी नीड का यूज या डेयर का यूज आईएनजी फॉर्म में नहीं किया जाता। हाँ, इस तरह से हम कहते हैं जैसे he is a daring person, वो एक डेयरिंग पर्सन है, बहुत साहसी है, हिम्मती व्यक्ति है। तो यहाँ पर डेयरिंग ये वर्ब के साथ आईएनजी नहीं है कि हिम्मत कर रहा वाली बात हो रही है, ये तो एक एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव का मतलब विशेषण, जो कि किसी की विशेषता बता रहा है, उसकी विशेषता बता रहा है, उसके बारे में कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये तो एडजेक्टिव है। तो आईएनजी फॉर्म है तो प्रेजेंट पार्टिसिपल है जो कि एडजेक्टिव की तरह वर्क कर रहा है। ये थोड़ा सा हार्डकोर grammar का कॉन्सेप्ट है, अगर आपको नहीं पता है तो इतना सोचने की जरूरत नहीं है। आप ऐसा समझिए कि डेयर और नीड का यूज किसी भी सेंटेंस में as a verb ING form में नहीं किया जाता। जैसे मान लीजिए मुझे कहना है कि मैं वहाँ जाना चाह रहा हूँ, तो हम ऐसा नहीं कह सकते I am wanting to go there. क्यों नहीं कह सकते I am wanting to go there? वरना लग तो ऐसे ही रहा है ना, मैं चाह रहा हूँ, चाहने को वांट कहते हैं, मैं चाह रहा हूँ, I am wanting to go there, वहाँ जाना। लेकिन वांट भी एक ऐसी वर्ब है डेयर और नीड की तरह जिसके साथ कभी भी आईएनजी का यूज नहीं किया जाता है, बजाय इसके सेंटेंस को ऐसे ही बनाया जाता है, मैं वहाँ जाना चाह रहा हूँ या मैं वहाँ जाना चाहता हूँ, दोनों केसेस में I want to go there. तो कई ऐसी वर्ब्स हैं जिनके साथ आईएनजी फॉर्म का यूज नहीं किया जाता। समय के साथ ये बात आपको पता लगेगी। अब कुछ सेंटेंसेस लेते हैं, देखते हैं कि आप उन्हें बना पाते हैं कि नहीं। पहला सेंटेंस है, उसने किसी तरह अंदर जाने की हिम्मत की। हिम्मत की, आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा जागा, नाचा गाया, ली दी की, लिया दिया किया, पास्ट का इंडेफिनेट टेंस। आप ये समझ गए कि सेंटेंस पास्ट में है और हिम्मत करने की बात हो रही है तो मुझे डेयर का यूज तो करना है, लेकिन चूँकि सेंटेंस पास्ट में है यहाँ पर मैं डेयर का यूज मॉडल वर्ब की तरह नहीं कर सकता। अब जब मैं डेयर का यूज मॉडल वर्ब की तरह नहीं कर सकता, इसका मतलब मुझे टू तो यहाँ पर लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर डेयर का यूज एक मेन वर्ब की तरह होगा। उसने की ही, और पास्ट इंडेफिनेट टेंस में वर्ब की सेकंड फॉर्म, डेयर की सेकंड फॉर्म डेयर्ड। अब चूँकि पास्ट इंडेफिनेट टेंस की तरह बना रहे हैं सेंटेंस को, मॉडल की तरह तो बन नहीं सकता क्योंकि पास्ट में है, और मॉडल की तरह तो केवल प्रेजेंट में सेंटेंस बन सकता है, है ना। ही डेयर्ड टू, जाने को जाने को गो कहते हैं, ही डेयर्ड टू गो इन, उसने किसी तरह अंदर जाने की हिम्मत की। ही और किसी तरह के लिए मैं यहाँ पर लगा देता हूँ somehow, he somehow dared to go in. Next sentence, उसे ये बात मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ही negative sentence, he does not need to tell me about it.
अबाउट इट मैं कह सकता हूं, ये मैं कह सकता हूं अबाउट दिस मैटर, इस बारे में, इस मुद्दे के बारे में मुझे बताने की उसे जरूरत नहीं है। ही डजंट नीड, डजंट मतलब does not, he does not need to tell me about it. अब आप देख रहे हैं कि ये सेंटेंस प्रेजेंट में है। अब चूंकि ये सेंटेंस प्रेजेंट में है तो मैं इसको, इसमें नीड का यूज मॉडल वर्ब की तरह भी कर सकता हूं। और चूंकि नेगेटिव है तो मैं किस तरह से सेंटेंस को बना सकता हूं, ही नीड, और जब as a modal verb use किया जाता है तो एस ई एस का तो कोई मतलब रहता नहीं। ही नीड नॉट, नीड के बाद तुरंत क्या लगा देते हैं, नॉट, ही नीड नॉट, और उसके बाद वर्ब की first form, tell me about it. तो आपने देख लिया, जैसे ही सेंटेंस प्रेजेंट में है और जरूरत पड़ना या हिम्मत करना की बात हो रही है, तो प्रेजेंट में अगर वो सेंटेंस है तो उस सेंटेंस को टेंस की तरह भी बना सकते हैं, जहां पर नीड या डेयर को आप मेन वर्ब की तरह ट्रीट करें, या फिर नीड या डेयर को एक मॉडल वर्ब की तरह ट्रीट करें। और चूंकि ये दोनों वर्ब्स कभी टेंस की तरह, वर्ब की तरह, एक मेन वर्ब की तरह, या फिर कभी मॉडल वर्ब जिसे मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब कहते हैं उसकी तरह भी यूज की जा सकती है, इसीलिए इनको कहते हैं सेमी मॉडल। नेक्स्ट सेंटेंस, यहां आने की आपकी हिम्मत कैसे हुई। ये सेंटेंस ऑलरेडी मैंने आपको फर्स्ट स्लाइड में ही बता दिया था। How dare you come here. अब जब मैंने ये सेंटेंस बनाया तो आपने देखा कि सब्जेक्ट से पहले मैंने क्या कहा, डेयर। आप देख रहे हैं यहां पर टू नहीं है, इसका मतलब डेयर का यूज मैंने एक किसकी तरह किया है, मॉडल वर्ब की तरह। तो अगर आपसे कोई पूछे कि इस सेंटेंस में डेयर का यूज किसकी तरह हो रहा है तो आप कहेंगे एज अ मॉडल वर्ब। लेकिन अगर ये सेंटेंस प्रेजेंट में है तो इस सेंटेंस को मैं टेंस के हिसाब से भी बना सकता हूं। अब आप कहेंगे यहां आने की आपकी हिम्मत कैसे हुई, आया गया, उठा बैठा, रोया सोया, हंसा जागा, ये तो पास्ट में हो रहा है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। लेकिन आप देखिए जब ये सेंटेंस कोई किसी व्यक्ति को कहेगा यहां आने की आपकी हिम्मत कैसे हुई, इसका मतलब प्रेजेंट में वो बात कर रहा है कि इस वक्त आपकी यहां आने की हिम्मत कैसे हुई। तो ये सेंटेंस भले यहां पर लग रहा है हुई, आया गया, हुआ, उठा बैठा, पास्ट इंडेफिनिट टेंस लग रहा है, लेकिन सेंटेंस है प्रेजेंट में, क्योंकि प्रेजेंट में हिम्मत करने की बात हो रही है। ऐसे में ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की तरह भी बन सकता है, how do you dare to come here. तो आपने देखा कि नीड और डेयर का यूज कितना ट्रिकी लग रहा है। कहीं पे as a modal verb use कर सकते हैं, कहीं पे as a main verb use कर सकते हैं। अगर सेंटेंस प्रेजेंट में है तो मॉडल वर्ब की तरह भी सेंटेंस को बना सकते हैं, मेन वर्ब की तरह भी बना सकते हैं। अगर मॉडल वर्ब की तरह बनाएंगे तो उसके बाद टू नहीं लगाएंगे, अगर मेन वर्ब की तरह बनाएंगे तो टू लगाएंगे। अगर सेंटेंस पास्ट या फ्यूचर में आपको बनाने की जरूरत पड़ रही है, हिम्मत करना या जरूरत पड़ना के बारे में, ऐसे में आप कभी भी सेंटेंस को मॉडल वर्ब की तरह डेयर और नीड को ट्रीट करके सेंटेंस नहीं बना सकते फ्यूचर और पास्ट में।
और अगर आप मेन वर्ब की तरह ट्रीट करके सेंटेंस बना भी रहे हैं तो कंटिन्यूअस सेंटेंस भी कैसे बन रहा है? प्रेजेंट इंडेफिनेट या पास्ट इंडेफिनेट की तरह या फ्यूचर इंडेफिनेट की तरह। ठीक हो गया। अभी चूंकि ट्रिकी तो है, अभी तो हमने सिर्फ कॉन्सेप्ट को सीखा है, अब हमें करनी है प्रैक्टिस। अब हम ये जानते हैं कि हमने सभी Modal Verbs को Cover कर लिया है, सभी Modal Verbs। अब हमें नेक्स्ट वीडियो में करनी है प्रैक्टिस। बहुत सारे सेंटेंसेस लाऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि इस तरह के और भी सेंटेंसेस आपके लिए प्रैक्टिस के लिए कहां पर अवेलेबल हैं। और फिलहाल आज के लिए यहीं तक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर भी करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।